आजनीती का पारा उपर शर्का जा रहा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याशियों ने रूची नहीं दिखाई तो चौथे और पाचवे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याशियों में नाम निदेशन फॉर्म जमा करने के हो होने वाले है तो प्रतम एवं दिती शरण में विकासखन बैयर, परसवाडा, वारसवनी, खैलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 672, 152, जनपत पंचात के सदस एवं 19 जिला पंचास सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबंदी छेत्रों के रिटर हास सदसय के लिए शेत्र करमांग 16 लांजी, सरण में, पपंचास सदसय के लिए शेत्र करमांग 7 से जोती उम्रे, छेतर करमांग 14 से अलका मुल्क राजानन, छेतर करमांग 16 से पुस्पलता मेश्राम, छेतर करमांग 17 से राम गुमार नकपुरे, एवं छेतर करमांग 20 से टामेश्वर पठले ने नाम निदेशन पत्र जमा गिया है। देर शाम को राज्य निर्वाचन आयक के द्वारा एक और आदेश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामने दिनों की तरह नाम देशन फॉम जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी। दुले का सूट, दुल्हन के लाचे, बनारसी सिल्क साडिया, दुल्हन चुनमी, साफ़ा कपडा, बांधनी साडिया, रेमंड शियाराम और तुलसी जैसे ब्रांडेट कंपडीयों के बेंट, शर्ट के कपड़े, ब्रांडेट कंपडीयों के लेगिन और पेंट, पातल, वायल, निवार, साथी सभी हैंड लूप, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंबल, मच्छरदानी, सोफा कवर, सेट, कंपर्टर, एसी कंबल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा मेचिंग की विशाल शर्कला में फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पॉपलिन और सभी प्रकार के सिल्क माटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाई दो का रूबिया और जार्जेट का अद्बुन संग्र, इसके अलावा अगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथी टेंट कपड़े, दरी, चटाई और कार्पेट की विशाल रेंग, तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी घंडार, आडवानी का प्लेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट भालागाट, प्रोप्राइटर विमल उमार बोत्रा शांदार कपड़े पहनने के शौकिने के लिए श्री शिबदार्थ कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंपनियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे बुर्विन की साडिया, दुले का सूत, शिरवानी डिजाइनर साडिया, शा शांदार कलेक्शन यानि शांदार कपड़े मिलने का एक मात्र विश्वसमी है इस्थान तो चले आईए श्री शिदात कलेक्शन राजगाट चॉप गिदी चॉप वाली बलागाट ब्रांडेट कंपनियों के कपड़े पहनने से शौकिनों के लिए शेहर का पसित जगमगाता नाम अभी नंदन फाइशन जहां है मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर और स्ट्राइट जैसे मशूर ब्रांडेट कंपनियों के एक सिपड़कर एक आकरशक और अधभुत, जीन्स, शर्ट, टी शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला साथी दुलह का सूट, शिरवानी और कुर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्रंखला आकरशक अंडर कार्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खूब सूरत जैकेट जो यहां वो कहीं नहीं तो मोस्ट वेलकम, अभिनंदन फैशन, अहिंसा द्वार के पात, काली तुटी चौप, बाला घाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभिनंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवं इस्थिट्यूट, प्लेटफार्म फार यूथ, बैंक, एससी, रेलवे, आरक्षक, वनरक्षक, आई टी आई, टी ओ, एस आई, व्यापम, पटवारी, सम्विदा वर पिछले पाँच वर्सों से सरवाधिक सिलेक्षन का रेकॉर्ड, इसके अलावा सेपरेट स्पेसल बैक्ष पर आई बी पियस, पियो, क्लर्क, आरारबी, आरबी आई, एस बी आई, सो, एंड स्टेनो ग्राफर, मैट्स और रिजिनिंग के स्पेसल बैक्ष, दस वर्सों के अनुभवी रागवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फार यूर ब्राइट फ्यूशर, आर्थिक रूज से कमजूर विध्यार्टियों के लिए, फ्री पोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी सुईदाओ अंपरक करें, मल्टी टैलेंटेड मिस्टर रागवेंद्र मिस्रा सर, डारेक्टर यूम इंस्टिटूट, डाक्टर महाजन के सामने सहरा फोटोकापी के बाजू में सरकित हाउस रोड बालग करें ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है, परते खबरों के बाद नमर 20 में इस्तित मांनपुना मंदीर का नौ निर्मान हो रहा है, इस अवसर पर 30 जन्वरी से 6 फरवरी तक भव्य प्रान पतिष्ठा समारों का आयजन किया जा रहा है इस अंदर में मांनपुना मंदीर स्टरस्ट के पतादी कारियों के दबारा, अन्नपुना मंदीर प्रांगन में पत्रकार वार्ता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया कि यहां पुर्व से जो माननपुना मंदिर था, महां 110 वर्ष का हो गया था जरजर होने के कारण नए मंदिर का निर्मान किया जा रहा है जिसका कारे लगवक पूर्णता की ओर है भवे प्रान पतिश्टा का कारे करम आयुजन कर माता रानी को नए मंदिर में विराजित किया जाएगा उसको बहुत ज़्यादा प्रचारित करेंगे जिले भर में, महराष्ट में, गूंदिया में, नाकपुर में जहां था हम लोग सब्सक्राइब करेंगे और एक सरी लोगों को यहां मंतित कर, लोगों को इस पूर्णिय लाब में सामिल करेंगे हमारा उद्देश मंदिर जब जरजर हो गया था उसको बचाने का था, तो पूरी तरह से उसको भिसर्जित किया गया हमारे आर्केटेक्ट आलोग नेमा जी ने, इसमें एहम भूमी का निभाई, क्योंकि मंदिर की मूर्तियां वहां से विस्थापित करना बड़ा कठिन काम था, और धार्मी करूप से लोग यह भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे, तो उस सब को हमन हमें लोगों से प्रकांड विद्वानों से सला करके, पूजा पाठ कराकर, माता जी को उनके कक्ष में विस्थापित कुछ दिन की विस्थापित किया, दस जुन 2019 को विदिवत भूमी पूजन कर, हम इसको निर्माण को कम्प्रीट करनी की हो रहे हैं, उसके बाद उज्ज जो माता जी को अगहन के महीने में जो अनाज मिलता है, वो अनाज अपनी कोठी में ले आके डालें, तो जीवन भर आपको धन्य धान की कमी नहीं होगी, बहुती सिद्ध पीठ है, माता जी के कई चमतकार देखने मिलते हैं जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिरसी कारेक्रम होने वाला है, यह बहुत भव्वे प्रान प्रतिष्ठा का कारेक्रम होगा, मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूं, कि जब भी समय मिले, कम से कम एक बार आके, इस मंदीर में जब प just المann के अनुवतियों शहर का गंदा पानी, गंगा नगर अरजाकपुरघाट के रास्ते ही वेन जानगा नदी में नहीं जाता है, बल्कि शहर के अन्य छैत्रों के जरीए भी सोित पानी, वेन जानगा नदी में जाता है शहर का गंदा एवं दुशित पानी बनगंगा नदी में कुछ मैनों से नहीं बलकि पिछले कई वर्सों से लगातार जा रहा है लेकिन इसोर अभी तक किसी के द्वारा ध्यान नहीं दिया गया गंदे पानी के अकारण सभी लोगों को परिशानी है और सभी के द्वारा कुछ बेहतर विवस्ता बना जाने के लिए कर बात भी कई जा रही है हमने यह जाने का प्रियास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है महा किस छेत्र से आ रहा है इसकी परताल करने पर पाया गया कि महा पानी हनुमान चोक्स की और से नाले के जरिये जो कि नर्वदा नगर से टेगोर मांटे सरी स्कुल के आगे नाले से कोस्मी बंदर जीरिया से होतु भी ये महा दुशित पानी आता है यह हमी बताये गया कि मंदर जीरिया के पास एक पुल बनाये गया है जिसके नीचे से उचाई अधिक होने जाने के कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण महा गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुर्गंद के कारण महा से जाने वाली लोगों को परिशान होना पड़ता है। तो यह जो बना है यहां पर यह गलत बना गया है। मतलब इसके लिए कुछ प्राइंट अगर बनाना चाहिए। अबर सुद्ध करके भेजना चाहिए। बदबूह बहन कर जाती है। घर तक आती बदबूह। और बरसाद में क्या स्थिती रहती है। बरसाद में चलने फिरने की बहुत दिक्क जाती है। पूली के लिए। इस तरफ में कितने साव से बहुत है। यह कम से कम बया। कई वर्से से ने कहीं वर्से से ने पहले क्या पूली बना था ना पानी पास हो जाता था। पर ले कच्ची रोड थी। यह कम से कम बार अंधरा साल हो गया। समस्या होती इससे लिखेत करता है पानी कास हो चाने को होना को अरने तो पूरा तार का खेति geographic हो दो जातों काने अंत्व है अटेट नहीं को चलता है यह ठाहना से आघाए डार्व जी फ्रुद करत नहीं है कहां कहां का आता हूंगा। अपना क्या करे ते आड़वानी आपे तरप कुरा यारण क्या करे कि बुरुनामे पर लाख को अफ़ा है। फॉर्दर शे पूरा है। हन्मान चोग कर आगे आता हुआ। यह पानी आगे कहां चाता है। यह पुरा आशी उदर कर जाता है, जहां पुरा गम हो जाता है पुरा दुसित पानी है? यह दुसित पानी है यह नदी में मिलता है कि बानी? नहीं नदी में नहीं मिलता है इसका पानी कोई उपयोग मे लेता है कैसे पानी कोई उपयोग मे लेता है कि यह घरी वास्थ में लेता है वाई इसके सम्मद में चर्षा करने पर बाट नमबर 30 के निवर्तमान पावशत राजस निलारी ने बताए कि यहां बाद सही है कि नगर के 5-6 वाडों का गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोसमी बंदर जिरिया होते हुए ब युमारी फैनने का भी डर बना रहता है पूली बना होते है तो वहां पर भी जिल्ली जम जाती है पानिंताशनी, और पानी निकासी द्यरी द्यरी, निकासी होती हुएस सिधाधा पानी कहां जाता港 है? नदी में.. जो नाली की में संमझ्या है अपना गौरहुपथ पटस्यों कि बेस्थ आप पना पर नहेखे का पानने पुरिय नहे है अब इसके लिए तो प्रसासा सोचे की कैसा कर सकते हैं और अभी सरकारी की योजना भी है की सहर का गंदा पानी नदी में न जा अब इसके लिए सरकारी कर सकते ही जो करना है जिसको देखती हुए प्रदेश शरकार के दवारा व्यवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परनतु बारा सुनी में कुछ अलगी हालात व्यवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे हैं जहां पर कई प्रकार की चीजे देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भयाबह स्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधायक के दवारा वारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें कलेक्टर के दवारा गद दिनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कट रही कंपनी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनेर्स के दवारा आया ऑक्सिजन प्लांट को तयार किया गया परंदो शालू होते ही जो पाइपलाइन विच्छाई गई थी उसका लिकेज टेस्टिंग में समझ आया जिससे कारे की गुनवत्ता पर प्रश्चन चिजन लग रहा है सिविल अस्पताल में देखने में आ रहा है कि मरीजों को ओमिक्रॉन वेरियंट को लेकर एक अलग ही दहस्यत का वातारन बना हुआ है इसका असर यहां भी है कि OPD सहीत भरतिवाडों में भी सन्नाटा पस रहा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे है ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रवेश पर प्रवेश पर प्रवेश शरकार के दबारा गंबिरता दिखाते हुए पूरे प्रवेश में वहस्ताओं को दुरुस्त पकर सभी अस्पतालों को मौकडिल करने की बात कही गए थी परंतु स्थानी स्थर पर देखने में आ रहा है कि किसी प्रकार की मौकडिल नहीं की गई यह तो हालात है अस्पताल के इसके लावा आम जनता के क्या हाल है इस विशे पर वे क्या कहते हैं चली जानते हैं जैसा कि मालूम है कि ओमिक्राण है और और रियंट है और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर क्यों आपकताहिया जिस प्रकार से होनी चाहिए उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे कि कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वाराक सुनी में पहले था वह भी किस अवस् यह तो ही हमारी तशित चिकिस साल है कि इस्थिती लेकिन ग्रामी इस तर पर जो स्वास्ते केंद्र बने हुए है मीनी पीस्ती है और पीस्ती है जो लोगरमाली है खैलाण जी ए रामपा इलिये इनकी भी स्थिती बहुत अच्छी नहीं नजर आती क्योंकि कि स्वास्तो अब देख रहे हैं प्रदेश में और अभी जिला क्रेक्टर मोदे ने भी बैठक लिया है तो अब ववस्था दिख रही है गात्री कालीन भी यहां पर डाक्टरों की इस ती अच्छी ववस्था नहीं है कोविड सेंटर जो है आमेट करवहन का उसके भी बहुत बुले हाल वो इतना खतरनाक साबित होने वाला है और उस हिसाब से हमारी सरकार ने राज सरकार ने सारे प्रयास किये हैं सारी व्योस्थाय मनाने के प्रयास किये हैं जीला प्रवसासन को इस बात के लिए अवगत कराया गया है कि आज अपने हिसाब किताब का यहां व्योस्थाय मना ह तेकिन उसके बावजित देखने में आ रहा है कि सहर में ना तो कोई मास्क लगा के चल रहा है ना भीड़ भार के कोई अंचरण है बड़े-बड़े कारेकरम हो रहे हैं बड़ी-बड़ी भीड़े जमा हो रही है आप तो नजर आती है इसका इस तर पार हमने अभी अकसिजन प्लान को तरैल ऑगाए है दूसरा जो एम्बॉलेंस थी हमारे है लाइफ सपोर्ट सिस्टम इसको भी हमने पूरी तरह से तियार कर दिया है जिसका पूरा वहन वारसुने के गर्णमानी नगरिक करेंगे, जिसमें हम लोग दिजल फिरी देंगे, द्यावर की व्यवस्ता भी हमारे द्वरा कर दी जाईए, 24 गंटे वह यहां वारसुने शेहर के लोगों के लिए उपलब्द रहेगी। एवं छेतरी जन लापरवा होते जा रहे हैं, और लोगों में कोरोना की तिसरी लहर का खौब भी नजर नहीं आ रहा है। पिक्षा कम से कम 10 गुना अधिक अवत खतरनाक सावित हो सकती है। कोरोना की प्रती लोगों की जागरूपता खतम हो गई है। अगर इस प्रकार की स्थिती रही तो इसके दूस्परजणाम सभी को भोगना पड़ सकता है। और अगर हम इससे सचेत रहे बचे रहे तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है। हम भी सुरच्चित रहे सकते हैं। देश में उमी कराम का बहुत पकोख है। साथ में कोरोना भी है। इसके बावज़त भी लोग यहां दलर से बिना मास्क लगाए घुम रहे हैं। लोगों को सावधानी बरतना चाहिए। और उसके साथ पर यहां के प्रसाशन को लोगों को जागरिफ करना चाहिए। मास्क लगाने के लिए लोगों गाइडेंस देना चाहिए। मास्क बिमारी उकर्टोल करना है तो मास्क लगाना ज़रूरी है। जैसे आप लेख रहे होंगे लाल बर्रब में कि अधिकान लोग क्या बिना मास्क ही रहते हैं कि मास्क लगों को मास्क को लोग डेकोरेशन के रूप में लगाते हैं। जैसे मास्क लोगों को लगों करना चाहूंगा। चुक्कि इसके साथ में सबसे बढ़ी समस्क है कि यह डेल्टा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्ष्य में इंफेक्शन फैलाने में। और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अपील करना चाहूंगा कि सबसे पहले तो आप मास्क लगाईए। उससे पहले आप वेक्सिन लगाईए और सोसल डिस्टेंसिंग का पालंग कीजिए। और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी के स्तर पे जो चंदा करके मशीने लिए थे वो भी हमार पास वह वस्तित रखी हुए। तिसरी लहर को लेकर स्वास युभाग को सतर खोने के साथ ही तैयारी प्रारम कर दिन दिन चाहिए जिससे समय रहते तिसरी लहर को नियंत्रित किया जा सके। धूल खा रही ऑक्सिजन मसीन कबार में पड़े ऑक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लहर की भीसन तबाही को देखते भी लालवरा में विधायक निदी से 46 ऑक्सिजन मसीन एमम समा सीविंग के दबारा 17 ऑक्सिजन मसीन सहीत 50 बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले मे स्थित महाविद्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्थाई रूप से बनाया गया था जिसमें कोरोना संक्रमिद मरीजों का उप्चार किया गया किन्तो धिरे-धिरे कोरोना बीमारी खत्म होने के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बंद कर दिया गया कि कोobra Kygo ना की तीसे लेहर को देखते हüm वी स्वößी अ चे वाक हमारे तरफ से कोविड सेंटर चात्रावास बीची को उसमेए कोविट के शेंटर की विवस्तह की जाएगी एवं इसके सार में oxygen एवं बैड की पूर्था तीस बैड़ेट oxygen बैड की व्यवस्ता उपलब्थ है बैड एवं 40 oxygen कंसेंट्रेटर विधायक निदी की दौर हमें प्राप्ट हुए थे अभी शांशन के महात्यम से 5 oxygen कंसेंट्र और प्राप्ट हो चुके हैं तोटल पैतालिस oxygen कंसेंट्रेटर अभी उपलब्थ है साथ ही पांच शे oxygen cylinder हमें उपलब्थ है यादि तीसे लहरा आती है और oxygen की और आशकता पड़ती है तो जिला स्पताल वाला घाट में oxygen प्लाइट के मात्यम से हमें oxygen cylinders की वैस्ता कराती चाहिए इसके साथ ही पूर में समा से भी संस्थाओं के द्वारा oxygen concentrate दान किया गया था वो second लहर के पस्चाथ उन्हें वाफिस कर दिया तो सर अभी तैयारी वो लेकर अभी कुछ यहां पे तो फिलाल लुजब्रेटरिंट में बस इतना ही आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे है पदमिश्वन पूस्तिवार नमस्कार गुरुबार की रात को बालाखाट गोंदिया रोर पर हुई सड़कास से में बाईक सवार दो यूकों की हुई मौत करिणापुर्थाना के अंतरगत वारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहां डाले रात को साल्टेगा से लोग रहे थे वापस अपने घर वारा अग्यात वहां ने मारी टक कर घटना सल पर हुई ती अंकित की मौत इलाज के दोरान कार्थिक ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अलादिकारी मदपदेश के भीतर होने माले 3035 चुनाओ और नगरी निकाय चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश OBCR अरक्षन किया समाप्त OBCR अरक्षन स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर NJT ने दिया देश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अतिग्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राजिय शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक रहे लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाउं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततों पर कड़ी कारवाई की माँ एने शुदाई की पदादी कारियों ने जटा संग त्रिवेदी महाज जयले के प्राच शारी के सोपा ग्यापन कोविड-19 के प्रकवपू देखती भी आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाढ़ नमर 20 में स्तित मा अनपुना मंदीर का हो रहे हैं नाव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालको ने नगरपालिका के अधिकार्यों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मध्यप्रदेश पेंस्ट्रंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विविन मुद्धो पर की गई चर्चा मध्यप्रदेश हासन के नवीन एवाँ नव करनी उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप्स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले बासियों के लिए अच्छी खबर सामाने बन छेत्रों में बस 2018 की तुलना में दोगनी हुई बागों की संक्या उतर सामाने बन मंडल की 130 बीटों में मिले बागों की उपस्रीती की साक्षे बारश्री शेयर के भीतर बगेर पंजियों लैसेंस के चड़ रहे दो चिकिस सक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंचिया चुनाव निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसंबर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 कर्मशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताव नोटिस 33 पंचिया चुनाव के नाव निदेशन के पाच विदीन 280 प्रत्या शुने भरा नामांकन फाउं कोरोना के तीसरी लहर के लिए प्रदेश स्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधूरी तयारी के बीच चल रहे है तीसरी लहर की तयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी चेहरे पर नहीं लगा रहे है मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे बेड तीसरी लहर की दस तक से पहले बारा स्विनी में अक्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गया पाईप कलेक्टर डाक्टर ग्रिश कुबार भिस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार लालवर मुक्हले से बारा किलोमेटर दूर कंजाई बंचयाद गयाते सक्ति पीट में तालिश वश्चाट के आउसर पर हो रहा स्री मद्ध भागवद गीता का युजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाडो का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुँच रहा बैंगंगा नदी मैली हो रही है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार 40 वर्षों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोट सिंदु भवन के बाजू में आजाट चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्लाइड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एल्यूमिनियम सेक्शन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आजाच चौक पालाखाट आव चलें वक्त की रफ्तार के साथ, शहर का पतिष्ठित पतिष्ठान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उपलब्द है बैटरी से चलने वाली शांदार गारियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुफ्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्ज की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नंबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नंबर वन की रेकिंग वाला शोरूम फाइनेंस सुईधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इच्छत के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यों ठी विलर हमारा वद्द्ध से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंखला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसी एन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते है मदुमें और मदुमें से जोड़ी होई चटिल समस्याओं के समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना सरदर्द और चक्कर आना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा होना हात पैर और जोडों में दर्द बज जलन होना, विमारियों का सफलत मिला, मूक एवं दंद रोग विश्षक के, डॉक्टर निली मां वेद प्रकास लिल्ला रे बीना दर्द के दात निकालना, दात और मसूड के दर्द का उपचार, तेड़े बेड़े दातों को तार लगाना, पर्मानेंट फेस दात, मसूडों का इलाज, सुरूट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिले, मूँके कम खुलने का और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलब्द है तो याद रखे वेद हेल्थ केर मादूरगा मंदिर के पीछे रेलवे स्टेशन रोड हनुमान चौक फालाखार आपके घर को आकरशक और सुन्दर बनाने के लिए शेहर का प्रसिद्य प्रसिस्ठान होम्टाउन टाइब्स न किपीपलब्द है सभी प्रकार की आकरशक फ्लो टाइब्स डबल चासर्ज टाइब्स जीबीटी, PGFT, नैनो, मैट फिनिश टाइब्स वाल्टाइब्स, पार्क क्वाट्स, साइनेट्र प्रोडट्स, क्वमोड, डिजाइन वाश बेसिन और बात्वेर एक्सेसिरीज की आकरशक शंकला, आकरशक नल्फिटिंग और शावरादी की संपून रेंज तो चले आईए और सजाई अपने सपनों का घर होमडाउन टाइल्स के साथ हमारा पता है होमडाउन टाइल्स बैयर रोट डॉक्र गादी के सामने बाला घाट क्या आपको अपने केबल के भुकतान करने में कोई परिशानी हो रही है तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप डाउनलोड करने के बाद अब अपना कस्टमर आइडी डालें जो कि आपकी रिसीप में लिखा होता है अब डिफॉल्ट पास्वर्ट वन डाल कर लॉग इन करें अपना रजिस्टर्ट मॉबाइल नंबर या कार्ड नंबर डाल कर सिर्फ एक बार अकाउंट को वेरिफाई कीजिए अब पास्वर्ट चेंज करें पेमिंट के लिए एड बैलन्स तु वालेट में जाएं और अपना अमाउंट एंटर कर पेन आउपर क्लिक करें अब अपने मन चाहे पेमिंट मेथर्ट से पेमिंट करें इतना ही नहीं चालू पैकेच, बिल या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी तो अभी अपना फोन उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप और आनंद लीजिए अपने मन पसंद एंटर्टेनमेंट का अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 831-9969927-8878-006435 Internet is part of everything you do today. We know just how important it is for you. Be up to watch your favorite shows or download movies. Enjoy high-speed gaming, work from home, take up online courses, uninterrupted video calls, or to power multiple device in a single home. Internet today is for everyone. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience. Switch to Padmesh Broadband, Balaghat's largest fiber broadband network. Padmesh Broadband delivers fiber technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed, upload heavy files as quickly as you download them, enjoy incredible giga speeds of 1000 mbps, cut the promise speeds consistently, use all smart devices together with virtually no dropping performance. Today, Padmesh Broadband serves in more than 120 villages and towns together across Balaghat district. Welcome to the new era of digital experiences. Padmesh Broadband, feel the speed. देट डिले की हर क्वार, शि夏्ले की हर खबर, संतेव donn नने का वादा, जिले की हर खबर, सबसे पहले आपता, सबसे पहले आपता, पहूंचाने का वादा, बस येही है कि रदा. नमस्काल आप देखरें पद्मिशन्ट पोस्यवन क्रिश्न सेंडे के साथ बुलिटिंग की सुरुवात करते हैं हेडलाइन से अनिस्चित काल के लिटली जिला पंचात अध्यच के आरक्षिन की प्रफिया पंचात राजिय संचालन ने जारी के आदेश देवित आलापर एंजिटी का बड़ा आदेश नई हटेगा अतिक्रमन राजिय सासन और जिला प्रसासन करेगा अगरिम कारवाई गुरुवार की राथ को गुंदिया रोड पर हुए सड़कास्ते में दो यूग को की हुई मौट डालबर्रा और वारा सुनी में तीसरी लहर की आहट पर अधूरी तैयारी में स्वासी भाग कबार में पड़े कोविट सुरक्षा के उपकरण शहर के गंदे पानी से प्रभाईत होरी गुंगले की कई एकड़ खेती की जमीन मैली होरी एक बेंगंगा मद्यपदेश के भीतर होने वाले त्रीस तरी पंचा चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाय चुनाव के लिए सुप्रिम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते हुए महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्तान पर OBC आरक्षन के लिए सीट आरक्षित की गई थी उन स्थानों पर सामने स स्थानों के तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दाव अली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ देजिए कि जिन इस्तानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे उन स्थानों को सामने स्रीट घोसित कर दिय गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाव में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि 15 चुनाव को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोड़ा रहा है इसी कड़ी में सुप्रिम कोट में सुक्रुवार को होई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाव समीधान के इसाप से हो रहे है तो उसे कामले में राज्य निर्वाचान आयोग ने कहा कि कोट का आदेस मिलने के बाद चुनाव रोकने पर ने नहीं लिया जाएगा मुख्य चिकिसा या एवं स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवं लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तता रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिसा क्लिनियों को को सिल बंद कराए है इस क्लिनिक का विधिवत पंजियन एवं लाइसेंस नहीं पाया गया जिस पर डॉक्टर कर दिया गया है इसी प्रकार वारशनी शहर में सिविल लाइन के पीछे मज़ित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रथम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर और एच थेर के द्वारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसिलदार राज इस निजी अस्पताल में लगभक सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगवा रुक से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबीर इस्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लांजेवार के द्वारा ततकाल एक सवार्ट एम्बूलेंस बुला कर इस जोड़े दवारा रोगी का परिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टिपेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाय, बलड सेंपल कलेक्शन, ट्यूब आदी को जब्त कर इस निजी अस परतीत भी हो रहा है अवाई की जाएगी और इसके लिए बे स्वयम उत्तरदाई होंगे नाव नम्मर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिया विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उरुवरक वित्रण नहीं करने पर मेसर्स नत्राज एग्रो सेल्स एंड सर्विस परसपाड़ा के प्रोप्राइटर नमीता अतुल हनवत को उप संचालक रशी खोबरागडे के द्वारा नोटिस जारी कर स्परश्वी करन प्रस्तूत करने के लिए कह गया था लेकिन प्रोप्राइटर नमीता अतुल हनवत के द्वारा नोटिस का संतोस जर्नाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उरुवरक लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलंबित कर दिया था शहर के देवित आलाप पर किये अतिकरमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजीटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आलाप प्रकरण में किसी भी तरके अतिकरमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है NGT के द्वारा देगे आदेश के अनुसार देवी तालाब नीजी भूसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरका कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान NGT ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम कारवाई की जाएगी आपको बताते कि NGT में दर्श की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्ले क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगबा आठ एकर से अधिक बताये गया है पुलिस लाइन तालाब रगबा तीन एकर महरा तालाब रगबा चार एकर मोती तालाब रगबा लगबा बावन एकर बुदोभी तालाब रगबा लगबा छे एकर देवी तालाब रगबा लगबा लगबा सूला एकर दरी तालाब रगबा लगबा साड़े चार एकर दसा कि आगया है कि यह तालाव रिसफ डेवलपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलकि साधिश में इस बात का कहीं भी उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालाव का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मदपदी शासन और बालाखा जीलाप्रसासन को किस तरस से को प्रतिश्थान और अन्य लोगों के लिए रहात भरी खावर यही है कि फिलहाल देवी तालाव के अतिकरवन पर एंज्यूट ने गेंद राज्य शासन और जीलाप्रसासन के पाले में डाल दे मदपदी शासन उच्छे सिक्षावी भाक के दबारा शुकरवार पुन अगर के फिजी कॉलेज बैडबिंटन हॉल में संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रतिविता का आयज़न क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयज़ित की गए इस संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रतिविता में सिवनी, बैतुल, बालाखाट और छिंदवाडा की टीमों ने भाग लिया आई जीते संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रत्युगिता में बालाखाट और सीवनी की महिला एवं पुरिस बैडमिंटन टीम खरा प्रदेशन के चलते फाइनल में नहीं पहुंसे की महीं अपने खेल का उतकष्ट प्रदेशन करते फे चिनवाड़ा और बैडमिंटन टीम ने फाइनल प्रत्युगिता में प्रवेश किया जहां देर शाम प्रत्योगिता का फाइनल छिंदवाड़ा और बैतुल के मद्दे खेला गया जिसमें महला पूरुस दूनों ही वर्ग में बैतुल की टीम एक भी अंक अरजित नहीं कर पाई महीं सुन्ने दो से छिंदवाडा टीम ने प्रत्योगिता का फाइनल अपने नाम कर लिया जहां प्रत्योगिता के समापन पर छिंदवाडा की महला पूरिश बैडमिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैतुल की टीम उप विजेता घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुर्षकारों का वितरन कर दोनों टीमों से राज्यस्तरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाडियों का चैन किया गया मद्वदे कखार्याइ प्रत्युग मंत्री स्री डंग Д ken को शाम शे बझे से भूपाल से चतिसगण एक्सप्रेस से प्रस्थान करेंगे और 18 दिसमर को प्राता 5 बजे गोंदिया पहुंचेंगे मंत्री स्री डंग प्राता 6 बजे बालाहट पहुंचेंगे और प्राता 10 बजे जिलाची किस सालाई का निरिक्षिन करेंगे इसके पस्चात वे साड़ी गयारा बजे कलेक्टर सबाकक्ष में कोविड समीकषिर बैठक लेंगे मंत्री स्री डंग बालाहट में इस्थानी कारेक्रम मों में शामिल होने के बाद रातरी 10 बजे बालाहट से गोंदिया के लिए प्रस्तान करेंगे और गोंदिया से रातरी 11 बजे भगत की कोठी एक्स्प्रेस से भोपाल के लिए रवाना होंगे शुक्रवार को नारी ससत्ती करण के बैनर तले लामता छेतर के ग्राम खुरसोडा की दर्जनों महिला आये एवं एक मार्क पिट का प्रकरण भी दर्ज हुआ है इसके बावजुद भी मुलजीमों पर कोई ठोस कारवाई नहीं की गई इसलिए हम समस्त महिलाए ग्यापन सौपकर इन तीनों प्रकरण के आरोपियों पर सिग्रता पूर्वक कारवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए आप नहीं आपको बता दो तो बोल आपकी समस्त मधिस्ट के बात रखना सिर्द तो अपना पुली द बात कर चलेंक हुआ cradle लालवरा मुख्यलैस से लगभग 12 किलिमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंचयात कंजयी स्तित्मा गयात्री सक्तिप्रिट मंदिर के प्रांगन में गत 9 दिसंबर से जारी स्रीमत भागवाद गीता ग्यानिय यग्य ससंग संगोष्टी का 17 दिसंबर को गयत्री सक्तिप्रिट के 41 वे वार्शी कुस्तो कारेकरम के साथ धार्मी की अग्ये बातावरन में समापन किया गया धर्मलाब और जित किया जिसके बाद महारती की गई एवं विचार गुष्टी के बाद विदिपत पूजा नर्चन कर श्रीमत भागवत गीता ग्यानिय यग्य का समापन किया गया अकिल भारतिय बाग आकलन 2022 के फेस वन डेटा कलेक्शन कारेके तरती चरण में बालाखाट बन वरत के अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटु में दिनांग 15 से 17 दिसमद 2021 तिन दिनों तक बाग तेंदुआ एवं अन्य परभक्षियों के सा जुनने का अभ्यास संपन हुआ कि एस जीओ प्रसान साक्रे ने बताए कि बाग आंकलन गें प्रतम चरण में तीन दिनों के डेटा कलेक्शन कारे के उपरांत 5 रेंजों के 116 बिटों में पंच्यार में बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष दर्ज हुए है वही 111 में 130 बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष प्राप्त हुए है जो कि गत बाग आंकलन बस 2018 में प्राप्त 65 बिटों के तुलना में दूगनी है बालाखाट को टाइगर जिला एवं प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा बनाय रखने की द्रश्टी से बनंवरत्य बा पूर्व यातायत पुलिस के दवड़ा बस इस्टेंड गौठान के सामने जक्की जगह को आटू संचाल को को स्टेंड लगाने के लिए दी गई थी जहां आटो चालक स्टेंड पर आटो खड़ी कर सवारियों को ढोने का काम करते थी अब यातायत पुलिस के द्वारा जिसमें मुख्य नगरपाली का अधिकाड़ी 37 मरसेनिया ने स्वैम बस स्टेंड का निरेक्षन कर उक्त जगह से आटो स्टेंड हटाने की निदेश दिये जिससे आटो चालक काफी नाराज है उन्होंने आटो स्टेंड की उक्त जगह को खाली ना कराया जाने की मांग को ले अधिक गवारी सामाच के लोग अपने कुछ लोग अपने हमारे पीछे के लिए और हम लोगों को वहाँ पर आई दिन आई दिन कले टोर्चर किया जाता है कि आखर की जगह है ऐसा है वैसा है करके अब जब के कहले तो गौवर्मेंट ने उनको कह सागल बंद इस्तित में उनको 15 साल से जगह दे चुकी है आखर की जगों 15 साल से उदर दे चुकी है क्योंकि यह जो है कि खेट खली आने वाला मामला है साल में एक बार भरता है मंडार नहीं भरती है उसके लि है कए घौठा की नहीं आपके पस आसा क्या प्रमाण है मेरे पास है नंब आपर माण है जब्के मंदिर का फ़र रखा था तो उन लोग ने प्रेसर दे कर उस समय इन लोग ने अपनेर जो अच्छा जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी कलेक्टेड में एक बैठक हुई थी उसमें कहा गया था कि कि आप अपनी आटों को पिटनेस कराईए और उसके बात जो है आपको आटो इस्टेंड कोल के देंगे अभी क्या हुआ इसमें अपने अपनी गाड़ी के पूरे ओके करा लिए अब जो मिटिंग में बोला गया था कि आपको इस्टेंड भी मतलब इसो करा जाएगा तो हमको मुख्य नंगरपाली का अधिकारी 37 मरसेनिया ने बताय कि आटों इस्टेंड पर आपति गोवारी समाज के द्वारा लगाय गई है जिनोंने उक्त जगह को गोठान की भूमी बताती भी गोठान की उक्त जगह को खाली कराने की मांकोले कर सियम हेलपलाइन में शिकायत की थी जिनकी शिकायत पर आठो चालकों को उक्त जगह से आठो स्टेंड हैटाने के लिए कहा गया है वहीं उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि उक्त जगह से स्टेंड हटाने के बाद आटो चालकों को स्टेंड लगाने के लिए दूसरी जगह नगर पालिका के द्वारा नहीं दी जाएगी आटो चालकों के लिए जगह आरचित रही है अपना उस्टेंड से लगाई जा रही है तो मैंने समंद में आटो बाले आए कि सवी दोग मिलके आप है तो उनको यहीं चला दिये कि आप तैसिलार साप से उस्टेंड के समंद में आप देखवा लें क्लियर कर लें अगर वो आ आटो स्टेंड वहीं रहेगा या तो कि अगर वहां लगा है वेस्ट अपने उनको इदायक दिये कि अभी दो दिन ना लगा है आप है ना और दो दिन में जटता कि आने तैसिलार साप के आँसे आप जाज कर वाले जाज आ जाती है तो फिर आगर आप पाया जाता है कि आगर कर नेहरू हॉल में पॉंस अधिवेशं का घया मध्या प्रद graveyard शोने मैं में belongsकिंट mam को जल्द जल्द पूरा की जाने की है की आयोजी तेस कारेक्रम के संदर में की गई शर्षा के दोर आन्वाद्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिला धेक्ष बी यल उपवंसी ने बताया कि सरकार के दबार अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके अलावा केंद्र के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है आज का कारग्रम जो है 17 डिसनर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला लिवेशन है इसमें हम मारे दिले के समस्टनर्स पतिनीद्यों के साथ यहां पस्तित होंगे और हम पेंस्टनरों के सम्मन में लंबित मांगों पर चर्चा करेंगे जैसा कि हमारी प्रंपरा है कलेक्टर महुदैर के माध्यम से मानने मुख्य मंत्री मानने वित मंत्री मत्र प्रदेश सासन को यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि 2006 का 27 मेने का एरियस और हमारे मत्र प्रदेश के पेंस्टनरों को मेडिकल सुईदा चिकिस्ता भक्ता के रूप में प्रतेइक माहा के साथ एक हजार रुपए दिया जाए पेंसन के साथ कि यहां रुक्ति एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरी क्लब आप वालग हाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जलेवासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्सव व्यापार मेल जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे परिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्सव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कम्पनियों के उत्पादों की विशाल श्रंखला ग्राहक वितरक और निर्माता के मत सीधा व्यक्तित वे विकास के लिए प्रतिस परधाओं का आयोजन स्वादिश्ट गंजनों की विशाल शरंखला बच्चों के लिए आकर्शक जूले और सांसकतिक कारे करम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक समय अप्राण 4 बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकास्र इस्कुल खेल बैदान सर्थित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मित सिंध पसरिचा अध्यक्ष रोटेरियन भरच प्टानी सच्यू रोटेरियन देविंग सिंध चंदेल मेला जेयर्मेन समत पतादिकारी और सदसेगाण रोटेर कलग आप बालाखाड टाईदर बालाखाड अगर आप तेली जानते हैं तो आपके लिए धेरू जाब कर रहे हैं इंतिजार जिहां ये सच है कोई सपना नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइम टेली विट जिस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बेंगलों से मानता प्राप्त जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के ने साफ्टेवेर टेली प्राइम की ट्रेनिंग लाइट एकांटिंग और जिस्टी की ट्रेनिंग एकांट्स ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थां अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महाविर फर्निचर के बाजु में गोंधिया रोट बाला घाट मश्रूम एडी पाउडर और इंडियन मश्रूम एंड फूड प्रोड़क्स पस्तोत करते हैं मश्रूम एडी सूप पाउडर अब एक नहीं आकशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्नी की इम्म्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से लड़ने मदद करता है मश्रूम सूप पाउडर भूख बढ़ाए और खून की मात्रा बढ़ाता है आपके बाचन तंतर को मजबूत करता है डुबलेपन और कमजोरी को दूड करने में सहायता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अवश्य अपनाएं और अ काल उसका क्या बिगाड़े यो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिलेवासियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जनवरी 2022 दिन शनिवार को नए साल की शुरुवात महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाठ मंदिर में मातारानी को चुंड़ी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुंड़ी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोस्मी से निकाली जाएगी जो नगर का ध्रमन करते हुए माकाली पाठ मंदिर पहुँचेगी शद्धाजों से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्थिती दव्जिकरा कर पुनलाज अर्जित करें निवेदन महकाल सेना बबबर सेना कालों के काल जै बाबा महकाल पद्मे सिटी केबल के सम्मानी भुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पद्मे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए क्यू आर कोड़ चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आलनाइक बुक्तान ना करे ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों की और शादी का प्रलोबन दे कर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुसकंद कर उससे गर्भवती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिन सुनवाई करते हुए पास को एक बालाखाट के विशेश नाया थी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाउ निवासी 26 वाशी आरूपी युवक धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए 10 साल का ससम्र काराबास और 5000 रूपई के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है मही अभियोक्ती को प्रतिकर रासी के रूप में 6 लाग रूपई राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्राक्त जानकरी के नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाउं में 17 मई 2017 की सुबह दस बजे एक नाबलिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात काईकर घर से निकली थी जो देर शाम तक मामा के घर नहीं पहुँची और ना ही वह स्वैम के घर वापस आई वहीं मामा के गाउं बहे गाउं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नावालिक लड़की के वार्ड नमबर चार चोटा गोंदिया स्थीत एक किराय के कमरे से दस्त्यावी की गई थी जहां फुस्तास में नावालिक लड़की ने राम बुड़िया गाउं के धर्मिंद नेवारे नामक युवक से तीन वर्ष का प्रेम संबंध होने की बात कही साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिंद ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दूर्गा मंदिर में शादी की थी नावलिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और पांच अबलिक छे पासकोरेक्ट का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रस्तुत किया था इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पेरवी प्रभारी जीलाव अभियोजन अधिकारी सरीतर ठाकूर के द्वारा की गए थी केंदरीय रिजर्व पुलिस वल सेंटरल जून कुलकाता महानिदेशक नितीन अगरवाल शुक्रवार को अपने अलप प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालाहाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउंड हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाई रोड भरवेली इस्तीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलप प्रवास में CRPF 123 बटालियन भरवेली और सुनेवानी इस्तीद बटालियन की F कमपनी परिसर का निरिक्षन किया जित्रों का दवरा करने के हिदायत के साथ ही आवश्यक दीशा निर्देश बिदिये इसमें इस बात का उल्ले किया गया है कि अपरहिहारे कारणों की वज़े से जिला पंचात अद्देश के आरेक्षन की प्रक्रिया निरस कर दी गई है आगामितीती तै होने पर सुचना दे दी जाएगी किस बात का उल्ले के आगया है कि क्यों न इस लापरवाई के लिए उनकी तीन वेतन वरती रोकी जाए इन करमचारी को साथ दिनों के भीतर अपना स्परश्ट्र करन प्रसूत कने के लिए कहा गया है अगर समय सिमा में संतोज जरनाग जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की जाएगी प्राव्त जानकर के नुसर अंकीत और कारतिक दोनों साल्टे का किसी काम से आये हुए थे जब वे रात करीब 10 बजे मोटर साइकल से अपने घर वापस जा रहे थे उसी दर्मियान साल्टे का चोक सोसाइटी के समेप किसी अग्यात वहान ने उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी अग्यात वहान की ठोस इतनी जबरदस थी कि अंकीत की घटना स्तल पर ही मौथ हो गई इस हाथ से में कारतिक सर्म पर भी गंबी चोट आई थी जिसे गंबी रहस्ता में 108 MLS के माध्यम से उप्षार के लिए जिला अस्पताल में भरती कराये गया जहां उसकी गंबी रहालत को देखते हुए चिकिस सको ने प्रात्मी उप्षार के बाद उसे रात में ही गोंदिया रेफर कर दिया गया था जिसकी रास्ते में ही मौथ हो गई उधर मरतोकों की सुचना मिले पर अस्पताल चोगी ने धारा 176 के तहद मरग कायम कर पंचनामा सहीद अन्य आवश्य करवाई की वहीं दोनों मरतोकों के शव का पोश माडम करवा कर शव अंतिम संसकार के लिए उनके परिजनों के परेट कमांडर आर आई बाइकर के नेतरत में यातायत और महला पुलिस बल सहीद आट प्लाटून दल, पुलिस बेंड, स्वान दल ने परेट की प्रस्तूति देकर डियाजी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अविश्यक तिवारी को सलामी दी कारेकरम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकारियों ने परेट में शामील प्लाटून दलो को आवश्यक दिशा निदेश दिये आज इस इस कारेकरम को लेकर की गई चर्चा के दोराण डियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बारसिक निरिक्षन के तहत पुर्व से निर्धारित कारेकरम के अनुसार वे जिला पुलिस कारेले, पुलिस अधिक्षक कारेले, SDOP कारेले सहित विभी ने थानों का निरिक्षन कर महा संचालित गती वीदियों का जाय जा लेंगे वे इस बात का निरिक्षन करेंगे कि पुलिस की परंपरागत रूप से कारे प्रणाली के अनुरूप विभीन जगों में कारे हो रहा है या नहीं नियम के अनुसार कारे किये जा रहे है या नहीं और रिकार्डों का ठीक से संग्रहन किया जा रहा है या नहीं इस बात की जानकरी लेने की पूर्व उन्होंने पुलिस स्थापना दिवस के पहले दिन परेट का निरेक्षिन किया जिससे विविन थानों से आये जमान शामिल हुए आज किये गए निरेक्षिन में परेट का स्तर संतुष जनक रहा पुलिस लाइन में आईजीत परेड निरेक्षन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी, सुपरवाईजर, अफिसर, आईजी, डियाईजी, विपिन थानूस से पहुँचे थाना परभारी सहित, जिला पुलिस बल, महिला पुलिस बल, स्वान दल यातायत के जवान भी शामिल हुआ पान क्वाब करीMark क्वाइज तल क्वाब काहिए पान क्वाब कि भी थी कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कम पहल कर दो वाल प्रव पार रजald पार रख जाओंव युझा मैं गला यह वार्शिक निरिक्षण का है जो कि पूरू निर्धारित होता है वरिष अधिकारी रहते हैं जिले के सुपरवाइजरी ओफसस आई जी डी आई जी एडी जी साहब जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षण होता है तो इस वर्ष मेरा बाला घाट जिला पु के पुलिस का रोका का निरिक्षण होता है ऊई जा संधरित हो रहा नहीं हो रहा है तो बिषमीर आज पहला परेट का ये निरिक्षण था on कोरोना की दूसरी लहर समाथ होने के बाद अब एक बार फिर से प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिसे देखते हुए शासन प्रसासन के दबारा समय समय पर गाइडलाइन्स भी जारी की जाड़े इन आकड़ों में लगातार हो रहे ही व्रद्धी को देखते भी शुक्रवार को पीजी कॉलेज एनेस व्याई की पतादी कारियों ने अन्य चात्रों के साथ पीजी कॉलेज प्रभंदन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्यालाइ में आगामी समय में आज जित होने वाली आफलाइन परिक्षा को रद्ध की जाने की मांग की गए अभी हाली में जिस प्रकार से प्रदेश में कुरोना के केसों में लगातार वर्दी हो रही है ऐसे में चात्र चात्रों की आफलाइन एक्जाम कराना उनके स्वास्त के लिए बिलकुल अनुचित है इसलिए आज बालागाट एने सुआई के द्वारा चातर चातराओं के स्वास्त और उनके हितों को ध्यान में रखते हुए माविद्याले के प्रचारे को ग्यापन साउप्टर उनसे आमान की गई है कि ओफलाइन एक्जाम ना कराकर ओनलाइन एक्जाम कराए जाए जिस्ते की चातर चातराओं का जीवन सुरक्षित रहे और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या और ऐसी कोरोना जैसी गंबीर मामारी का सामना ना करना पड़े त्रेस्तरी पंचा चुनाओं में जैसे जैसे नामांगन फॉर्म भरने की अंतिमतारी करीब आते जारी है वैसे वैसे इस कड़ाके की ठन में पंचात इस्तर की राजनीती का पारा उपर शर्ता जा रहा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई तो चौथे और पाचवे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याश्यों में नाम निदेश्यन फॉर्म जमा करने की होड़ लगी रही शुकरवार को यहां आकड़ा गाड़ी के मीटर की तरह तेजी से चलतरा और शाम होते तक दो सेकड़ा को यहां पार कर गया चली आपको बता देते हैं कि जिले के भीतर कब कहां किस चरण में शुना होने वाले है जारी कर दी गई है इसी कड़ी में नाम निदेश्यन पत्र जमा करने के पांच में दिन 17 दिसंबर को पंच के लिए विकासखन बईयर से 19, परसवाड़ा से 28, वारसवाड़ा से 32, खैलांजी से 49, लांजी से 12, किरनापूर से 29, एवं विकासखन कटंगी से 29, प्रत्याश् पत्र जमा किया है जन्पर पंचाई सदेश्य के लिए विकासखन बईयर से 6, खैलांजी से 2, किरनापूर से 4, एवं कटंगी से 2 प्रत्याश्यों ने नाम निदेश्यन पत्र जमा किया है सरपंच पत्र के लिए 73, जन्पर सदेश्यों के लिए 16, वं जिला पंचाई सदेश्यों के लिए 5 प्रत्याश्यों के द्वारा नाम निदेश्यन पत्र प्रसूत किया गया है नाम निदेश्यन पत्र जमा करने की अंतिम्तिती 20 दिसंबर 2021 रखी गई है देर श्याम को राज्य निर्वाचन आयक के द्वारा एक और आदिश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामाने दिनों की तरह नाम देजिशन फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी म्यारुक्ति एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं 99 प्रतिशत मेचिंग के साथ मेचिंग की दुनिया में सले का जाना पैचाना राम वर्दमान साडी भंडार जी हाँ वर्दमान साडी भंडार में है मन मोह के दुपटे, दुले का सूट, दुल्हन के लाचे, बनारसी सिल्क साडियां, दुल्हन चुन्नी, साफा कपड़ा, बांधनी साडियां, रेमन, सिया राम और तुल्सी जैसे ब्रांडेट कम्पनियों के पेंट शर्ट के सोफा कवर, सेट, कंपाटर, एसी कंबल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा मेचिंग की विशाल शर्कला में फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पॉपलिन और सभी प्रकार के सिल्क माटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोब कपड़े, दरी, चेटाई, और कारपेट की विशाल रेंज, तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी घंडार, आडवानी, कंपलेक्स, श्याम ताकिज के सामने में रोट वाला घाट, प्रोप्राइटर, विमल उमार बोत्रा, शांदार कपड़े पहनने के शौकिने के लिए श्री शिबदार्थ कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंपनियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे बुर्विन की साडिया, दुले का सूत, शेरवानी डिजाइनर साडिया, शा पहस जैसी कंपनियों के पेली, शिंक, कॉटन और फ्रेंची साडिया, अधित, विड़ला, सियराम, रेम अड गेमल जैसे ब्रांडेट कंपनियों के पेंट, शर्ट, टीशर्ट, कॉटन पेंट और फ्रेंची शर्ट भी शांदार श्रंखला इसके अलावा, नाव और कंपनियों के कपड़े पहने के शौकिनों के लिए शहर का पसित, जगमगाता नाम, अभी नंदन फाशन जहां है, मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर और स्ट्राइब जैसे मशूर, ब्रांडेट कंपनियों के एक सिपड़कर एक, आकरशक और अधभुत, जीन्स, शर्ट, टीशर्ट और लोवर की शांदार श्रंखला, साथी दुले का सू शीरवानी और कुर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल शंखला, आकरशक अंडर गर्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खूब सूरत जैकेट, जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम, अभी नंदन फाशन, अहिंसा द्वार के पास, ताली पुर्णी चौक, बाला घाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभी नंदन कलेक्ष, युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्टित नाम, युवं इस्टिट्यूट, और प पम, पटवारी, संविदा वर्गतीन और अन्यप्रतियों की परिक्षाओं की बहतर तैयारी सिर्फ राखवेंद्र मिस्रा सर के युवं इंस्टिट्यूट में कराई जाती है, पिछले पांच वर्सों से सरवाधिक सिलेक्षन का रिपॉर्ड, इसके अलावा सेपरेट पियो, क्लर्क, आरारबी, आरबियाई, एसबीयाई, एसबीयाई, एसओ एंड स्टैनोग्राफर, मैट्स और रिजनिंग के स्पेसल बैच, दस वर्सों के अनुभवी, रागवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फॉर यूर ब्राइड फ्यूशर आर्थिक रूट से कमजूर विज्ञातियों के लिए फ्री वोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी सुईदाव लब्द है, जादा जानकारी के लिए शीग संपर्क करें, मल्टी टैलेंटेड मिस्टर रागवेंद्र मिस्रा सर, ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है, परते खबरों के लिए नगर के बाद नमर 20 में इस्तीद माननपुना मंदीर का नौ निर्मान हो रहा है, इस अवसर पर 30 जनवरी से 6 फरवरी तक भव्य प्रान पतिष्ठा समारों का आयजन किया जा रहा है इस संदर में माननपुना मंदीर प्रांगन में पत्रकार वारता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया कि यहां पुर्व से जो माननपुना मंदीर था, महा 110 वर्ष का हो गया था जरजर होने के कारण नए मंदीर का निर्मान किया जा रहा है, जिसका कारे लगवख पूर्णता की ओर है भवे प्रान पत्रिष्टा का कारेक्रम आयजनकर मातारानी को नए मंदीर में विराजित किया जाएगा उसको बहुत ज़्यादा प्रचारित करेंगे, जिले भर में, महराष्ट में, गूंदिया में, नाकपुर में जहां था हम लोग सबस्चारित करेंगे, और एक सरी लोगों को यहां मंत्रित कर, लोगों को इस पून्य लाब में सामिल करेंगे हमारा उद्देश मंदिर जब जरजर हो गया था, उसको बचाने का था, तो पूरी तरह से उसको भी सजजित किया गया हमारे आर्केटेक्ट आलोग नेमा जी ने, इसमें एहम भूमी का निभाई, क्योंकि मंदिर की मूर्कियां महां से विस्थापित करना बड़ा कठिन काम था, और धार मीकृप से लोग यह भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे, तो उस सब को हमने ल और एक बाला खाती में, इस सौ साल से पुराने अनपुर्णा मंदिर यहां पर है, अनपुर्णा मंदिर जिले में मेरे खाल से एक ही मातर था, और बहुत कम पाए जाते हैं, मगर अनपुर्णा मंदिर के मामले में यह कहा जाता है, कि यहां का अन, जो माता जी को अगहन के माही महीनव जो अनाज मिलता है वो अनाज अपनी कोठी में ले आके डालें तो जीवन भर आपको धन्य धान की कमी नहीं होगी बहुती सिद्ध पीठ है माता जी कई चमतकार देखने मिलते हैं जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिर्शी कारेक्रम होने वाला है ये बहुत भवे प्रान प्रतिष्था का कारेक्रम होगा मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूं कि जब भी समय मिले कम से कम एक बार आके इस मंदीर में जब प्रान प्र प्रतिष्था के कारेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनंद के अनुगोतियों हो है शहर का गंदा पानी गंगा नगर और जाकपुर घाट के रास्ते ही बंगंगा नदी में नहीं जाता है बलकि शहर के अन्य छेत्रों के जरिये भी दूशित पानी पानी लोगों को परिशानी है और सबी के दौर बह्तर विवस्ता बना जाने के लिएगर बात भी कई जारी है हमने यह जाने का प्रयास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा हैbacks कि छेतर से आ रहा है इसकी परताल करने पर पाया गया कि महाँ पानी हनुमान चोक्स की और से नाले के जरिये जो की नर्वदा नगर से टेगोर मॉंटे सरी स्कुल के आगे नाले से कोसमी बंदर जीरिया से होतु भी ये महाँ दुशित पानी आता है यह हमी बताये गया कि बंदर जीरे के पास एक पुल बनाये गया है जिसके नीचे सी उचाई अधिक होने जाने के कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण महा गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुरगन के कारण महा से जाने वाली लोगों को परिशान होना पड़ता है जो बना पर गल्ट बना है तो परिशान होना चाहितु नदी नदी म के जाना चाहिए क्या होना चेजके इसके लिए पिरसा शाया शथान मतलब इसके लिए कुछ बेयन को बना चाहिए और सुद्धृ कर बhijजताचिए उसके बहेंकर जाऊं जाती है इसमें घर तक आती बद्बूर सरह गाया है कर यह कम से कम एज dislod based the नहीं नियुक फूर्नी बना था पानी पाश हो जाता था था प्रश्व कशिय रोट थी कम सकब 12 अन्रा साल हो गया होंगे हो गार देफानी पाम हो जाता है समस्या हो ती अपर होटी पानी क्या प्रास होने को होना भी स्टु बेसा कौछाम हो कि पानी पास हो जाया सुझ टेह पुरा सहर का पानी आता है? पुरे बारालादार खाए है कहां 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 आता होंगा?' डेए अपना। क्या क्य ज्वेकाथे आडवानी कांपसती तरफ से पुरा याarने क्या क्या के इता है जिन्मृनामे पशाल है उलडर से पुरा आता है हुआ दो सित पानी है? एह दो सित पानी है? एह नदी में मिलता है कि अगररी भुम cricket? इसे पर डोमले sleeve. डोमले होते है? इधर कहा समाप तो पर जक्त Fish Entonces आगे है? समाप तो जाता है iste ये कलाब है आगे इसमें मिलका है? हाह ए उसमें नहीं मिलका है itay Griffthe Šumare Water bathorry Format हृ नहीं जाइरी सभीने परषाण 10 जाइरी साया जाख मारे वाई इसके सम्मद में चर्शा करने पर बाट नमबर 30 के निवर्तमान पावशत राजस निलारी ने बताए कि यहां बाद सही है कि नगर के 5-6 वाडों का गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोसमी बंदर जिरिया होते हुए ब विमारी फैनने का भी डर बना रहता है पाई जिल्ली जम जाती है और पानी की निकासी धिरिधर होती है यह निकासी होती हुए सिधा पानी कहा जाता है नदी में जो नाली की मेन समझ्चा है अपना गवरोपत जो रूड बना है वहाँ पे नया पुलिया बन जाए या नहर के पास जो पुलिया बना है वो लिकल जाए तो पानी सर्ड से लिकल जाएगा पूरा दोसित पानी, कितने वार्ड ओका जाता है? पानी तो आप लेलो गुजी चोक के लेलो वार्ड लेलो वार्ड के लेल, 80, 13 Ryan, 30 लेलो या पुर्य वार्ड दिवेली जाता है अब इसके लिए तो प्रशासा सोचे की कैसा कर सकते हैं और अभी सरकार की योजना भी है की सहर का गंदा पानी नदी में न जा अब इसके लिए सरकारी कर सकती है जो करना है जिसको देखती हुई प्रदेश शरकार के दवारा व्यवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परनतु बारा सुनी में कुछ अलगी हालात व्यवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे हैं जहां पर कई प्रकार की चीजे देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भयाबह स्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधायक के दवारा वारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के दवारा गद दिनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कट रही कंपनी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनेर्स के दवारा आया ऑक्सिजन प्लांट को तयार किया गया परंतो शालू होते ही जो पाइपलाइन विचाई गई थी उसका लिकेज टेस्टिंग में समझ आया जिससे कारे की गुनवत्ता पर प्रश्चन चिजन लग रहा है सिविल अस्पताल में देखने में आ रहा है कि मरीजों को ओमिक्रॉन वेरियंट को लेकर एक अलग ही दहस्यत का वातारन बना हुआ है इसका असर यहां भी है कि OPD सहीत भरतिवाडों में भी सन्नाटा पस रहा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे है ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रवेश पर प्रवेश पर प्रवेश शरकार के दबारा गंबिरता दिखाते हुए पूरे प्रवेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर सभी अस्पतालों को मौक डिल करने की बात कही गए थी परंतु स्थानी स्थर पर देखने में आ रहा है कि किसी प्रकार की मौक डिल नहीं की गई यहां तो हालात है अस्पताल के इसके लावा आमजनता के क्या हाल है इस विशे पर वे क्या कहते है चली जानते हैं जैसा की मालूम है कि ओमिक्रान रहा है और और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर कि व्यापक तहीं आ रही है उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे कि कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वारा सुने में पहले था वही किस अवस्था में पढ़ा है निर्जीव अवस्था में पढ़ा है दूसरा अक्सिजन प्लांट चालू है या नहीं है और 11KV का सप्लाई जो इस्पिटल को होना चाहिए उसमें भी अभी गती नजर नहीं आती है यह तो ही हमारी तच्छी चिकिस साल है कि इस्थी लेकिन ग्रामी इस तर पर जो स्वास्तिकेंद्र बने वी है मीनी पीस्थी है और पीस्थी है जो लोगरमाली है खैलांजी ये रामपाईली है इनकी भी इस्थी बहुत अक्छी प्रशास्था के अभाव में और आव वेवस्था में और अभी जैसे नया विरींट आ गया है हम देखरेंए प्रदेश में और जिला क्रेक्टरमोधे ने भी बैटक लिया है तो वेवस्था दिख रही है जातव्य काली यहां पर डाक्टरों की त्र अच्छी वास्ता नही पुरूनने अधारिते में टेका बड़े कारेकरम हो रहे हैं, बड़ी बड़ी फीड़े जमा हो रही है। बड़ी फीड़े कारेकरम हो रहे हैं, बड़ी फीड़े जमा हो रहे हैं। इतना ही नहीं लापरवाई भरतते हुए कोरोना की तिसरी लहर को दावद भी दे रहे हैं। अब भी लोग सतर्क नहीं हुए तो कोरोना की तिसरी लहर अपना प्रकोब दिखा सकती है। जबकि यह दूसरी लहर की अपेक्षा कम से कम दस गुना अधिक अवत खतरनाग सावित हो सकती है। लालबरा समदाइक स्वास केंद्र में कोरोना की तिसरी लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के द्वारा जानकरी ली गई। तो स्वास विभाक के द्वारा बताया गया है कि कोरोना की तीसरी लहर के लिए वे पूरी तरह से तयार है। और मरीज के आने पर पुना कोविट सेंटर महाविद्याल कन्या छात्रावास में प्राराम कर दिया जाएगा। जिससे एक प्राचिन मुहारा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है। संख्या में साधियों में इखटी हो रही है। जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए। अगर इस प्रकार की स्थिती रही तो इसके दूस्परणाम सभी को भोगना पड़ सकता है। और अगर हम इससे सचेत रहे बचे रहे तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है। हम भी सुरच्चित रहे सकते हैं। अगर हम इसके लोग यहां मास्क लगाने के लिए लोगों को बीमारी उकर्टोल करना है तो मास्क लगाना जरूरी है। कि अधिकान लोग क्या बिना मास्क ही रहते हैं कि मास्क लगाना जरूरी है। चुकि डेल्टा प्लस से कम खतरनाक है। इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और पेसेंट उकता गंबी रवस्था में नहीं जाता। चुकि इसके साथ में सबसे बड़ी समस्था यह है कि यह डेल्टा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्षा में इंफेक्शन फैलाने में। और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अपील करना चाहूँगा कि सबसे पहले तो आप मास्क लगाईए उससे पहले आप वैक्सिन लगाईए और सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग कीजिए ताकि अपन कोरोना से बचने का सबसे अच्छा उपाई यही है। इस बार तो विधायक निदी से 40 मसीन आई थी और सुरक्चित है और साय तो संभावना है कि और आ सकती है और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी किस तर पे जो चंदा करके मसीने लिए ते वो भी हमार पास हो विवस्थिय तरखी हुए है। इवं समाज सीविं के दवारा 17 ओक्सिजन मसीन सहीत 50 बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में स्तित महाविद्द्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्थाई रूप से बनाया था जिसमें कोरोना संक्रमिद मरीजों का उपचार किया गया किन्तो धिरे धिरे कोरोन कि देखते हुए स्वास नगर मारे तरफ से और कोविड सेंटर चात्रावाज पीची कोलिज में क्या चैन्टर की विवस्ता की जाएगी एवम इसके सार में और बैड की पूर्टा तीस बेड़र ऑक्सिजन बैड की विवस्ता अपलब्द है तो बैड एवम 40 ऑक्सिजन कं सेंट्रेटर अभी उपलब्द है साथ ही पांच शे ऑक्षिजन सिलेंडर हमें उपलब्द है यह तीसरी लहर आती है और ऑक्षिजन की और आशक तपड़ती है तो जिना स्पताल वाला घाट में ऑक्षिजन डाट के मात्यम से हमें और ऑक्षिजन सिलेंडर की वैस्ता कराती है इसके साथ ही पूर में समा से वी संस्ताव के द्वार ऑक्षिजन तंसेंट्रेटर दान किया गया था वह सेकेंड लहर के पस्चात उन्हें वाफिस कर दिया तो अभी तैयारी हो लेकर अभी कुछ यहां पे तो फिलाल लोजब्रेटर पे बस इतना ही आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं पदमिश्वन पूसिवान नमस्कार गुर्वार की रात को बालाखार गोंदिया रोर पर हुई सड़क खास्ते में बाइक सवार दो यूकों की हुई मौत करिणापुर्थाना के अंतरगत बारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहंग डाले रात को साल्टेगा से लोग रहते वापस अपने घर वारा अग्यात वहां ने मारी टक कर घटना सल पर हुई थी अंकित की मौत इलाज के दौरान कार्थिक ने गोंदिया में तोड़ा दम 17 दिसमर को पुलिस लाइन में मनाये गया पुलिस इस्थापन दिवास जिला पुलिस बलक के जवानों ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अला अधिकारी मदपदेश के भीतर होने वाले त्रिस तरी पंचा चुनाओ और नगरी निकाच चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश OBC आरक्षन किया समाप्त OBC आरक्षन स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर NJT ने दिया आदेश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अतिक्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राज्य शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक्रहित लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाओं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततो पर कड़ी कारवाई की माँ एने शुदाई की पदादी कारियों ने जहटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच्षार एक सोपा ग्यापन कोविड-19 के प्रकवपो देखती भी आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाढ़ नमर 20 में स्तित मा अनपुना मंदीर का हो रहे है नव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रा आटो चालकों ने नगरपालिका के अधिकारों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मध्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्धों पर की गई चर्चा शहर के जाटा संग त्रिवेदी महाजद्याल में संभाग इसारी बेड़ मिन्टन प्रत्युगीता का हुआया जान छिनवाल बनी विजेता बैतुन ने जीता उप विजेता का खिताब मद्यपदेश हासन के नवीन एवाँ नवकर्णिय उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले वासियों की अच्छी ख़बर सामानेवन छेत्रों में वस दोजार अठारा की तुलना में दोगनी हुई बागो की संक्या उतर सामानेवन मंडल की 130 बीटों में मिले बागो की उपसीती की साक्षे बारशनी शेयर के भीतर बगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिससक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंचिया चुनाव निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसम्बर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 करमशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताओ नो प्रिस 33 पंचिया चुनाव के नाव निर्वाचन के पाच विदीन 280 प्रत्याशों ने भरा नामांकन प्रॉम कोरोना की तीसरी लहर के लिए प्रदेश इस्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधुरी तयारी के बीच रहे है तीसरी लहर की तयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी चेहरे पर नहीं लगा रहे मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे बेट तीसरी लहर की दस तक से पहले बारस सुनी में अख्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गया पाइप कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश को बार विस्तराने लगाई फटकार हुआ सुधार लालवर मुक्हले से बारा किलोमेटर दूर कंजाई बंचायद गयते सक्ति पीट में तालिश वश्चुगार्ट के आउसर पर हो रहा स्री मद्भागवद गीता कायोजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई वाड़ों का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुंचरा बैंगंगा नदी मैली होरी है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी प्रतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाड़वेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोड सिंदु भवन के बाजू में आजाट चौक बाला घाट में शीखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्लाइंड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एलूमिनियम सेक्शन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाड़वेर की संपूर श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर, नए शोरूम का पता, सिंदु भवन के बाजू में, सर्किट हाउस रोड आजाच चौक पालाखाट आओ चलें वक्त की रफ्तार के साथ, शहर का पतिष्ठित पतिष्ठान बोरीकर सहरा इवाल्ज शोरूम में उपलब्द है देश विदेश में पुसिद, आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दकी से बनी अनेक ब्रांडेट कमकियों की दो पहिया गाडियां बैटरी से चलने वाली शांदार गाडियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुप्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ़तार सहरा इवाल्ज की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नमबर दो और संपूर्ण मदपरदेश में नमबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनेल्स विधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक ही छट के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहरा इवाल्स बर्व फैक्ट्री रोड नर्मदानगर शुमंदिर चौप बालखाट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केयर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसीयन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी हुई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्ण और चक्कर आना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लकवा होना, हाथ इसके बेड़े दातों को तार लगाना, पर्मानेंट फेस्दात, मसोडो का इलाज, रोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिलिंग, मुझ के कम खुलने का इलाज, यहाँ ECG, पैथोलोजी, नेबुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भ असिद्ध प्रसिस्थान, Hometown Tiles, Design to Impress You, Hometown Tiles में उपलब्द है सभी प्रकार की आकर्शक, Flow Tiles, Double Charge Tiles, GBT, PGVT, Nano, Matte Finish Tiles, Vault Tiles, Parking Tiles, Elevation Tiles, Kitchen Tiles, Steel Sink, Grainite, Quads, Sanitary Products, Commode, Design Wash Basin और Bathwear Accessories की आकर्शक शंकला, आकर्शक नल्फिटिंग और शावरादी की संपून रेंज, तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर, Hometown Tiles के साथ, हमारा पता है, Hometown Tiles पैयर रोट डॉक्टर गादी के सामने बाला घाड, क्या आपको अपने केबल के भुखतान करने में कोई परिशानी हो रही है, तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप, डाउनलोड करने के बाद अब अपना Customer ID डालें, जो कि आपकी Receipt में लिखा होता है, अब Default Password 1 डाल कर लॉग इन करें, अपना Registered Mobile Number या Card Number डाल कर सिर्फ एक बार अकाउंट को वेरिफाई कीजिए, अब Password चेंज करें, पेमेंट के लिए Add Balance to Wallet में जाएं और अपना Amount एंटर कर, Pay Now पर क्लिक करें, अब अपने मन चाहे पेमेंट मेथड से पेमेंट करें, इतना ही नहीं चालू पैकेच, बिल या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी, तो अभी अपना फोन उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल अप और आनद लीजिए अपने मन पसंद एंटर्टेइनमेंट का, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें, 831-9969927, 888-7800-6435, Internet is part of everything you do today. We know just how important it is for you. Be up to watch your favorite shows or download movies, enjoy high-speed gaming, work from home, take up online courses, uninterrupted video calls, or to power multiple device in a single home. Internet today is for everyone. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience. Switch to Padmesh Broadband. Balaghat's largest fiber broadband network. Padmesh Broadband delivers fiber technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed. Upload heavy files as quickly as you download them. Enjoy incredible giga speeds of 1,000 Mbps. Cut the promise speeds consistently. Use all smart devices together with virtually no dropping performance. Today, Padmesh Broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district. Welcome to the new era of digital experiences. Padmesh Broadband, feel the speed. Ad esempio. Ad esempio. Ad esempio. Ad esempio. Adissa also. Ad帶 us. Ad yay. AdВот. Ad Mostly. Ad Emmanuel. Ad брorrow. Ad Couple. Adsemble. Ad denied. Ad generals. Ad moonlight. Adaraus. Ad Foregangen. Ad anda. Ad division. Ad Lobster. नमस्कार आप देखरें पद्विश्वंड पोस्ट सेवन क्रिश्ण सेंडे के साथ बुलिटिन की सुर्वात करते हैं हेडलाइन से 33 पंचाथ चुनाव पर नयालाए का बड़ा आदेश ओबीस की आरक्षन समाप सामने सीटों की तरह होंगे चुनाव अनिस्चित काल के लिए टली जिला पंचाथ अद्धर्च के आरक्षन की प्रफिया पंचाथ राजी संचालन ने जारी के आदेश देवी तालाप और नजीटी का बड़ा आदेश नई हटेगा अतिक्रमन राजी सासन और जिला प्रसासन करेगा अगरिम कारवाई गुरुवार की राद को गुंदिया रोड पर हुए सडखासने में दो यूग को की हुई मौट लालबर्रा और वारा सुनी में तीसरी लहर की आहट पर अधूरी तैयारी में स्वासी भाग कबार में पड़े कोविट सुरक्षा के उपकरण शहर के गंदे पानी से प्रभाईत होरी गुंगले की कई एकड़ खेती की जमीन मैली होरी गबेंगंगा मत्यपदेश के भीतर होने वाले त्रीस तरी पंचा चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाई चुनाव के लिए सुप्रिम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते हुए महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन स्थान पर OBC आरक्षन के लिए स्रीट आरक्षित की गई थी उन स्थानों पर सामने स्रीट की तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दाव अली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ देजिए कि जिन स्थानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे उन स्थानों को सामने स्रीट घोसित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाओं में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचाय चुनाओं को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोडा आ रहा है इसी कड़ी में सुप्रीम कोट में सुक्रुवार को होई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाओं समीधान के इसाब से हो रहे है तो उसे कंटिनू रखे अगर समीधान के खिलाप है तो चुनाओं रद्ध करे इसका निर्न है राज्जे निर्वाचन आयोक को खुद करना है कोट के इस खादेश के बाद पंच्या चुनाओं की प्रक्रिया पर रोक लग सकती है हलाकि अभी तक राज्जे निर्वाचन आयोक की ओर से इस मामले में कोई अभिमत नहीं आया है MP में पंचया चुनाव में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तंखाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाव सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रिम कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाव रोकने पर ने नहीं लिया जाएगा मुख्य चिकिसा यह एवं स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवं लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तता रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिसा क्लिनियों को को सिल बंद कराए गया है। विमल के वीशन के क्लिनिक में पाए गए उपकरनों एवं आउश्योद्य को जप्त कर क्लिनिक को सील बंद कर दिया गया है इसी प्रकार वारशनी शहर में सिविल लाइन के पीछे मज़ित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रतम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच स्थेर के दवारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसलदार राजिंदर टेकाम के नेतरत में गठी दल के सदसे जुलाची किस साले के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर अरुन कुमार लांजेवार आकास्मीक निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दवरान अस्पताल में लगभग सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगभा रोख से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबिर स्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लांजेवार के दवरा ततकाल एक सवाट एम्बूलेंस बुला कर रोगी को सिविल अस्पताल वारा सुनी भिजबाए गया जहाँ पर डॉक्टर कमलेस जोड़े दवरा रोगी का प्रिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टिपेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाए, ब्लड सेम्पल कलेक्षन, ट्यूब आदी को जब्त कर इस निजी अस्पताल को सिल बंद कर दिया गया निरिक्षन के दोरां डॉक्टर आरेच थेर के दवारा संचालेत निजी अस्पताल में गांधी मेडिकल कॉलेज बुपाल से प्राप्त युग्यत संबंदी प्रमान पत्र पाये संधेज जयनक पाये गया जो की प्रतम द्रिश्ट का संध्यास पत प्रतीत भी हो रहा है उप संचालक क्रसी एबम अधी सुचित प्राधिकारी राजिश खुबरागडे ने उर्वरक वितरन एबम विक्रे में नियमों का पालन नहीं करने के कारण में सस्ट नटराज एग्रो सेल्स एंड सर्वीस परसवाड़ा का उर्वरक लाइसेंस निरस्त कर दिया है इसके साथ ही उनके प्रतिश्ठान में उर्वरक के बच्चत सकंत का विक्रे करने के लिए उन्हें 30 दिन का समय दिया गया है 30 दिनों की अउधी के बाद उनके द्वारा उर्वरक वेवसाई किया जाएगा तो उनके विरुद वैधानी कारवाई की जाएगी और इसके लिए वे स्वयम उत्तरदाई होंगे 9 नमबर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिय विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उर्वरक वित्रन नहीं करने पर मेसर्स नत्राज एग्रो सेल्स एंड सर्विस परसपाड़ा के प्रोपराइटर नमीता अतुल हन्मत को उप संचालक रशी खोबरागडे के द्वारा नोटिस जारी कर स्परश्वी करन प्रस्तूत करने के लिए कह गया था लेकिन प्रोप्रेटर नमीत आतुल हनुवत के द्वारा नोटिस का संतोज जर्णाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उरुवरक लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलम्बित कर दिया गया था शहर के देवी तालाप पर किये अतिक्रमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एनजेटी ने आदेश सुनाते हुए देवी तालाप प्रकरण में किसी भी तरके अतिक्रमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है NGT के द्वारा देगे आदेश के अनुसार देवी तालाब नीजी भूसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरका कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान NGT ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम्त कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि NGT में दर्श की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्ले क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगभा आठ एकर से अधिक बताए गया है पुलिस लाइन तालाब रगभा तीन एकर महरा तालाब रगभा चार एकर मोती तालाब रगभा लगभा बावन एकर बुदोभी तालाब रगभा लगभा छे एकर देवी तालाब रगभा लगभा सूला एकर दरी तालाब रगभा लगभा साड़े चार एकर दसाए गया ह हलाकि वर्तमान परिवेश में अमोमन सभी तालबों का रगबा कम हो चुका है जिला मुखेला में इसलिए साथ तालबों में शे तालब मदपदेश शासन के है तो मही देवी तालब के विशे में इस बात का उलेक किया गया है किया तालब रिसफ डेवलोपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलाकि इस आदेश में इस बात का कहीं वे उलेक नहीं किया गया है कि देवी तालब का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मदपदेश शासन और बालाखा जिलाप्रसासन को किस तरस से कोई कदम उठाय जाने है जिससे देवी तालब के किनारे वसे वेवसाई प्रतिष्ठान और अन्य लोगों के लिए रहात भरी खावर यही है कि फिलहाल देवी तालाप के अतिकरवन पर एंजुटी ने गेंद राज्य शासन और जिलाप्रसासन के पाले में डाल दे मधपतरी शासन उच्छे सिक्षावी भाकेत बारा शुकरवार पुन अगर के पीजी कॉलेज बैडमिंटन हॉल में संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रतिविता का आयज़न क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयज़ित की गए इस संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रतिविता में सिवनी, बैतुल, बालाखाट और चिंदवाडा की टीमों ने भाग लिया आई जीते संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रत्योगिता में बालाखाट और सीवनी की महिला एवं पूरिस बैडमिंटन टीम खरा प्रदेशन के चलते फाइनल में नहीं पहुं सकी महीं अपने खेल का उतकष्ट प्रदेशन करते फिए चिनवाडा और बैडमिंटन टीम ने फाइनल प्रत्योगिता में प्रवेश किया जहां देर-षाम प्रत्योगिता का फाइनल चिंद्वाडा और बैतुल की मददे खेला गया जिसमें महिला पुरिस दूनों ही वर्ग में बैतुल की टीम एक भी अंक अर्चित नहीं कर पाई महीं सुन्ने दो से छिंदवाडा टीम ने प्रत्योगिता का फाइनल अपने नाम कर लिया जहां प्रत्योगिता के समापन पर छिंदवाडा की महला पूरिस बैडमिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैतुल की टीम उप विजेता घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुरिसकारों को वितरन कर दोनों टीमों से राज्यसतरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाड़ियों का चैन किया गया शुकरवार को नारी ससत्तिकरण के बैनर तले लामता छेत्र के ग्राम खुरसोडा की दर्जनों महिलाएं लामता थाना पहुंच कर थाना निरिक्षक को एक ग्यापन सोब है ग्रामिन महिलाओं ने ग्यापन के माध्यम से धाना निरिक्षा को आउगत कराया कि ग्राम खुरसोडा में एक महिने के अंतराल में छेड़शाड के दो प्रकरन दर्ज हुए है एवं एक मार्क पिट का प्रकरन भी दर्ज हुआ है इसके बावजुद भी मुलजीमों पर कि आरोपियों पर सिग्रता पुर्वक करवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए थाने पहुंची महिलाओं के चर्चा के दौरान पुलिस अदिकारों ने बताया कि पुलिस ने अपना काम कर दिया है आरोपियों के विरुधारा लगा कर नयाले में प्रकरन पेश कर दिया है आ अगरिम कारवाई नयाले के और से खी जाएगी किलमी लगा तकते हो या पर समारी तरब से सरकारी वकीर लगा हुआ वो सारी प्रकरिया में खड़ा रही है लालवरा मुखेलैस से लगभग 12 किलोमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंच्यात कंजय स्तित्मा गयात्री सक्तिपीट मंदिर के प्रां 12 बजे से शाम 6 बजे तक गयात्री सक्ति प्रिंट कंजयी का 41 वार्सी कुस्त्व मनाए गया इसके पश्चाद वीभीन संसकार संपन करवाए गये यह मम वैदिक मंतोचारण के साथ यी पाच कुंडे गयात्री महायग्य का आईजन किया गया जिसका संचालन मात्र संस्ता शंतिकुछ हरिद्वार से प्रसिक्षेत मनी सिंग की टोली चिंदवाडा के दबारा किया गया जिसमें सेक्डो सद्धानू ने आहोती डाल कर धर्मलाब और जित किया इसके बाद महारती की गई एमम विचार गुष्टी के बाद विदिवत पूजा नर्चन कर श्रीमत भ मंदल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटों में दिनांग 15 से 17 दिसमब 2021 तिन दिनों तक बाग तेंद्वा एवं अन्य परभक्षियों के साक्ष जुनने का अभ्यास संपन हुआ SDO प्रसान साक्रे ने बताए कि बाग आंकलन वे प्रतम चरण में तीन दिनों के डेटा कलेक्शन कारे के उपरांद 5 रेंजों के 116 बिटों में पंचार में बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष दर्ज हुए है महीं 111 बिटों में तीन्दों के उपसीति के साक्ष दर्ज के गए बाग आंकलन के देटी चरण में पहले ही उत्तर सामान मन्जल की दो रेंजों के 47 बिटों में 35 बिटों में बाग की उपसीतिके साक्ष प्राप्ठ हुए है इस प्रकार उत्तर सामाने वनमंजल के 163 बीटों में 130 बीटों में बाग की उपसिती के साक्ष प्राप्त हुए है जो कि गत बाग आंकलन बस 2018 में प्राप्त 65 बीटों के तुलना में दूगनी है बालाखाट को टाइगर जिला एवं प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा बनाय रखने की द्रश्टी से वनम्रत बालाखाट अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के यहां आकड़े अत्यनत्य सराहनिये है बस स्टेट की यातायत विवस्ता को दुरुस करने और बसों के इर्द गुर्द घूमने वाले आटो के जमाओड़े को विवस्तित करने के लिए कुछ महापूर्व यातायत पुलिस के दवारा बस स्टेट गौठान के सामने जखकी जगह को आटो संचाल को को स्टेंड ल स्टन का निरेक्शन कर उक्त जगा से आट्वो स्टन हटाने की निदेश दिये है किससे 8 चालक काफी नाराज है उनोने आट्वो स्टन की उक्त जगा करारे जाने की मांग सब dough v sells अंधर ऑन और समाच लोग अपने का आएग लोग कर तौर किया जाता है कि आखर की जगह है अइसा है वैसा कर जाकर अब अब जब के कहले तो गौवर्मेंट ने उनको कहा है सागल बन इस्तित में उनको 15 साल से जगा दे चुकी है आखर की जगों 15 साल से उदर दे चुकी है क्योंकि यह जो है कि खेट खलियान वाला मामला है साल में एक बार भरता है मंडार नहीं भरती है उसके लिए पहले जो था अब जब कर दो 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 का लिए तो उसमें लोगने परस्ताव रखे कि हमारे मंदीर बनाया जाए तूजब जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी कलेक्टेड में एक बैठक हुई थी उसमें एक आ गया था कि आप अपने आटों को पिटनेस कराई है और उसके बाद जो है आपको आटो इस्टेंड कोल के देंगे अभी क्या हुआ इसमें आपने अपनी गाड़ी के पूरे ओके करा लिए अब जो मिटिंग में बोला गया था कि आपको इस्टेंड भी मतलब इसो करा जाएगा तो हमको इस अगरपाली का अधिकारी 37 मरसेनिया ने बताए कि आटों स्टेंड पर अपत्ति गोवरी समाज के द्वारा लगाई गई है जिनोंने उक्त जगह को गोठान की भूमी बतातु भे गोठान की उक्त जगह को खाली कराने की मांको लेकर सियम हेल प्लाइन में शिकायत की थी ज अधर एक गोठान की भूमें आटो आले आपत्ति लगा रहे हैं कि नजूल की जमीन कलाब के पास भी आया थे तो क्या है इनका पूरा मामला यही है कि उल्लव लोगों ने ने को आके आटो वालों ने सायरे डॉकुमेंट्स तेखाए है ना खसरा रजूल की भूमी है तो अधरी आपत्ति आ रही थी कि यह अधर वाले लोगों के लिए जगे आरे चुत रही है आप अनाव शुरूप से लगाए जा रही है तो नहीं सम्मंद में आटो जो बाले आये कि सर्वी दोग मिलके आप है तो उनको यहीं चला दिये कि आप तैसलार साब से उस्वीन के सम पास कैण को हाई है नहीं नगरपालगण के पास कर नहीं पेंसन दिवस के उसर पर नगर के कमला नहरू हौल में पेंसनस अधिवेशन का आयवजन किया गया मद्यप्रदेश पेंसनस एसोशेशन के दबारा आयोजीत अधिवेशन में जिले भर से आय पेंसनस ने अपनी बेभीन मांगों को लेकर शर्षा किये जिसमें उन्होंने अपनी साथ सुथ्रे मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर कारेले में एक ग्यापन सोपां जिसमें उन्होंने उनकी समस्त मांगों को जल्द से जल्द पूरा कियाने की भी मांग की आयोजी तिस कारेक्रम के संदर में की गई शर्षा के दोर आन्वाद्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिला धेक्ष बीयल उपवनसी ने बताया कि सरकार के दबार अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके लावा केंद्र के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहे है आज का कारग्रम जो है 17 डिसलिवर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला दिवेशन है इसमें हमारे दिले के समस्टनर्स पतिनिद्यों के साथ यहां पस्तित होंगे और हम पेंस्टनरों के सम्मन में लंबित मांगों पर चर्चा करेंगे कलेक्टर महुदायर के माध्यम से मानने मुख्य मंत्री मानने वित मंत्री मत्र प्रदेश रासन को यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि 2006 का 27 मैने का एलियस 2008 का दोहजार अठरा का 32 मैने का एलियस और हमारे मत्र प्रदेश के पेंस्टनरों को मेटिकल स्वीदा एकिस्ता भक्ता के रूप में प्रतेएक माहा के साथ 1000 रुपए दिया जाए पेंसन के साथ कि यहां रुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरी क्लब आप वालग हाट टाइगर्स और जलप्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जल्वासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्साव व्यापार मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे परिवारिक माहोल में होगा अनंद उत्साव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट क के उत्पादों की विशाल श्रंखला ग्राहक वित्रक और निर्माता के मत सीधा संबंद व्यक्तित व्यखास के लिए प्रतिस पर्धाओं का आयोजन स्वादिष्ट ग्यंजनों की विशाल श्रंखला बच्चों के लिए आकर्शक छूले और सांसकतिक कारेकरम तो याद इस्थान उत्कासर इस्कूल खेल बैदान सर्धित हाउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मीत सिंध पसरीचा अध्यक्ष्ट रोटेरियन भरत पुट्टानी सच्यू रोटेरियन देविंग सिंग चंदेल मेला केर्में समत पतादिकारी और सदसेग अगर आप टेली जानते हैं तो आपके लिए धेरुजाब कर रहे हैं इंतजार जिहां यह सच है कोई सपना नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइं टेली विट जीस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बैंगलों से मानता प्राव्ट जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के न एकांट्स ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थां अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महविर फर्निचर के बाजू में गोंदियारोड बाला घाट मश्रूम एडी पाउडर और इंडियन मश्रूम एंड फूड प्रोड़क्स पस्तोत करते हैं मश्रूम एडी सूप पाउडर अब एक नहीं आकशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्ली की इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से पाईता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अविश्य अपनाएं और अपने और अपने परिवार का स्वास्त बढ़ाएं मश्रूम एडी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर करें अकाल म्रसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े वो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिले वर्सियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 जिन शनिवार को नए साल की शुरुआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोश्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्रमन करते हुए माकाली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादूं से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्थिती दव्जिकरा कर पुनलाव अर्जित करें निवेदत महकाल सेना बबब सेना कालों के काल जै बाबा महकाल पद्मे सिटी केबल के सम्मानी उभुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पद्मे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए क्यू आर कोड चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटीकेबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइग बुक्तान ना करे ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों के और शादी का प्रलोबन देकर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुस्कन कर उससे गर्भवती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिर सुनवाई करते हुए पासको एक बालाखाट के विशेशनाय थी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाव निवासी 26 वाशी आरूपी युवक धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए 10 साल का ससम्रकाराबास और 5000 रूपई के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है महीं अभियोकती को प्रतिकर रासी के रूप में 46 लाग रूपई राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्राक्त जानकरी के नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाउं में 17 मई 2017 की सुबह दस बजे एक नाबलिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात कहिकर घर से निकली थी जो देर शाम तक मामा के घर नहीं पहुँची और ना ही महस्वैम के घर वापस आई वहीं मामा के गाउं बहे गाउं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी की द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नाबालिक लड़की के वार्ड नमबर चार चोटा गोंदिया स्थीत एक किराय के कमड़े से दस्त्याभी की गई थी जहां फुस्तास में नाबालिक लड़की ने राम बुड़िया गाउं की धर्मिन नेवारे नामक युवक से तीन वर्ष का प्रेम संबंध होने की बात कहीं साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिन ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दूर्गा मंदिर में शादी की थी नावलिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और 5 अबलिक 6 पासको 8 का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रसुत किया था इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पेरवी प्रभारी जीलाव अभियोजन अधिकारी सरीतर ठाकूर के द्वारा की गए थी केंदरिये रिजर्वा पुलिस बल सेंटरल जून कुलकाता महानिदेशक नितीन अगरवाल शुकरवार को अपने अलप प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालाहाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउंड हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाई रोड भरवेली स्थीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलप प्रवास में CRPF 123 बटालियन भरवेली और सुनेवानी स्थीद बटालियन की F कंपनी परिसर का निरिक्षन किया दोनों जगह किये गए इस निरिक्षन में उन्होंने CRPF बटालियन के द्वारा की जारी परिचालनी डूटी का जाजा लेकर अन्य गती विद्यों की जानकरी अधिकारी उसली महीं उन्होंने CRPF के जवानों से मुलाकात कर नक्सलाइच छेत्रों में डूटी के दोरान व पालकित बारा अनिश्यत काल के लिए टाल दी गई है प्रथम चरण का प्रसीक्षन दिया जा रहा है 15 एवम 16 दिसंबर के प्रसीक्षन में अनुपस्तित रहे 19 करमचारियों को कलेक्टर एवम जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर गिरिस कुमार मिश्रा ने कारण बताव नोटिस चारी किया है कि क्यों नहीं इस लापरव जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की जाएगी किसी अग्यात्वहन ने उनकी मोटरसाइकल को ठोस मार दी इतनी जबरदस्ति एक कि घठना कि अंकित की घठना स्थल पर इस हासे में कार्ति के सर्म पर भी गंबीर चोटाई थी जिसे गंबीर रहस्ता में 108 MLS के माध्यम से उप्षार के लिए जिला अस्पताल में भरती कराये गया जहां उसकी गंबीर हालत को देखते हुए चिकिस्सकों ने प्रात्मी उप्षार के बाद उसे रात में ही गुंद नगर के पुलिस लाइन में मनाय जा रहे हैं पुलिस स्थापना दिवस के उसर पर शुक्रवार को डियाजी अनुराग शर्मा की प्रमुग उपस्तिती में जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट कर उन्हें सलामी दी परेट कमांडर आर आई वाइकर के नेतरत में यातायत और महला पुलिस बल सहीद आठ प्लाटून दल पुलिस बैंड स्वान दल ने परेट की प्रस्तूति देकर डियाजी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अभिशक तिवारी को सलामी दी कारेकरम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकार्यों ने परेट में शामील प्लाटून दलों को आवशक दिसा निदेश दिये आज दिस कारेकरम को लेकर की गई चर्षा के दोराण धियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बारसिक निर्क्षन के तहट पुलिस की परंपरागत रूप से कारे प्रनाली के अनुरूप विविन जगों में कारे हो रहा है या नहीं नियम के नुसार कारे किया जा रहे है या नहीं और रिकार्डों का ठीक से संग्रहन किया जा रहा है या नहीं इस बात की जानकरी लेने के पूर्व उन्होंने पुलिस स्थापना दिवस के पहले दिन परेट का निरेक्षिन किया जिससे विवीन थानों से आये जमान शामिल हुए आज किये गए निरेक्षन में परेट का स्तर संतुष जनक रहा पुलिस लाइन में आजित परेट निरेक्षन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी, सुपरवाईजर, अफिसर, आईजी, डि आईजी विवीन थानों से पहुँचे थाना परभारी सहित, जिला पुलिस बल, महिला पुलिस बल, स्वान दल या तायत के जवान भी शामिल रहे विवीन त bakın टे धिक टॉशभिन पुलिस बलग, विवीन थानतों अबने पुलिस बल यूटके के जबाने हीचिट के दिल्स streams के चाफ़ाएं उना फुलिस been के फायर क~~ कर दक कर दसे कर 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 दो कर दो कर दो, जोख एगारियो! यह वारशिक निरिक्षण का एक कारक्रम होता है जो कि पूरु दिल्हारित होता है वरिश ठतीकारी रहते हैं जिले के सुपरवाइजरी ओंस आईजी डी आईजी एडी जी साहिआप जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षण होता है तो इस वर्ष मेरा बालाघाट जिला पुलिस का निरिक्षन प्रस्तावित था, उसी के अधिनाज परेड यहां पे ली गई, इसमें जिला पुलिस कारेले, पुलिस दिक्षक कारेले होता है, निरिक्षन होता है, पुलिस लाइन का निरिक्षन होता है, ठानों का निरिक्षन प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिसे देखते हुए शासन प्रसासन के दबारा समय समय पर इन आकड़ों में लगातार हो रहे व्रद्धी को देखते भी शुक्रवार को पीजी कॉलेज येनिस व्याई की पतादीकारियों ने अन्य छात्रों के साथ प्रभंदन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्यालाय में आगामी समय में आज जित होने वाली आ में अभी हाली में जिस प्रकार से फ्रदेश में कुरोना के केसों में लगातार वर्द्धी हो रही है ऐसे में चात्र चात्रों की आउफ्लाइन एक्जाम कराना उनके स्वास्थ कलिए बिल्कुल अनूची थै इसलिए आज बालाघट NSVAE के दौरा चात्र चात्रों के स्व और उनके हितों को ध्यान में रखते हुए, माविध्याले के प्रचारे को ग्यापन साफ्टर, उनसे अमान की गई है कि ऑफलाइन एक्जाम ना कराकर, ऑनलाइन एक्जाम कराए जाए, जिससे की छातर चात्रों का जीवन शुरक्षित रहे, और उन्हें किसी भी प्रकार की क में पंचात स्तर की राजनीती का पारा उपर शर्ता जा रहा है, जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई, तो चौत्य और पाच्वे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याश्यों में नाम निदे इशरन में विकासखन बैयर, परसवाडा, वारसविनी, खैलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 672, 152, जनपत पंचात के सदस एवं 19 जिला पंचास सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबंधी छेत्रों के रिटर्निंग ओपिसर के द्वारा निर् जनपर पंचास दसे कलिए शेत्र करमांग सास से जोती उम्रे, शेत्र करमांग शौदा, से अलका मुल्क राजानन छेत्र करमांग 16 से पुस्पलता मेश्राम छेत्र करमांग 17 से राम गुमार नकपुरे एवं छेत्र करमांग 20 से टामेश्वर पठले ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है इस प्रकार 17 दिसम्बर को पंच के लिए 188 सरपंच पत्र के लिएники 73 जनपत सदस्यों के लिए 17 buffs जिला-ंची स अदस्शव के लिए 5 प्रतय शुक्क के पार काउकास के दिन भी सामाने दिनों की तरह नाम देजिशन फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी। साफा कपड़ा, बांधनी साडिया, रेमंड, सिया राम और तुल्सी जैसे ब्रांडेट कंप्नियों के पेंट, शर्ट के कपड़े, ब्रांडेट कंप्नियों की लेगिन और पेंट, पातल, वायल, निवार, साथी, सभी हैंड लूप, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंबल, म मेचिंग की विशाल शर्खला में, फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पापलिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाई दो का रूबिया और जार्जेट का अद्पुन संग्र, इसके अलावा, भगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथी टेंट, कपड़े, दरी, चटाई और कार्पेट की विशाल रेंच तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी भंडार, आडवानी, कंफलेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट भाला घाट, प्रोप्राइटर, विमल उमार बोत्रा, शांदार कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए श्री शिबदार्थ कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंपनियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे दुल्हिन की साडिया, दुले का सूत, शेरवानी डिजाइनर साडिया, शा रहांच जैसी कंपनियों के पेंडी, शिंक, कॉटन और फ्रेंची साडिया, अधित बिड़ला, सियराम, रेम अंड गुंबल जैसे ब्रांडेट कंपनियों के पेंट, शर्ट, टी-शर्ट, कॉटन पेंट और फ्रेंची शर्ट भी शांदार श्रंखला इसके अलावा, ना यानी शांदार कपड़ मिलने का एक मात्र विश्वस्मी है, उस्थान, तो चले आईए, श्री शिदार के कलेक्शन, राजगाट चौप, गुबी चौप वाली बली, बालागाट ब्रंडेट कंपनियों के कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए शहर का पुसित जगमगाता नाम, अभी नंदन फ़ाइशन जहां है, मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर और स्ट्राइप जैसे मशूर, ब्रंडेट कंपनियों के एक सिपड़का एक आकरशक और अदभुत, जीन्स, शर्ट, टी-शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला, साथी दुले का सूट, शेरवानी और कुर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्रंखला, आकरशक अंडर कार्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खुब सूरत जैकेट, जो यहा वो कहीं नहीं, तो most welcome, अभिनंदन फैशन, अहिंसा द्वार के पास, काली पुर्टी चौक, बालागाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभिनंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवाम इस्थिट्यूट, अ प्लेटफार्म फार यूथ, बैंक, एससी, रेलवे, अरक्षक, वनरक्षक, आईटियाई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर्गतीन और अन्यप्रतियों की परिक्षाओं की बहतर तैयारी सिर्फ राखवेंद्र मिस्रा सर के युवम इंस्थिट्यूट में कराई जाती है, पिछले पाँच वर्सों से सरवाधिक सिलेक्षन का रेकॉर्ड, इसके अलावा सेपरेट स्पेसल बैच पॉर आईबी पियस, पियो, क्लर, आरारबी, आरबी आई, एसबी आई, एसबी आई, सो एंड स्टेनो ग्राफर, मैट्स और रिजनिंग के स्पेसल बैच, दस वर्सों के अनुभवी रागवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फॉर यूर ब्राइड फ्यूशर आर्थी कुरूज से कमजूर विज्ञातियों के लिए फ्री कोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षण की भी सुईदाओ लब्द है, जादा जानकारी के लिए शीद संपर्क करें, मल्टी टैलेंटेड मिस्टर रागवेंद्र मिस्रा सर, डारेक् ब्रेके बाद एक बाद इससे आपका स्वाधत है, परते खबरों के लिए नगर के वाड़ नमर 20 में इस्तित मा अन्नपुना मंदीर का नौ निर्मान हो रहा है, इस अवसर पर 30 जन्वरी से 6 फरवरी तक भव्य प्रान पतिष्ठा समारों का आयजन किया जा रहा है कि यहां पुर्व से जो मा अन्नपुना मंदीर था, मह 110 वश्क का हो गया था, जरजर होने के कारण नए मंदीर का निर्मान किया जा रहा है, जिसका कारे लगफग पूर्णता कि ओर है, भव्य प्रान पतिष्ठा का कारेक्रम आयजन कर मातारानी को नए मंदीर में विराज जित किया जाएगा। करना बड़ा कठिन काम था और धार्मी के रूप से लोग ये भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे तो उस सब को हमने लोगों से प्रकांड विद्वानों से सला करके पुजा पाट करा कर माता जी को एक उनके कट्ष में विस्थापित कुछ दिन करी व अनपुर्णा मंदिर जिलने में मेरे खाल से एक ही मात्र था और बहुत कम पाए जाते हैं मगर अनपुर्णा मंदिर के इस मंदिर के मामले में एक आ जाता है कि यहां का अन जो माता जी को अगहन के महीने में जो अनाज मिलता है वो अनाज अपनी कोठी में ले जाकर डाले ये एक बहुत भव्वे प्राण प्रतिष्ठा का करेक्रम होगा मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूँ कि जब भी समय मिले कम से कम एक बार आके इस मंदीर में जब प्राण प्रतिष्ठा का करेक्रम होगा तो उसमें सम्मिलित हो और आप माता अनपूर्णा के जो 3030 के करेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनन्द की अनुगोति हो शहर का गंदा पानी गंगा नगर और जाखपुर घाट के रास्ते ही बनगा नदी में नहीं जाता है बलकि शहर के अन्य छेत्रों के जरिये भी दुशित पानी बनगा नदी में जाता है गंदे पानी के अकारण सभी लोगों को परिशानी है और सभी के त्वारा कुछ बेहतर विवस्ता बना जाने के लिए कर बात भी कई जा रही है हमने यह जाने का प्रियास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है महा किस छेतर से आ रहा है इसकी पड़ताल करने पर पाया गया कि महा पानी हनुमान चोक्स की और से नाले के जरिये जो कि नर्वदा नगर से टेगर मॉंटे सरी स्कुल के आगे आगे नाले से कोशमी बंदर जीर्या से होतु भी यह महा दुशित पानी आता है यह हमीं बताये गया कि बंदर जीरे के पास एक पुल बनाये गया है जिसके नीचे से उचाई अधिक होने जाने के कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण महा गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुरगंत के कारण महा से जाने वाली लोगों को परिशान होना पड़ता है। से जरणिय। को यि दो परिशान होना पर चौड़ा को परबने जनरे वाली नीचावय काना नीचा को परघे जैने जाना चाहिए। जैंनाइश剛 कए रहते का दो नहीं आनाच च़हे वाहने जर्यू का इसलोत प्रसाथन चाहिए अरोपटाँ करें का चुछ पूर पहले कर दोंल तबस्ता है अब ड़्साद में कर शाप दोृत चाहिए दो कि फूर का तरफ नहीं कर शाल से कंशे चाथआ कूले लिए कज मेν 10 फीश बानि पानी पास हे साल को समस्य हमें तअ गजनी है। पानी क्या पास हो ने को अ Triple काम क्या हो हो कि णिधार सुध करके कि आची तू मे भी जाता है फैट आट Mark अठे कहां कहां से आता ही पानी पूरा शहर का पानी आता है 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 पूरा शहर का यह नदी मेलता है कर भानी? नदी में नदी में निमीक. इदर गुमले हो टेगे, इदर कहा समाप तो जाता है? इस दो जाता है यह जो तलाब आगे उसमें मिलका है? जलाब अलादा था है, जारे परेशानी है. वाई इसके सम्मद में चर्शा करने पर वाड नमबर 30 के निम वर्तमान पारशत राजस निलारी ने बताए कि यह बाद सही है कि नगर के 5-6 वाडों के गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोस्मी बंदर जिरिया होते हुए बैंगाएंगा नदी में जाता है सरकार की भी योजना है कि शहर का गंदा पानी नदी में न जाए सरकार ने इसके लिए कुछ करना चाहिए वाटर ट्रिट्मेंट प्लांट लगा कर गंदे पानी को नदी में जाने से रोकने चाहिए गंदा पानी जादा दिनों तक जमा रहने से विमारी फैनने का भी डर बना रहता है फ्षिप पान घर टरेश-वाटर के 색깐 कि रहता थे सिय मिल सुआए उस मा बना नाले अलका नहा न सब्सक्राइब करा दिल्यक्रीख přा सब्सक्राइब करता है दो मौंगी तक भना पूल नहीं बना हुआ है. तो वहां पे धिल्ली जम जाती है और पानी की निकाशी धिर्गे होती है. यह निकाशी होती हुए सिदह नदी में. पर दोषित पानी पॉरा दोषित। पानी तो आप ले लुए गुजिट्व का पानी तो इसलिए होना कहा तो इसके लिए तो प्रशासा सोच stolen श्यूद्विगू कोविट-19 का नया वेरेंट ओमिक्रॉन देश दुनिया सहीद मद्यप्रदेश में भी प्रवेश कर चुका है और बीते कुछ दिनों से लगातार इसके मरिज भी सामने आते रहें इसके कारण लोगों में एक दहशत कमाहुल बना हुआ है जिसको देखते हुए प्रदेश शरकार के द्वारा वेवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परनतु बारसुनी में कुछ अलगी हालात वेवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे है जहां पर कई प्रकार की चीजे देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भयावह स्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधाय के द्वारा वारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के द्वारा गद्दीनों ऑक्सिजन प्लांट त्यार कर रही कंपनी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनियर्स के द्वारा आया अक्सिजन प्लांट को त्यार किया गया परंतु शालू होते ही जो पाइपलाइन विछाई गई थी उसका आटा पस रहा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे हैं ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रदेश के प्रवेश्च पर प्रदेश शरकार के द्वारा गंबीरता दिखाते हुए पूरे प्रदेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर सभी अस्पतालों को मौक प्रविल नहीं की गई यह तो हालात है अस्पताल के इसके अलावा आम जनता के क्या हाल है इस विशे पर वे क्या कहते हैं चली जानते हैं हाँ जैसा की मालूम है की ओमिक्रान है और रियंट है और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर क्यों व्यापक तईया है जिस प्रकार से होनी चाहिए उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे की कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वाराव सुन में पहले था वही किस के ते के लिया का जांगर थ Estamos sch और जो को सथीद्र में नजर आती क्योंकिicação है वो तो अभी इसको संतोश जनक तो नहीं कहा जा सकता है जिससे पिछले बार भी हमने कोरोना काल में देखा तो उसमें बहुत नेदोश लोगों की जान गई आक्सिजन के अभाव में और अवेवस्ताओं के अभाव में और अभी भी जैसे अभी नया विरियंट आ गया है हम प्रसासन के अभी कोई पैसे दोके से मिल जाता है तो उसके लिए प्रशासन ने वहस्ता कहा कि उसांद में नहीं आ रहा है और उसहसाब से हमारी सरकार ने राजसरकार ने सारे प्रयास किया है, सारी व्यास्थाय मनाने के प्रयास किया है, जीला प्रसासन को इस बात के लिए अउगत कराया गया है, कि आज अपने हिसाब किताब का यहां व्यास्थाय मना है, तेकिन उसके बाउजित देखने में आ रहा है कि सहर में ना तो कोई मास् बड़े बड़े कारेक्रम हो रहे हैं, बड़ी बड़ी भीड़े जमा हो रही है। बड़े बड़े कारेक्रम हो रहे हैं, बड़े बड़े जमा हो रहे हैं। नजर नहीं आ रहा है लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के द्वारा जानकरी ली गई तो स्वास इभाग के द्वारा बताया गया है कि कोरुणा की तीसरी लहर के लिए बेपूरी तरह से तयार है और मरीच के आने पर पुना कोविट सेंटर महाविद्याल कन्या आरम कर दिया जाएगा जिससे एक प्राचिन मुहारा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है और हमें सासन के गाइडलाइन और क्रोना प्रोटोकाल की इस्ताब से चलना पड़ेगा जैसे उसमें कहा गया है कि सोचिल डिस्टेंसिंग है और हंडेड परसेंट वेक्सिनेशन होना चाहिए और मास्क का प्रेयोग होना चाहिए परलतौ समाझ में ऐसा महसूस नहीं हो रहा है अभी हम साधियों में भी देख रहे हैं, तो हज्जारों की संख्या में साधियों में भिल इखटी हो रही है, जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए, अगर इस प्रकार की स्थिती रही, तो इसके दूस्परणाम सभी को भोग अगर हम इससे सचेत रहें, बचे रहें, तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है और हम भी सुरचित रह सकते हैं, देश में उमी कराम का बहुत पकोफ है, साथ में कोरोना भी है, इसके बावजद की लोग यहां डलर से दिना मास्क लगाए गुन रहे हैं, लोगों को साधान मास्क लगाने के लिए लोगों गाईटना चिए बीमारी उन पर्टोल करना है तो मास्क लगाना ज्रूरी है, जैसे आप लेख रहे हैंगे लालबर राम की अधिकान लोग दैने मास्क की रहतें वराथे हैं? लगभग 90 परशंट लोग बिना मास्क के रहते हैं। लोगों को मास्क का बेनी पिटनी मालूम आज का मास्कों लोग डेगोरेशन के रूप में लगाते हैं। जब कि मास्क उनको इक वाला और अच्छा मास्क। ओमिक्रॉन एक नया वेरियंट आया है भी जो आज के डेट में 99 पेसेंट इंडिया में उसके हो चुके हैं। चुकि डेल्टा प्लस से कम खतरनाक हैं। इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और पेसेंट उकता गंबी रवस्था में नहीं जाता है। चुकि इसके साथ में सबसे बढ़ी समस्क्राइब है कि यह डेल्टा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्ष्य में इंफेक्शन फैलाने में। और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अपील करना चाहूंगा कि सबसे पहले तो आप मास्क लगाईए। उससे पहले आप वेक्सिन लगाईए और सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग कीजिए। ताकि अपन कोरोना से बचने का सबसे अच्छा उपाई यही है। इस बार तो विदायक निदी से जित्वी 40 मसीन आई थी और सुरक्षीत है। और साय तो सम्भावना है कि और आ सकती है। और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी किस तर पे जो चंदा करके मशीने लिए थे। वो भी हमारे पास वे वस्थित रखे हुए। तिसरी लहर को लेकर स्वास युभाग को सतर खोने के साथ ही तैयारी प्रारम कर देन देनी चाहिए। जिससे समय रहते तिसरी लहर को नियंत्रित किया जा सके। धूल खा रही ऑक्सिजन मसीन कबार में पड़े ऑक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लहर की भीसन तबाई को देखते भी। लालबरा में विधायक निदी से चालीस ऑक्सिजन मसीन एमम समासी विंगिदवारा, सत्रा ऑक्सिजन मसीन सहीत पचास बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में स्थित महाविद्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्था ही रूप से बनाया था। जिसमें कोरोना संक्रमीद मरीजों का उपचार किया गया, किन्तो धिरे-धिरे कोरोना बिमारी खत्म होने के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बंद कर दिया गया। इस राशन के मात्यम से 5 और प्राप्त हो चुके हैं, तोटल 45 और अब उपलब्त है, साथ ही 5 शे और ऑख्यों सिलेंडर हमें उपलब्त है, यह ती तीसरी लहरा आती है और ऑख्यों की और आशकता पड़ती है, तो जिना स्पताल वाला घाट में ऑक्सेजन प्लाइट के मात्यम से हमें ऑक्सेजन सिलेंडर की वैस्ता कराती है। इसके साथ ही पूर्व में समा से भी संस्ताओं के द्वार ऑक्सें तर दान किया गया था, वो सेकेंड लहर के पस्चात उन्हें वापस कर दिया थे। गुर्वार की रात को बाला घाट गोन्या रोल पर हुई स्टाखास्ते में बाइक सवार दो यूकों की हुई मौत। करिणा पूर्थाना के अंतरगत बारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहंग डाले रात को साल्टेगा से लोट रहते वापस अपने घर बारा अग्ज्यात वहां ने मारी टटक कर घटना सल पर हुई थी अंकित की मौत इलाज के दोरान कार्थिक न में मनाये गया पुलिस स्थापना दिवस जिला पुलिस बल्क के जवानों ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अला अधिकारी मदपुदेश के भीतर होने माले तिरिस तरी पंचा चुनाओ और नगरी निका चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश ओवी सी आरक्षन किया समाप्त ओवी सी आरक्षे स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर एंजटे ने दिया आदेश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अतिग्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राज्य शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिग्रहित लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाओं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततो पर कड़ी कारवाई की मांग एने शुदाई की पदादी कारियों ने जैटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच्शार एक सोपा ग्यापन कोविड-19 के प्रकवपूदर एक्टिफ ही आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाढ़ नमर 20 में स्थित मा अनपुना मंदीर का हो रहे है नव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालकों ने नगरपालिका के अधिकारों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मद्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्दों पर की गई चर्चा मद्यप्रदेश हासन के नवीन एवाँ नव करणिया उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले वासियों के लिए अच्छी ख़बर सामानेवन छेत्रों में वस 2018 की तुलना में दोगनी हुई बागों की संक्या उतर सामानेवन मंडल की 130 बीटों में मिले बागों की उपसीती की साथ छे बारशनी शेयर के भीतर बगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिसक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंचिया चुनाव निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसंबर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 कर्मशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताओनो प्रिस 33 पंचिया चुनाव के नाव निदेशन के पाच विदीन 280 प्रत्याश्यों ने भरा नामांकन फाउं कोरोना की तीसरी लहर के लिए प्रदेश इस्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधुरी तैयारी के बीच रहे है तीसरी लहर की तैयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी छेहरे पर नहीं लगा रहे है मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे डेट तीसरी लहर की दस तक से पहले वारस जुनी में ऑक्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गिया पाइप कलेक्टर डाक्टर ग्रिश कुबार भिस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार लालबर मुख्यले से बारा किलो मेटर दूर कंजाई बंचयाद गयते सक्ति पीट में तालिश वा शुगार्ट के आउसर पर हो रहा स्री मद्ध भागवद गीता का युजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाडो का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुँच रहा बैंगंगा नदी मैली हो रही है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोड सिंदु भवन के बाजू में आजाच चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्लाइंड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एल्यूमिनियम सेक्षन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आजाच चौक पालाखाट आओ चले वक्त की रफ्तार के साथ शहर का पतिष्ठिक पतिष्ठान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उपलब्द है देश विदेश में पुसिद्ध आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दकी से बनी अनेक ब्रांडेट कंप्रियों की दो पहिया गाडिया बैटरी से चलने वाली शांदार गाडिया जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुप्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चले वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्स की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नंबर दो और संपूर्ण मद्द प्रदेश में नंबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनेल स्विधा उपलब्द एक ही शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीदने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इछट के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है टू विलर यां थ्री विलर हमारा वद्देश से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहारा इवाल्ष बर्व फ्रेक्ट्री रोड नर्मदान नगर श्यू मंदिर चौर बालाखाट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसी एन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी हुई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थाइराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्ण और चक्कर आना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा होना, हा इसके बेड़े दातों को तार लगाना, पर्मानेंट फैस दात, मसोडो का इलाज, सुरोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिलिंग, मूँ के कम खुलने का इलाज, यहां ECG, पैथोलोजी, नेबुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भ असिद्ध प्रसिस्थान, Hometown Tiles, Design to Impress You Hometown Tiles में उपलब्द है सभी प्रकार की आकर्शक, Flow Tiles, Double Charge Tiles, GBT, PGVT, Nano, Matte Finish Tiles, Wall Tiles, Parking Tiles, Elevation Tiles, Kitchen Tiles, Steel Sink, Granite, Quads Sanitary Products, Commode, Designer Wash Basin और Bathwear Accessories की आकर्शक शंकला आकर्शक Null Fitting और Shower आदी की संपून रेंज तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर Hometown Tiles के साथ हमारा पता है Hometown Tiles वैयर रोट डॉक्टर गादी के सामने बाला घाड क्या आपको अपने केबल के भुतान करने में कोई परिशानी हो रही है तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप डाउनलोड करने के बाद अब अपना Customer ID डालें जो की आपकी रिसीप में लिखा होता है अब Default Password 1 डाल कर Login करें अपना Registered Mobile Number या Card Number डाल कर सिर्फ एक बार Account को Verify कीजिए अब Password Change करें Payment के लिए Add Balance to Wallet में जाएं और अपना Amount एंटर कर Pay Now पर क्लिक करें अब अपने मन चाहे Payment Method से Payment करें इतना ही नहीं चालू Package, Bill या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस App में मिलेगी तो अभी अपना Phone उठाए और Download कीजिए पदमेश Digital App और आनद लीजिए अपने मन पसंद Entertainment का अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 831-9969927-8878-006435 Internet is part of everything you do today, we know just how important it is for you Be up to watch your favorite shows or download movies, enjoy high-speed gaming, work from home, take up online courses, uninterrupted video calls or to power multiple device in a single home, Internet today is for everyone To get the best of all your digital needs, you need the best Internet experience Switch to Padmeish Broadband, Balaghat's largest fiber broadband network Padmeish Broadband delivers fiber technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed Upload heavy files as quickly as you download them Enjoy incredible Giga speeds of 1000 Mbps Cut the promise speeds consistently Use all smart devices together with virtually no dropping performance Today, Padmeish Broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district Welcome to the new era of digital experiences Padmeish Broadband, feel the speed Xilayay Yamag Mrs. Khaengi Jilayen Khi harkhober S Qué Kathiakji Qbar Sapsosbe Pheilella Aap Tak Pohучainé Ka Vada Qbar Sosyaie Yaa Yaa Akira Da Q levee özliğe Bisu मत्यपदेश के भीतर होने वाले 35 चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाय चुनाव के लिए सुप्रीम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते हुए महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर विया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्तान पर OBC आरक्षन के लिए स्रीट आरक्षित की गई थी उन इस्तानों पर सामने स्रीट की तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दावली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ दीजिए कि जिन इस्तानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तयारी कर रहे थे उन इस्तानों को सामने स्रीट घोसित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाओं में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचा चुनाओं को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोड़ा रहा है इसी कड़ी में सुप्रिम कोट में सुक्रुवार को हुई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाओं सम्विधान के हिसाब से हो रहे है तो उसे कंटिनू रखे अगर सम्विधान के खिलाप है तो चुनाओं रद्ध करे इसका निरने राज्य निर्वाचन आयोग को खुद करना है कोट के इस खादे इसके बाद पंच्या चुनाओं की प्रक्रिया पर रोक लग सकती है हलाकि अभी तक राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से इस मामले में कोई अभीमत नहीं आया है MP में पंच्या चुनाओ में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तन्खाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाओ सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243 C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रियन कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाओ रोकने पर ने नहीं लिया जाएगा मुख्य चिकिस्ता या एवम स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवम लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तथा रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिस्ता क्लिनियों को को सिल बंद कराएं गया है डॉक्टर विमल के वीशन के क्लिनिक में पाएं गया उपकरनों एवम आउश्योद्य को जप्त कर क्लिनिक को सिल बंद कर दिया गया है इसी प्रकार वारसुनी शेहर में सिविल लाइन के पीछे मज़ित के पास अनूप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रथम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच थेर के द्वारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसिलदार राजिंदर टेकाम के नेतरतों में गठी दल के सदसे जिला चिकिस साले के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर अरुन कुमार लाजेवार आकास्मीक निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दोरान अस्पताल में लगभक सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगभा रुख से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबी रिस्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लाजेवार के दवारा ततकाल एक सवाट एम्बूलेंस बुलाकर रोगी को सीविल अस्पताल वारा सुनी भिजबाए गया जहाँ पर डॉक्टर कमलेज जोड़े दवारा रोगी का परिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टी पेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाए, ब्लड सेम्पल कलेक्शन, ट्यूब आदी को जब्त करने करे इस निजी अस्पताल को सिल बंद कर दिया गया निजी अस्पताल में गांधी मेडिकल कॉलेज बुपाल से प्राप्त योग्यत संबंदी प्रमान पत्र पाय संधेज जयनक पाये गया जो की प्रतम द्रिश्ट का संध्यास्पत प्रतीत भी हो रहा है उप संचालक क्रसी एवम अधी सुचित प्राधिकारी राजिश खोबरागडे ने उर्वरक वितरन एवम विक्रे में नियमों का पालन नहीं करने के कारण में सस्थ नटराज एग्रो सेल्स एंड सर्वीस वरसवाड़ा का उर्वरक लाइसेंस निरस्थ कर दिया है इसके साथ ही उनके प्रतिश्थान में उर्वरक के बच्चत सकंद का विक्रे करने के लिए उन्हें 30 दिन का समय दिया गया है 30 दिनों की अउधी के बाद उनके द्वारा उर्वरक वेवसाई किया जाएगा तो उनके विरुद वैधानी कारवाई की जाएगी और इसके लिए वे स्वयम उत्तरदाई होंगे 9 नमबर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिय विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उर्वरक वित्रन नहीं करने पर मेसर्स नत्राज एग्रो सेल्स एंड सर्विस वरसपाड़ा के प्रोफराईटर नमीता अतुल हनवत को उप संचालक रश्ची खुबरा गड़े के दवारा नोटीस जारी कर शेश्ची करन प्रसतूत करने के लिए कहा गया था लेकिन प्रोप्रेटर नमीत आतुल हनुवत के द्वारा नोटिस का संतोज जर्णाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उर्वरा क्लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलंबित कर दिया गया था शहर के देवित आला पर किये अतिक्रमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजेटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आला प्रकरण में किसी भी तरह के अतिक्रमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरह का कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान एंजेटी ने इस बात को स्पेक्ट कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजिसासन और बालागाजिला प्रसासन के दोरा अग्रिम्त कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि NGT में दश की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्लेक क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगभा आठ एकड से अधिक बताए गया है पुलिस लाइन तालाब रगभा तीन एकड, महरा तालाब रगभा चार एकड, मोती तालाब रगभा लगभा बावन एकड, बुधोबी तालाब रगभा लगभा छे एकड, देवी तालाब रगभा लगभा सूला एकड, दरी तालाब रगभा लगभा साड़े चार एकड द देवी तालाव का वरतमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मदपदरी शासन और जिला प्रसासन को किस तरह से कोई कदम उठाया जाने है जिससे देवी तालाव के किनारे वसे व्यवसाई प्रतिष्ठान और अन्य लोगों के लिए रहात भरी खावर यही है कि फिलहा देवी तालाव के अतिकरवन पर एंजिटी ने गेंद राज्य शासन और जिला प्रसासन के पाले में डाल दे मदपते शासन उच्छे सिक्षावी भाग के दबारा शुकरवार पुन अगर के पीजी कॉलेज बैडबिंटन हॉल में संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रतिविता का आयज़न क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयज़ित की गए इस संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रतिविता में सीवनी, बैतुल, बालाहाट और छिनवाडा की टीमों ने भाग दिया आई जी ते संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रत्योगिता में बालाखाट और सीवनी की महिला एवं पूरिस बैडमिंटन टीम खरा प्रदेशन के चलते फाइनल में नहीं पहुं सकी जहां प्रत्योगिता के समापन पर चिनवाडा की महिला पूरिस बैडमिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैतुल की टीम उपवी जेदा घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुरिस्कारों का वितरन कर दोनों टीमों से राज्यसतरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाड़ियों का चैन किया गया शुकरवार को नारी ससत्ती करण के बैनर तले लामता छेत्र के ग्राम खुरसोडा की दर्जनों महिलाएं लामता थाना पहुंच कर थाना निरिक्षक को एक ग्यापन सोप है ग्रामिन महिलाओं ने ग्यापन के माध्यम से धाना निरिक्षा को आउगत कराया कि ग्राम कुरसोडा में एक महिने के अंतराल में छेड़शार के दो प्रकरन दर्ज हुए है एवं एक मार्क पिट का प्रकरन भी दर्ज हुआ है इसके बावजुद भी मुलजीमों पर कोई ठोस कारवाई नहीं की गई इसलिए हम समस्त महिलाओं ग्यापन सौपकर इन तीनों प्रकरण के आरोपियों पर सिग्रता पूर्वक कारवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए थाने पहुंची महिलाओं के चर्चा के दौरान पुलिस अदिकार्यों ने बताया कि पुलिस ने या सरकारी वकील को बता दो तो आपको लगता कि आपके वकील अपके नहीं तकते हो या फर सम्हारी तरफ से सरकारी वकीर लगा हुआ वो सारी प्रकिरिया में खड़ा रही रहा हुआ लालवरा मुखेले से लगभग 12 किलोमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंचयात कंजयी सित्मा गयात्री सक्तिपीट मंदिर के प्रांगन में गत 9 दिसम्बर से जारी स्रीमत भागवद गिता ग्यानिय यग्य ससंग संगोश्टी का 17 दिसम्बर को गयत्री सक्तिपीट के 41 वे वार्शी कुस्तो कारेकरम के साथ धार्मिक यग्य बातावरन में समापन किया गया इस वस्तर पर प्राता 11 बजे से शाम 6 बजे तक गयत्री सक्ति प्रिंट कंजई का 41 वार्शी कुस्तो मनाए गया इसके पश्चाद वीपीन संसकार संपन करवाए गये एमम वैदिक मंदोचारन के साथ ही पाच कुंडे गायत्री महायग्य का आईजन किया गया जिसका संचालन मात्र संस्ता शांतिकुझ हरिद्वार से प्रसिक्षेत मनी सिंग की टोली चिंदवाडा के दवारा किया गया जिसमें सेक्डो सध्धानू ने आहोती डाल कर धर्मलाब और जित किया जिसके बाद महारती की गई एवं विचार गुष्टी के बाद विधिपत पूजा नर्चन करश्वी मत भागवत गीता ग्यान यग्य का समापन क्या गया अकिल भारती बाग आकलन 2022 के फेस वन डेटा कलेक्शन कारे के तरती चरण में बालाखाट बन वरत के अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटों में दिनांग 15 से 17 दिसमद 2021 तिन दिनों तक बाग तेंदुआ एवं अन्य परभक्षियों के साक्ष ढूनने का अभ्यास संपन हुआ SDO प्रशान साक्रे ने बताए कि बाग आंकलन वे प्रतम चरण में तीन दिनों के डेटा कलेक्शन कारे के उपरांद पांच रेंजों के 116 बिटों में पंचार में बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष दर्ज हुए है वही 111 बीटों में तेंद्यों की उपसीती के साक्ष दर्ज के गए बाग आकलन के द्युती चरण में पहले ही उत्तर सामाने मंजल की दो रेंजों के 47 बीटों में 35 बीटों में बाग की उपसीती के साक्ष पहले ही प्राप्थ हो जुके है इस प्रकार उत्तर सामाने वनमंडल के 163 बीटों में 130 बीटों में बाग की उपसिती के साक्ष प्राप्त हुए है जो कि गत बाग आंकलन वस 2018 में प्राप्त 65 बीटों के तुलना में दूगनी है बालाखाट को टाइगर जिला एवं प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा बनाय रखने की द्रश्टी से बनन वरत्य बालाखाट अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के यहां आकड़े अत्यनत्य सराहनिये है बस स्टेंड की यातायत विवस्ता को दुरूस करने और बसों के इर्द गिर्द घुमने वाले आटों के जमावड़े को विवस्तित करने के लिए कुछ महापूर्व यातायत पुलिस के द्वारा बस स्टेंड गौठान के सामने जक्की जगह को आटो संचाल को को के लिए दी गई थी जहां आटो चालक पर आटो खड़ी कर सवारियों को ढोने का काम करते थी अब याताईत पुलिस के द्वारा श्टेंड के लिए दे गई उस जगह को खाली करने के आदेश नगरपाली का के द्वारा जारी किये गये जिसमें मुख्य नगरपाली का अधिकारी 37 मर्सेनिया ने स्वैंबस स्टेंड का निरेक्षन कर उक्त जगा से आटो स्टेंड हटाने की निदेश दिये जिससे आटो चालक काफी नाराज है उन्होंने आटो स्टेंड की उक्त जगों को खाली न कराये जाने की मांग को लेकर नगरपाली का में ग्यापन भी सोप है अजे इन्होंड रहा को खीजिए आखरकी जगह आयरे वे नहीं हो रहा है इसके लिए पहले जो था पचास साल पहले यह अपने बश्टेंड में चल गया पहले आबादी उतनी नहीं थी आज की रेट में आबादी इतनी बढ़ गई है कि यहाँ पर अखर का मंदिर नहीं चल सकता लेकि मंदिर के पीछे राजनीती चला जा रहा है अच्छा यह अच्छा निकल वाया उसमें तोटल नजूल सीट बता रहा है जबके मंदिर का जो पथर रखा था तो उन लोग ने प्रेसर देकर उस समय उन लोग ने अपने कलते जो उधर हैस्ट्रा इन लोग ने कलते धरमसाला वालों ने कलते दुकान निकाली गई तो उसमें इन अच्छा जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी कलेक्टेड में एक बैठाक हुई थी उसमें कहा गया था कि आप अपने अपने आटों पिटनेस कराईए और उसके बाद आपको आठों इस्टेंड खोल के देंगे अभी क्या हुआ इसमें आपने अपनी गाड़ी के पूरे ओके करा लिए अभी दोसार हमने आठों के कागज पूरे ओके करा लिए और मिटिंग में बोला गया था कि आपको इस्टेंड भी मुख्य नगरपाली का अधिकारी 37 मरसेनिया ने बताए कि आठों स्टेंड पर अपत्ति गोवारी समाच के द्वारा लगाई गई है जिनोंने उक्त जगह को घुठान की भूमी बताती भी गुठान की उक्त जगह को खाली कराने की मांकोले कर सियम हेल प्लाइन में शिकाय प्लाइगी अगर वो आपके पच्छ में आता है तो उसे साफ से पर अब लोग भी आइस मामले के जादा आपती नहीं करें अभी सर जैसे की आटो वहीं लग रहा है या क्योंकि ने सीम हिल्वान में भी सिकायर्गी ते जानकर या रही है तो अभी क्या आटो स्टेंड वहीं रहेगा अगर को वहान लगा वेशित अपने उनको इदायक दिये कि अभी दो दन नहां लगा है आप है ना वो दो दन में जत्तर के ने तैसलाग साप कि यहांसे आप जाच करवाले जाच आ जाती है तो फिर अगर आप पाये जाता है गया पर आप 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 आटो स्टेंड लगा पैंसन दिवस के उसर पर नगर के कमला नेरू हॉल में पैंसनरस अधिवेशन का आप जिले भर से आए पैंसनरस ने अपनी बेभीन मांगो को लेकर शाचा किये जिसमें उन्होंने अपनी साथ सुत्रे मांगो को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर का रहले में एक ग्यापन सोपा जिसमें उन्होंने उनकी समस्त मांगो को जल्द से जल्द पूरा की जाने की भी मांग की आयोजी तिस कारेक्रम के संदर में की गई शर्षा के दोरान वंद्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिलाद धेक्ष बीयल उपवनसी ने बताया कि सरकार के दबार अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके अलावा केंद्र के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहे है आज का कारक्रम जो है 17 डिसलिवर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला दिवेशन है इसमें हमारे दिले के समझ पेंस्टनर्स पतिनिद्यों के साथ यहां पस्तित होंगे और हम पेंस्टनरों के सम्मन में लंबित मांगों पर चर्चा करेंगे उसके पश्चाथ जैसा कि हमारी प्रंपरा है कलेक्टर महुदाय के माध्यम से मानने मुख्यमंत्री मानने वित्मंत्री मर्ट प्रदेश रासन को यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि 2006 का 27 मैने का एरियस 2008 का 32 मैने का एरियस और हमारे मत्य प्रदेश के पेंशनरों को मेटिकल स्वीधा चिकिस्ता भक्ता के रूप में प्रतेख महा के साथ 1000 रुपाय दिया जाए पेंशन के साथ मनाते हैं कि अरुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरिक गलप आप वालग हाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जलेवासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्सव व्यापार मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे पारिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्सव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कंपनियों के उत्पादों की विशाल श्रंखला ग्राहक वितरक और निर्माता के मत सीध संबंध व्यक्तित्व विखास के लिए प्रतिस परधाओं का आयोजन स्वादिष्ट व्यंजनों की विशाल श्रंखला बच्चों के लिए आकर्षक जूले और सांस्कतिक कारेकरम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक समय अप्राण 4 बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकरस्र स्कूल खेल बैदान सर्थित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मीत सिंध पसरिचा अध्यक रोटेरियन भरत कुट्टानी सच्यू रोटेरियन देविंग सिंग चंदेल मेला केर्में समस्त पतादिकारी और सदसेगाण रोटे कलब आप वालाखाड टाइगर वालाखाड अगर आप टेली जानते हैं तो आपके लिए ध सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब तो आईए और सीखिए टेली प्राइब टेली विट जीस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेल्कम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बेंगलों से मानता प्रात जिले की एक मात्र संस अधिए जाती है तो मिके नए साफ्टेवेर टेली ट्राइंग की ट्रेंग लाइट एकांटिंग और जिस्टीद की ट्रेनिंग एकांस ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसिद्ध संस्थांत अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महाविर फर्निचर के बाजू में ग फूट प्रोड़क्स पस्तोत करते हैं मश्रूम एडी सूप पाउडर अब एक नहीं आकरशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्ली की इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से लड़ने मदद करता है मश्रूम सूप पाउडर भूख बढ़ाए और खून की मात्रा बढ़ाता है आपके बाचन तंतर को मजबूत करता है दुबलेपन और कमजोरी को दूड करने में सहायता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अविश्य अपनाए और अपने और अपने परिवार का स्वास्त बढ़ाए मश्रूम एदी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर करें अकाल मरसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े यो फक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिले वर्सियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 जिन शनिवार कूँ ने साल की शुरुआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाठ मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोस्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्रमण करते हुए मा काली पाठ मंदिर पहुँचेगी शद्धादों से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्तिती दव्जिकरा कर पुन्यलाज अर्जित करे निवेदा महाकाल सेना बबबब सेना कालों के काल जै बाबा महाकाल पदमें सिटी केबल के समानी उबगताओं को सुचित क्या जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पदमें सिटी केबल के अइबसे करें या हमारे द्वारा दिए गए क्यू-आर कोρώण चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करें उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइक बुक्तान ना करें ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों की ओर शादी का प्रलोभन दे कर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुस्कंद कर उससे गर्भवती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिन सुनवाई करते हुए पास को एक बालाखाट के विशेश नायदी सान अंतिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाउनिवासी 26 वशी आरूपी युवक धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए दस साल का ससम्रकाराबास और पांच अजार रूपए के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है महीं अभियोक्ती को प्रतिकर रासी के रूप में 6 लाग रूपए राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्रतिकर रासी करीके नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाउं में 17 मई 2017 की सुबह दस बजे एक नाबालिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात कहिकर घर से निकली थी जो देर शाम तक मामा के घर नहीं पहुंची और ना ही वह स्वैम के घर बापस आई वही मामा के गाउं बहगाओं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नावालिक लड़की के वार्ड नंबर चार चोटा गुंदिया स्थीत एक किराय के कमड़े से दस्त्यावी की गई थी जहां फुस्तास में नावालिक लड़की ने राम बुडिया गाओं की धर्मिंद नेवारे नामक युवक से तीन वर्ष का प्रेम संबंध होने की बात कही साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिंद ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दुर्गा मंदिर में शादी की थी नावालिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और पांच अबलिक 6 पासको एक्ट का इजाफा कर प्रकरण को महानिदेशक नितीन अगरवाल शुक्रवार को अपने अलप प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालखाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउन हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाय रोड भरवेले इस्तीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलप प् कि अपके जवानों से मुलाकात कर नक्सलाइक शेत्रों में डूटी के दोरान विशेश सतरक्ता बरतने और बारीक शेत्रों का दौरा करने के हिदायत के साथ ही आवश्चक दीशा निर्देश भी दिये त्रेस्तरी पंचे चुनाओं की सबसे एहम कड़ी जिला सरकार के मुख्या जिला पंचे अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया को फिलहाल पंचे राज संच्रनाले भुपाल के द्वारा अनिश्चित काल के लिए टाल दी गई है आपको बता दे कि इसके पूरु जिला पंचे अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया 14 दिसम्बर 2021 को करवाई जानी थी जिसके तारिक बढ़ा कर 18 दिसम्बर 2021 कर दी गई थी लेकिन 17 दिसम्बर की देश श्याम को ही एक आदिश जारी किया गया जिसमें इस बात का उल्ले किया गया है कि अब अरहारे कारणों की वज़े से जिला पंचे अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है आगामिती थी तय होने पर सुचना दे दी जाएगी किस बात का उल्ले के आगया है कि क्यों न इस लापरवाई के लिए उनकी तीन वेतन वरती रोकी जाए इन करमचारी को साथ दिनों के भीतर अपना स्परश्टी करण प्रसूत करने के लिए कहा गया है अगर समय सिमा में संतोज जरनाग जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की जाएगी अग्यात वाहन की ठोकर से मोटर साइकल में सवार करनापूर के बारा निवासी किस वश्चे अंकित विशेन और पच्चिस वश्चे कार्तिक रहंग डाले की मौत हो गई अग्यात वाहन ने उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी अग्यात वाहन की ठोस इतनी जवर्दस थी कि अंकित की घटना स्तल पर ही मौत हो गई इस हाथ से में कार्तिक सर्म पर भी गंबिर चोट आई थी जिसे गंबिर आउस्ता में 108 MLS के माध्यम से उपशार के लिए जिला अस्पताल में भरती कराये गया जहां उसकी गंबिर हालत को देखते हुए जिकिस सकों ने प्रात्मी उपचार के बाद उसे रात में ही गुंदिया रेफर कर दिया गया था जिसकी रास्ते में ही मौत हो गई उदर मरतोकों की सुचना मिले पर हस्पताल चोटी ने धारा 176 के तहत मरग कायम कर पंचनामा सहीत अन्य आवश्य करवाई की वहीं दोनों मरतोकों के शव का पोश माडम करवा कर शव अंतिम संसकार के लिए उनके परिजनों के सुपूर्थ कर दिया गया है नगर के पुलिस लाइन में मनाय जाए रहे हैं पुलिस स्थाफना दिवस के उसर पर शुकरवार को डिया जी अनुराग शर्मा की प्रमग उपस्तिती में जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट कर उन्हें सलामी दी परेट कमांडर आर आई बाइकर के नेतरत में यातायत और महला पुलिस बल सहीद आठ प्लाटून दल पुलिस बैंड स्वान दल ने परेट की प्रस्तूति देकर डिया जी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अभिश्यक तिवारी को सलामी दी कारेकरम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकार्यों ने परेट में शामील प्लाटून दलों को आवश्यक दिसा निदेश दिये आज जी जी इस कारेकरम को लेकर की गई चर्चा के दोराण डियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बारसिक निरिक्षन के तहत पुर्व से निर्धारित कारेकरम के अनुसार वे जीला पुलिस कारे ले, पुलिस अधिक्षक कारे ले, SDOP कारे ले सहित विभी ने थानों का निरिक्षन कर महा संचालित गती वीदियों का जाय जा लेंगे वे इस बात का निरेक्षन करेंगे कि पुलिस की परंपरागत रूप से कारे प्रनाली के अनुरूप विभीन जगों में कारे हो रहा है या नहीं नियम के अनुसार कारे किये जा रहे है या नहीं और रिकार्डों का ठीक से संग्रहन किया जा रहा है या नहीं इस बात की जानकारी लेने की पूर्व उन्होंने पुलिस स्थापना दिवस के पहले दिन परेट का निरेक्षिन किया जिससे विविन थानों से आये जमान शामिल हुए आज किये गए निरेक्षिन में परेट का स्तर संतोज जनक रहा पुलिस लाइन में आईजीत परेट निरेक्षन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी, सुफरवाइजर, अफिसर, आईजी, डी आईजी, विपिन थानूस से पहुंचे थाना परभारी सहित, जिला पुलिस बल, महिला पुलिस बल, स्वान दल यातायत के जवान भी शामिल र महिला पुलिस बल, स्वान दल, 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 स्वा पर्टाप्ट कर दो कर दो कर दो यह वार्शीक निरिक्षन का एक कारक्रम होता है जो की पूरुद मिल्हारित होता है तो वरिष्ठ अधिकारी रहते हैं जिले के सुपरवाईजरी ओक्सस आईजी डी आईजी एडीजी साहब जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षन होता है तो इस वर्ष मेरा बालाघाट जिला पुलिस का निरिक्षन प्रस्तावित था इसी के अधिनाज परेड यहां पे ली गई इसमें जिला पुलिस कारेले पुलिस दिक्षक कारेले होता है निरिक्षन होता है पुलिस लाइन का निरिक्षन होता है थानों का निरिक्षन होता है एसडी ओपी ओफिस का निरिक्षन होता है वो यह देखने के लिए होता है कि जो पुलिस का जो परंपरागत रूप से जो कार पनाली है उस पे उफकार किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है नेमानुसार कार हो रहा है कि नहीं हो रहा है रेकॉर्ट चिक से संधारित हो रह कोरोना की दूसरी लहर समाथ होने के बाद अब एक बार फिर से प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिससे देखते हुए शासन प्रसासन के दबारा समय समय पर गाइडलाइन्स भी जारी की जारे इन आकड़ों में लगातार हो रहे व्रद्धी को देखते भी शुक्रवार को पीजी कॉलेज एनेस व्याई की पतादी कारियों ने अन्य चात्रों के साथ पीजी कॉलेज प्रभंदन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्यालाइ में आगामी समय में आज ज इसलिए आज बालाघाट एनेस वाई के द्वारा चात्र चात्राओं के स्वास्त और उनके हितों को ध्यान में रखते हुए माविद्याले के प्रचारे को ग्यापन साफ्टर उनसे हैं मांग की गई है कि ओफलाइन एक्जाम ना कराकर ओनलाइन एक्जाम कराये जाए जिससे की छात्र चात्रों का जीवन शुरक्षित रहे और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्वाशा और ऐसी कोरोना जैसी गं आजनीती का पारा उपर शड़ता जा रहा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई तो चौत्य और पाच्वे दिन तो जैसे सुबह से लेकर श्याम तक प्रत्याश्यों में नाम निदेश्यन फॉर्म जम खैलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 672, 152, जनपत पंचात के सदस एवं 19 जिलापंचास सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबंधी छेत्रों के रिटर्निंग आफिसर के द्वारा निर्वाचन के अधिसूच ना जारी कर दी गई है इसी कड़ी में नाम निदेशन पत्र जमा करने के 5 दिन 17 दिसम्बर को 5 के लिए विकासखन बाईयर से 19, परसवाड़ा से 28, वारसवाणी से 32, खैलांजी से 49, लांजी से 12, किरनापूर से 29, एवं विकासखन कटंगी से 29, प्रत्याश्यों नाम निदेशन पत्र जमा किया ह इस प्रकार सरपंच पत्र के लिए विकासखन बाईयर से 29, वारसवाणी से 29, खैलांजी से 19, लांजी से 10, किरनापूर से 20, एवं विकासखन कटंगी से 5 प्रत्याश्यों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है जन्पर पंचाय सदसे के लिए विकासखन बैयर से 6, खैलांजी से 2, किर्णापूर से 4, एवब कटंगी से 2 प्रत्याशियों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है जन्पर सदसे के लिए 5 प्रत्याशियों के दबारा नाम निदेशन पत्र प्रसुत किया गया है नाम निदेशन पत्र जमा करने की अंतिम्तिती 20 दिसंबर 2021 रखी गई है देर श्याम को राजय निर्वाचन आयक के दवारा एक और आदिश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामने दिनों की तरह नाम देशन फाम जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी यहां रुकते एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होते हैं 99.5 मेचिंग के साथ मेचिंग के दुनिया में जल्यकाद जाना पैचाना राम वर्दमान साधी भंडार जी हाँ, वर्दमान साडी फंडार में है, मन मोह के दुपटे, दुले का सूट, दुलहन के लाचे, बनारसी सिल्क साडियां, दुलहन चुन्मी, साफा कपड़ा, बांधनी साडियां, रेमंड, सिया राम और तुल्सी जैसे ब्रांडेट कंप्यों के बेंट, शर्ट के कपड सोफा कवर, सेट, कंपाटर, एसी कंबल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा, मेचिंग की विशाल शर्खला में, फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पॉपलिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दो दरी, चटाई, और कारपेट की विशाल रेंज, तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी घंडार, आडवानी, कंपलेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट भालागाट, प्रोप्राइटर, विमल उमार बोत्रा शांदार कपड़ पहनने के शौकिने के लिए श्री शिबदार्त कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंपनियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे बुर्धिन की साडिया, दुले का सूत, शेरवानी डिजाइनर साडिया, आप जैसी कंपनियों के पेंडी, शिंक, कॉटन और फैंची साडिया, अधित, गिड्ला, सियराम, रेमंड, वेमल जैसे ब्रांडेट कंपनियों के पैंट, शर्ट, टी-शर्ट, कॉटन पैंट और फैंची शर्ट भी शांदार श्रंखला इसके अला हुआ, नाव और साथ ही संसी कुर्टिया, प्लाजो कट, शरारा, घरारा, सल्वार शूट का शांदार कलेक्शन, यानी शांदार कपड़ मिलने का एक मात्र विस्वसमी है, उस्थान, तो चले आईए, श्री शिदार के कलेक्शन, राजगाट चौप, बिबी चौप वाली बली, बाला काट ब्रांडेट कंपनियों के कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए, शहर का पुसित, जगमगाता नाम, अभी नंदन फशन, जहां है, मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर, और स्ट्राइप जैसे मशूर, ब्रांडेट कंपनियों के एक से पढ़कर एक, आकरशक और अदभु जीन्स, शर्ट, टी-शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला, साथी दुले का सूट, शिरवानी और गोर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्रंखला, आकरशक अंडर कार्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खुब सूरत जैकट, जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम, अभिनंदन फैशन, अहिंसा द्वार के पास, काली पुती चौप, भाला घाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभिनंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवम इस्थिट्यूट, प्लेटपार्म फार, यूथ, बैंक, एससी, रेलवे, आरक्षक, वनरक्षक, आईटियाई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर पाँच वर्सों से, सरवाजिक सिलेक्शन का रेकॉर्ड, इसके अलावा, सेपरेट स्पेसल बैक, पर आईबी, पीएस, पीओ, क्लर्क, आरारबी, आरबी, एसबी आई, सो, एंड स्टेनो ग्राफर, मैट्स और रिजिनिंग के स्पेसल बैक, दस वर्सों के अनुभवी, रागवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फॉर यूर ब्राइट फ्यूशर, आर्टिक रूज से कमजूर विज्यार्टियों के लिए, फ्री वोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां, गेटार प्रिशिक्षन की भी सुईदाओ का लब्द है, ज आर्टिक हाउस रोड वालक रखें, ब्रेके बाद एक बाद इससे आपका स्वागत है, परते खबरों की ओरूर। इस संदर में मा अन्नपूर्णा मंदिर स्ट्रस्ट के बतादी कार्यों के दबारा, अन्नपूर्णा मंदिर प्रांगन में पत्रकार वारता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया, कि यहां पुर्व से जो मा अन्नपूर्णा मंदिर था, मा 110 वर्ष का हो गया था, जरज ज्यादा प्रचाजित करेंगे जिले भर में, महराष्ट में, गूंदिया में, नाकपुर में जहां था, हम लोग सब प्रचाजित करेंगे, और इतिक सरी लोगों के यहां मंतित कर, लोगों को इस पूरने लाब में सामिल करेंगे, हमारा उद्देश मंदिर जब जरजर हो ग कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे तो उस सब को हमने लोगों से प्रकांड विद्वानों से सला करके पुजा पाठ कराकर माता जी को एक उनके कक्ष में विस्थापित कुछ दिन को विस्थापित किया दस जुन 2019 को विदिवत भूमि पुजन कर हम इसको मंदिर के मामले में एक आज आता है कि यहा का अंड जो माता जी को अगहन के मही नवें वाद जेवन भर आपको धन्य धान की कमी नहीं होगों बहुती सिद्धा पीठ ए इसचा जी कई चमत्कार देखने मिलते हैं जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिर्शी कारेक्रम होने वाला है ये एक बहुत भवे प्राण प्रतिष्ठा का कारेक्रम होगा मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूं कि जब भी समय मिले कम से कम एक बार आके इस मंदीर में जब प्रतिष्ठा के कारेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनंद की अनुगूति हो हुए शहर का गंदा पानी गंगा नगर और जाकपुर घाट के रास्ते ही बनगा नदी में नहीं जाता है बलकि शहर के अन्य छेत्रों के जरी भी दूशित पानी बनगा न बन गंगा नदी में जाता है शहर का गंदा एवं दूशित पानी बन गंगा नदी में कुछ मैनों से नहीं बलकि पिछले कई वर्सों से लगातार जा रहा है लेकिन इस वर अभी तक किसी के द्वारा ध्यान नहीं दिया गया गया गंदे पानी के अकारण सभी लोगों को परिशानी है और सभी के द्वारा कुछ बेहतर विवस्ता बना जाने के लिए कर बात भी कई जा रही है हमने यह जाने का प्रियास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है महा किस छेत्र से आ रहा है इसकी परताल करने पर पाया गया कि महा पान बनाए गया है जिसके नीचे से उचाई अदिक होने की कारण उस पुल से पानी सहह तरीके से आगे नहीं जा पाता, जिसacă कारण बहुत गलात बन गया है कि उचाई नीचे से ज App कर दी это कर Сам और दूसरा यहां का पानी रुखनी वाज़ा है, खिसानों की पूरी जमीन सामने की पूरी दूब रही है, अभी तो फुला मौसम होके फिर भी दूबा हुआ है, बारिश में और ज्यादा रुख जाता है, पुरा ऊपर तक यह ठेकरा भूजाता है, तो इसे कही परेशानी ह संदर्फ के ड़ी थे जिसनफर पानी है, तो जसफर बैच में नदी में जा जएना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, तो जतक हो ना चाहिए, इसके लिए प् tariffsानन को प्रेकरा बनाना चाहिएए, बोल्साद में ख़ते, बहुशे के बैचन ओग मझा एक प्र बैचमी क्या पानी क्या पास होने को होना ने कुछ तो ऐसा कोई काम हो कि पानी पास हो जा सुद्य करके है तहरे हो अब यह बहुत बजबू करता है यह थेतों में चलता पानी पूरा शहर का वानी आप है थेपना करतेा आदवानी काम से तरफ से पुरा यह क्या देढ़ों से पूरा अब हरता पूरा है हाँ यह हनमान चोकक गविधरी आता है यह पानी आगे कहा जाता है यह पुरा आफिव दर तर जाता है यह पुरा जम हो जाता है पुरा दोसित पानी यह दोसित पानी यह दोसित पानी यह नदी में अगर नदी में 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 इसका पानी का कोई उपयोग में लेता है कि यह खेटी बादे लिए इसके सम्मद में चर्शा करने पर वाड नमबर 30 के निम वरतमान पारशद राजस निलारी ने बताए कि यह बाद सही है कि नगर के पांस से छे वाड़ों का गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोसमी बंदर जिरिया होते हुए बैंगांगा नदी में जाता है सरकार की भी योजना है कि शहर का गंदा पानी नदी में न जाए सरकार ने इसके लिए कुछ करना चाहिए वाटर ट्रिट्मेंट प्लांट लगा कर गंदे पानी को नदी में जाने से रोकने चाहिए गंदा पानी जादा दिनों तक जमारेने से विमारी फैनने का भी डर बना रहता है बेज़ा उस नाले का पानी की षेमा में बुवीजी ननता हाथ् doctrine लेकिन से एक्यों सहचे वड़ा में में गौर्ओकाट निर्मानों चीमान लिए छोटा कुली आ होगी छुदा का आप वहां पर जमा हो जाती है, उस जमा होने के कारण पानी आगे नहीं निकल पाता है, एक तो पाइंड याला हो गया, और दूसरा पाइंड यह है कि जो नहर बनी हुई है, कोश्मी छेती की शेमा में, नहर के पास भी दो मोंगे डाले गए हैं, वहां पर तक पुल नहीं बना या नहर के पास जो फुलिया बना है, वह लिकल जाए तो पानी सर्ड से लिकल जाएगा, पुरा दोसित पानी है, कितने वार्ड उपाता है, पानी तो आप ले लो, गुजी चोक का पानी, वार्ड नमबर अठर का पानी ले लो, वार्ड नमबर 27 ले लो, वार्ड नमर 28 ले अब इसके लिए सरकारी कर सकती जो करना है COVID-19 का नया variant Omicron देश दुनिया सहीद मद्यप्रदेश में भी प्रवेश कर चुका है और बीते कुछ दिनों से लगातार इसके मरिज भी सामने आते रहे जिसके कारण लोगों में एक दहशत कमाहुल बना हुआ है जिसको देखती हुए प्रदेश शरकार के द्वारा वेवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परन्तु बारसुनी में कुछ अलगी हालात वेवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे है जहां पर कई प्रकार की चीजे देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भया बहा इस्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधायक के द्वारा बारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया गया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के द्वारा गद दिनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कर रही कंपनी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनियर्स के द्वारा आया ऑक्सिजन प्लांट को तयार किया गया परन्तु शालू होते ही जो पाइपलाइन विछाई गई थी उसका लीकेज टेस्टिंग में समझ आया जिससे कारे की गुनवत्ता पर प्रश्चन चिजन लग रहा है कि सिविल अस्पताल में देखने में आ रहा है कि मरीजों को ओमिक्रॉन वेरियंट को लेकर एक अलग ही दहस्यत का वातारन बना हुआ है इसका असर यहां भी है कि ओपीडी सईथ भरती वाड़ों में भी सन्नाटा पसरा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे हैं ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रदेश के प्रवेश्च पर प्रदेश शरकार के दबारा गंबीरता दिखाते हुए पूरे प्रदेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर प्रदेशे पर वे क्या कहते हैं चली जानते हैं जैसा कि मालूम है कि और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर क्यों व्यापक तयारी है जिस प्रकार से होनी चाहिए उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे कि कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वारा उसने में पहले तो अभी किस अवस्था में पढ़ा है निर्जी वस्था में पढ़ा है दूसरा आक्सिजन प्लांट चालू है और इलेवन के वी का सप्लाई जो होना चाहिए उसमें भी घती नजर नहीं आती है यह तो ही हमाई तशिर चिकिस साल है कि इस्थिती लेकिन ग्रामी इस्थर जो स्वास्ती केंदर बने हुए है मिनी पीएस्थी है और पीएस्थी है जो लोगर माली है खैलांजी ए राम पाई लिए इनकी इस्तिती बहुत अच्छी नहीं नजर आती क्योंकि कि स्वास्तों सुविधाम को लेकर के नगर में जो यवस्ता है वह अभी इसको संतो जिनक तो नहीं कहा जा सकता है जिससे पिछले बार भी हमने कोरोना काल में देखा तो उसमें बहुत नेदोश्ट लोगों की जान गई आक्सिजन के अभाव में और अवयवस्ता के अभाव का उसके भी बहुत बुरे हाल है व्यवस्ता नहीं गई अभी आज की स्थिती में कोई पेशेंट दोके से दी मिल जाता है तो उसके लिए प्रशासन ने वहास्ता कहा कि उतस्वन में नहीं आ रहा है पुरू नहीं वेरिंटाया ने इसको लेके तो जो दैसत पहली हुई है और नहीं वेरिंटाया है नया जो आया हुआ है वो इतना खतरना साभीत होने वाला है और उस हिसाब से हमारी सरकार ने राज्य सरकार ने सारे प्रयास किये हैं सारी व्यास्ताय मनाने के प्रयास किये हैं जीला प्रशासन को इस बात के लिए अवगत कराए गया है कि आज अ जराथ की तरब भाट शार्रा बेने जाए बांड शार गिया था था। इसको भी हमने पूरी तरह कर दियार करेंगे ड्यावर की व्यावस्ता भी हमारे दारा कर दी रही है। 24 गंटे वो यहां वारस्वी शेहर के लोगों के लिए उपलब्द रहेगी। इस तरह सासर प्रसासन से हमें चाहते हैं कि लोगों में आवर्डेस नहीं है। इनको जागरत करने के लिए मास्क भियान चलाना चाहिए। सारी लोग मास्क लगा के रहें और सोचल दिस्टेंसिंग का पालन करें। इसका प्रभाव किसी भी समय उनकी जान पर आ सकती है। जबकि यह दूसरी लहर की अपेक्षा कम से कम 10 गुना अधिक और खतरनाक सा भीत हो सकती है। लालबरा समदाइक स्वास केंद्र में कोरुना की तीसरी लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के दबारा जानकरी ली गई। तो स्वास विभाक के दबारा बताया गया है कि कोरुना की तीसरी लहर के लिए बेपूरी तरह से तयार है। और मरीज के आने पर पुना कोविट सेंटर महाविद्याल कन्या छात्रावास में प्राराम कर दिया जाएगा। जिससे एक प्राचिल मुहारा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है। संख्या में साधियों में भिल्ड इखटी हो रही है। जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए। अगर इस प्रकार की स्थिती रही तो इसके दूस्परणाम सभी को भोगना पड़ सकता है। और अगर हम इससे सचेत रहे बचे रहे तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है। अगर हम भी सुरच्चित रहे सकता है। अगर हम इसमें करान का बहुत पकोप है। साथ में कोरोना भी है। इसके बावज़त भी लोग यहां दलर से बिना मास्क लगाए गुन रहे हैं। लोगों को सावधानी बरतना चाहिए। और उसके साथ भी आहां के स्वशासन को को जागरिस करना चाहिए। मास्क लगाने के लिए। लोगों गाइडेंस देना चाहिए। मास्क को बिमार्यू कर्टोल करना है तो मास्क लगाना जरूरी है। जैसे आप लेख रहे होंगे लालबर्रब में कि अधिकान लोग क्या बिना मास्की रहते हैं क्या मास्क लगाते हैं। और अच्छा माइड़ ओमिक्रान एक नया वेरियंट आया है भी जो आजके डेट में 99 पेसेंट इंडिया में उसके हो चुके हैं। चुकि डेल्टा प्लस से कम खतरना है इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और पेसेंट उकता गंबी रवस्था में नहीं जाता है। चुकि इसके साथ में सबसे बढ़ी समस्था यह है कि यह डेल्टा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्षा में इंफेक्शन फैलाने में और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अपील करना चाहूंगा कि सबसे पहले तो आप मास्क लगाईए उससे पहले आप वैक्सिन लग दूसरी लहर को लेकर स्वास युभाग को सतर खोने के साथ यह तैयारी प्रारम कर दें देनिक चाहिए जिस से समय रहते तिसरी लहर को नियंत्रित किया जा सके धूल खा रही ऑक्सिजन मसीन कबार में पड़े ऑक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लहर की भीसन तबाही को देखते भी लालबरा में विधायक निदी से 46 ऑक्सिजन मसीन एमम समा सीविंगे दबारा 17 ऑक्सिजन मसीन सहीत 50 बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में स्तित महाविद्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्थाई रूप से बनाया गया था जिसमें कोरोना संक्रमिद मरीजों का उप्चार किया गया किन्तों धिरे-धिरे कोरोना बिमारी खत्म होने के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बंद कर दिया गया कोरोना की दीसे लहर को देखते हुग ये स्वास्य बाख हमारे तरफ से कोविड सेंटर चात्रावास बीजी कोलेज में कोविड के मिवश्ता की जाएगी एवं इसके साथ में oxygen एवं बैड की पूर्था तीस बैड़ेट oxygen बैड की व्यवस्ता उपलब्थ है बैड एवं 40 oxygen कंसेंट्रेटर विधायक निदी की दौरा हमें प्राप्ट हुए थे अभी शांशन के महात्यम से पांच और प्राप्ट हो चुकिए है तोटल 45 ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर अभी उपलब्थ है साथ ही पांच शे ऑक्सिजन स्लेंडर हमें उपलब्थ है यह तीसरे लहरा आती है और oxygen की और आशकता पड़ती है तो चीना स्पताल वाला घाट में oxygen डाट के मात्यां से हमें oxygen कि इसके साथ ही पूर में समा से भी संस्थाव के द्वार ऑफिन कंसेंट्रेटर दान किया गया था वह सेकंड लहर के पस्चाथ उन्हें वाफिस कर दिया तो अभी तैयारी हो लेकर अभी कुछ नहां पर तो फिलाल लोजब्रेटर पे बस इतना ही आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं पदमेश्वन पूस्तिवाद नमस्कार गुरुबार की रात को बालाखाट गोंदिया रोल पर हुई स्टलक खास्ते में बाइक सवार दो यूकों की हुई मौत करिणा पूर्थाना के अंतरगत बारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहां डाले रात को साल्टेगा से लोग रहते वापस अपने घर वारा अग्यात वहां ने मारी टक कर घटना सल पर हुई थी अंकित की मौत इलाज के दोरान कार्थिक ने गोंदिया में तोड़ा दम 17 दिसमर को पुलिस लाइन में मनाये गया पुलिस स्थापना दिवास जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अला अधिकारी मदपुदेश के भीतर होने माले तिरिस तरी पंचा चुनाओ और नगरी निका चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश OBC आरक्षन किया समाप्त OBC आरक्षन स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर NJT ने दिया देश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अतिक्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राजिशासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक्रहित लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाउं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततों पर कड़ी कारवाई की माँ अने शुदाई की पदादी कारियों ने जटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच्षार एक सोपा ग्यापन कोबिट-19 के प्रकवपू देखती भी आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाद नमर 20 में स्तित मा अनपुना मंदीर का हो रहन नव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालकों ने नगरपालिका के अधिकारों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मध्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्दों पर की गई चर्चा मध्यप्रदेश हासन के नवीन एवाँ नव करनी उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीपस्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले वासियों के लिए अच्छी ख़बर सामानेवन छेत्रों में वस 2018 की तुलना में दोगनी हुई बागों की संक्या उतर सामानेवन मंडल की 133 बीटों में मिले बागों की उपस्रीती की साक्षे बारशनी शैर के भीतर बगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिसक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 1335 चुनाओं निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसंबर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 कर्मशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताव नोटिस 1335 चुनाओं के नाव निदेशन के पाच विदीन 280 प्रत्याशों ने भरा नामांकन फॉम कोरोना के तीसरी लहर के लिए प्रदेश इस्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधूरी तयारी के बीच चल रहे है तीसरी लहर की तयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी चेहरे पर नहीं लगा रहे है मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे डेट तीसरी लहर की दस तक से पहले बारा सुनी में अख्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल्ट प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गया पाईप कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुबार विस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार वैलवर मुखेले से बारा किलोमेटर दूर कंजाई बंचयाद गयते सक्ति पीट में एक्तालिश वश्चगाट के आउसर पर हो रहा स्रीमध भागवद गीता का युजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाडो का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुंच रहा बैंगंगा नदी मैली हो रही है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सर्किट हाउस रोट सिंदु भवन के बाजू में आजाट चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्लाइड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एल्यूमिनियम सेक्षन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आजा चौक पालाखाट आव चले वक्त की रफ्तार के साथ शहर का पतिष्ठित पतिष्ठान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उखलब्द है देश विदेश में पुसिद आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दती से पनी अनेक ब्रांडेट कंपियों की दो पहिया गाडिया बैटरी से चलने वाली शांदार गाडिया जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुप्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चले वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्स की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नंबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नंबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनेंस सुविधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इच्छत के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यहों थ्री विलर हमारा वद्द्ध से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहारा इवाल बर्व प्रेक्ट्री रोड नर्मदा नगर शिव मंदिर चौर बालाखाट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केयर इंदोर और दिली सेव प्रसिक्षित फिजिसी एन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी हुई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्ण और चक्कर आना, छाती में बार-बार दर्ध हुना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा हुना हात पैर और जोडों में दर्ध व जलन होना, विमारियों का सफलत मिलार, मूख एवं दंद रोग विश्चक के, डॉक्टर निली मां वेद प्रकास लिलनारे, बीना दर्ध के दात निकालना, दात और मसूड के दर्ध का उपचार, तेड़े बेडे दातों को तार लगाना पर्मानेंट फैस दात, मसूडों का इलाज, रोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिले, मूख के कम खुलने का इलाज, यहां ECG, पैथोलोजी, नेवुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलप्त है, तो अहर का प्रसिद्ध प्रसिष्ठान, Hometown Tiles, Design to Impress You Hometown Tiles में उपलप्त है, सभी प्रकार की आकर्शक, Flow Tiles, Double Charge Tiles, GBT, PGVT, Nano, Matte Finish Tiles, Wall Tiles, Parking Tiles, Elevation Tiles, Kitchen Tiles, Steel Sink, Granite, Quartz Sanitary Products, Commode, Designer Wash Basin और Bathwear Accessories की आकर्शक शंकला, आकर्शक नल्फिटिंग और शावरादी की संपून रेंज तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर, Hometown Tiles के साथ हमारा पता है, Hometown Tiles बैयर रोट डॉक्टर गादी के सामने बाला घाड क्या आपको अपने केबल के भुतान करने में कोई परिशानी हो रही है? तो आज ही Play Store में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश Digital App डाउनलोड करने के बाद अब अपना Customer ID डालें जो कि आपकी Receipt में लिखा होता है अब Default Password 1 डाल कर लॉग इन करें अपना Registered Mobile Number या Card Number डाल कर सिर्फ एक बार Account को Verify कीजिए अब Password Change करें Payment के लिए Add Balance to Wallet में जाएं और अपना Amount एंटर कर Pay Now पर क्लिक करें अब अपने मन चाहे Payment मेथड से Payment करें इतना ही नहीं चालू Package, Bill या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी तो अभी अपना Phone उठाए और Download कीजिए पदमेश Digital App और आनद लीजिए अपने मन पसंद एंटर्टेनमेंट का अधिक जानकारी के लिए समपर्क करें 831 999 69927 8878 006435 Internet is part of everything you do today. We know just how important it is for you. Be up to watch your favorite shows or download movies, enjoy high speed gaming, work from home, take up online courses, uninterrupted video calls or to power multiple device in a single home. Internet today is for everyone. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience. Switch to Padmeish Broadband, Balaghat's largest fiber broadband network. Padmeish Broadband delivers fiber technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed. Upload heavy files as quickly as you download them, enjoy incredible giga speeds of 1000 mbps, cut the promise speeds consistently, use all smart devices together with virtually no dropping performance. Today, Padmeish Broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district. Welcome to the new era of digital experiences. Padmeish Broadband, feel the speed. Padmeish Broadband, feel the speed. Padmeish Broadband, feel the speed. बस यही एक इरादा लालबरा मुख्यालेश से करिब देड़ किलोमेटर दूर राजमार सिवनी पर इस्तित पाउर हाउस के समीप औलिया कनार मार पर इस्तित नहर में डुमने से 17-18 दिसंबर की दर्यवियानी रात में ग्राम पंचायत अुलया कनार निवासी 42 वहषे 37,000 की मौत हो गई यह समीप पलिस में ने मामले की जान शुरू कर दीए प्राप्त जानकार के नुसार। अुलया कनार निवासी 42 वहषे 37,000 बेल 17 दिसंबर को दोपर करीब 3 बजे घर से लाल बरा जा रहा हों करकर घर से निकला था किन्तो रात करीब 10 बजे तक मौँ वापस नहीं आया तो परीजनों ने आसपास उसकी पता साजी की किन्तो कुछ भी पता नहीं चल पाया जिसके बाद परिवार के सदर से शोग है 18 दिसंबर के सुबह जब ग्रामिन जन सुबह घुमने निकले तो उन्हें टेकाड़ी जला से की नहर माइनर जो ओल्लिया कनार होते भे पांधरवानी रामजी टोला के और आगे जाती है और पावर-अउस सिवनी मार्ग के समीब से गुजरी औरलिया कनार मार्ग नहर के पानी में डूबा हुआ एक व्यक्ति दिखाए दिया जिसके पास जाकर दिखा गया जिसके सिनाक्त औरलिया कनार निवासी की सतیस पेल के नाम से पहंचान हूँ जिसकी जानकारी उनके परीजन वो पुलिस को दे दी गई जिसके करांग जो पानी में गिरने से उनको सायद पानी वानी अगर शरीर में चले गया होगा तो अचानक बद्दी होगी यूदी असा मुझे लग रहा है तो इस हिसाब से मैंने देखा की वे मुझे हो चुके है तो फिर नहां के पाने में जाने के बाद में हम लोगों ने हमारे ग्राम के ग्राम से रहा है कि वो नहां के पाने में दूबने सी मत कुई है और अपने पाना रहानी तब लिए कि किसी डेट्वी क्या नाम लिखते हो 27 बैस क्या उमर हो लगव 40 वार से अभी विरसा थाना छेतर के अंतरगत आने बाने ग्राम दमो कालोनी में 22 वश्य नव विभाहिता लीना धूरवे ने पती के द्वारा दी जारी दहज पतारना के चलते अपनी 10 माह की दुद मुही बेटी को छोड़ कर फासी लगा कर आत्मत्या की थी विरसा पुलिस ने दहज हत्या के इस मामले में लीना धूरवे के पती लखन धूरवे 24 वश्य को गिरपतार कर लिया है जिसे न्याई का विरक्षा मुझीला जेल भिजवा दिया गया है प्राप्त जानकारी के नुसार लीना का माईका ग्राम रेल वही परशाई का है जिसका विवा दो साल पहले लखन धूरवे ग्राम दमो कालोनी निवासे के साथ सामाजी करीती रिवास से हुआ था शादी के बाद से ही लीना अपने सस्राल में रह रही थी जिसकी एक दस महा की दोध मुह बेटी खुशी है बताये गया कि लखन धुरवे शादी के बाद से ही अपनी पतनी लीना को दहच की मांग को लेकर शारिरिक वंमानसिक रुप से पतारित करते हुए उसके साथ कुरुता पुरुख व्यभार करते आ रहा था 12 वर 13 दिसंबर की दर्मियानी रात में लीना ने पती लखन धुरवे के दवारा दी जा रही देज बतारना से परिशान होकर उससे अपनी दूद मुही बच्ची को घर में सोता हुया छोड़कर घर के पीछे खलियान के पास इस्तित करन के पेड में फासी लगा कर उसने आ अपराद दश किया और इस अपराद में लखन धुरवे के गिरपतार करके बईहर के अदालत में पेश कर दिया गया जहां से उसे न्याई का विरक्षा में जीला जील बिजवा दिया गया है मत्यपदेश के भीतर होने वाले 35 चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाय चुनाव के लिए सुप्रीम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते भी महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्थान पर OBC आरक्षन के लिए स्ट आरक्षित की गई थी उन इस्थानों पर सामने स्ट की तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दाव अली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ लीजिए कि जिन इस्थानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तयारी कर रहे थे उन इस्थानों को सामने स्ट घोसित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाओं में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचा चुनाओं को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोडा रहा है इसी कड़ी में सुप्रिम कोट में सुक्रुवार को होई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाओं समीधान के हिसाब से हो रहे है तो उसे कंटिनू रखे अगर समीधान के खिलाप है तो चुनाओं रध करे इसका निरनने राज़ निर्वाचन आयो को खुद करना है कोट के इस खादेश के बाद पंच्या चुनाओं की प्रक्रिया पर रोग लग सकती है हालाकि अभी तक राज़ निर्वाचन आयो की ओर से इस मामले में कोई अभीमत नहीं आया है MP में पंच्या चुनाव में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तंखाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाव सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243 C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रियन कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाव रोकने पर निन लिया जाएगा मुक्य चिकिसा या एवम स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवम लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तथा रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिसा क्लिनियों को को सिल बंद कराए है इस विद्धिवत पंजियन एवम लाइसेंस नहीं पाया गया डिसपर डॉक्टर विमल के वीशन के क्लिनिक में पाए गए उपकरनों एवं आउश्योद्य को जप्त कर क्लिनिक को सील बंद कर दिया गया है इसी प्रकार वारशनी शहर में सिविल लाइन के पीछे मस्दित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रथम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच थेर के द्वारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसिलदार राजिंदर टेकाम के नेतरत में गठी दल के सदसे जिला चिकिस साले के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर अरुन कुमार लांजेवार आकास्मीक निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दोरान अस्पताल में लगभग सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगभा रुख से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबिर इस्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लांजेवार के दोरा ततकाल एक सवाट एम्बूलेंस बुला कर रोगी को सीविल अस्पताल वारा सुनी भिजबाए गया जहाँ पर डॉक्टर कमलेज जोड़े दोरा रोगी का परिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टिपेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाए, ब्लड सेम्पल कलेक्शन, ट्यूब आदी को जब्त कर इस निजी अस्पताल को सिल बंद कर दिया गया निजी अस्पताल में गांधी मेडिकल कॉलेज बुपाल से प्राप्त युग्यत संबंदी प्रमान पत्र पाये संधेज जयनक पाये गया जो की प्रतम दृष्ट्या संध्यास्पत प्रतीत भी हो रहा है उप संचालक क्रसी एबम अधी सुचित प्राधिकारी राजिश खोबरागडे ने उर्वरक वितरन एबम विक्रे में नियमों का पालन नहीं करने के कारण में सस्थ नटराज एग्रो सेल्स एंड सर्वीस वरसवाड़ा का उर्वरक लाइसेंस निरस्थ कर दिया है इसके साथ ही उनके प्रतिश्थान में उर्वरक के बच्चत सकंद का विक्रे करने के लिए उन्हें 30 दिन का समय दिया गया है 30 दिनों की अउधी के बाद उनके द्वारा उर्वरक वेवसाई किया जाएगा तो उनके विरुद वैधानी कारवाई की जाएगी और इसके लिए बे स्वयम उत्तरदाई होंगे 9 नमबर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिय विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उर्वरक वित्रन नहीं करने पर मेसर्स नत्राज एग्रो सेल्स एंड सर्विस परसपाड़ा के प्रोप्राइटर नमीता अतुल हन्वत को उप संचालक रशी खोबरागडे के द्वारा नोटिस जारी कर स्परश्वी करन प्रस्तूत करने के लिए कहा गया था लेकिन प्रोप्रेटर नमीत आतुल हनुवत के द्वारा नोटिस का संतोज जर्णाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उर्वरक लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलम्बित कर दिया गया था शहर के देवित आलाप पर किये अतिकरमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजेटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आलाप प्रकरण में किसी भी तरह के अतिकरमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है एंजेटी के द्वारा देगया आदेश के अनुसार देवित आलाप नीजी भुसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरह का कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान एंजेटी ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि एंजेटी में दर्श की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्लेक क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगबा आठ एकर से अधिक बताये गया है पुलिस लाइन तालाब रगबा तीन एकर महरा तालाब रगबा चार एकर मोती तालाब रगबा लगबा बावन एकर बुदोभी तालाब रगबा लगबा छे एकर देवी तालाब रगबा लगबा लगबा सूला एकर दरी तालाब रगबा लगबा साड़े चार एकर दसा कि आगया है कि यह तालाव रिसफ डेवलपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलाकि इस आदेश में इस बात का कहीं वे उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालाव का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मदपदरी शासन और बालाखा जिलाप्रसासन को किस तर तर शासन उच्छे सिख्चावी भाकेत बारा शुकरवार कुन अगर के पीजी कॉलेज बैडबिंटन हॉल में संभाग स्तरी बैडबिंटन प्रत्योगिता का आयज़न क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयजित की गए इस संभाग स्तरी ए महला पूरुस बैडबिं और पूरुस बैडबिंटन टीम ने फाइनल प्रत्योगिता में प्रवेश किया जहां देर शाम प्रत्योगिता का फाइनल छिंदवाडा और बैटुल के मद्दे खेला गया जिसमें महला पूरुस बैडबिंटन टीम एक भी अंक अर्जित नहीं कर पाई महीं सुन्ने दो से चिंदवाडा टीम ने प्रत्योगिता का फाइनल अपने नाम कर लिया जहां प्रत्योगिता के समापन पर चिंदवाडा की महला पूरुस बैडबिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैटुल की टीम उप विजेता घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुरिस्कारों का वितरन कर दोनों टीमों से राज्य स्तरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाडियों का चैन किया गया शुक्रवार नारी ससक्तिकरण के बैनर तले लामता छेतर के ग्राम खुरसोडा की दर्जनों महिलाएं जहांत महिलाएं ग्यापन के माध्यम से थाना निरिक्षक को आउगत कराया कि ग्राम खुरसोडा में एक महिने के अंतराल में छेड़शार के दो प्रकरण दर्ज हुए है एवं एक मार्क पिट का प्रकरण भी दर्ज हुआ है इसके बावजूद भी मुलजीमों पर कोई ठोस कारवाई नहीं की गई इसलिए हम समस्त महिलाई ग्यापन सौपकर इन तीनों प्रकरण के आरोपियों पर सिग्रता पुर्वक करवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए थाने पहुंची महिलाओं के चर्चा के दोरान पुलिस अदिकारों ने बताया कि पुलिस ने अपना काम कर दिया है आरोपियों के विरुदहरा लगाकर न्याले में प्रकरन पेश कर दिया है आरोपियों न्याले से जमानत पर बाहर आ चुके है अगरिम कारवाई न्याले के ओर से की जाएगी करना है आप अपने वकील लगा लाएं या सरकारी वकील को बता दो तो आपको लगता है कि सरकारी वकील आपके पक्समें नहीं करेंगे तो आप अपना वकील मी लगा तक हो या फर कमारी तरब से सरकारी वकील लगा हुआ वो सारी प्रकिरिया में खड़ा रही रही है लालवरा मुख्यले से लगभग 12 किलोमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंचयात कंजई सित्मा गयात्री सक्ति प्रिट मंदिर के प्रांगन में गत 9 दिसंबर से जारी स्रीमत भागवाद गीता ग्यानिय यग्य ससंग संगोश्टी का 17 दिसंबर को गायत्री सक्ति प्रिट के 41 वे बार्शी कुस्तो कारेक्रम के साथ धार्मी की अग्ये बातावरन में समापन किया गया इस वस्तर पर पुराता 11 बजे से शाम 6 बजे तक गायत्री सक्ति प्रिट कंजई का 41 वार्शी कुस्तो मनाय गया इसके पश्चाद विबिन संस्कार संपन करवाए गया एमम वैदिक मंदोचारण के साथ ही पाच कुंडे गायत्री महायग्य का आईजन किया गया जिसका संचालन मातर संस्ता शांतिकुछ हरिद्वार से प्रसिक्चेत मनी सिंग की टोली चिंदवाडा के दबारा किया गया जिसमें सेक्डो सध्धानू ने आहोती डाल कर धर्मलाब अरजित किया इसके बाद महारती की गई एमम विचार गुष्टी के बाद विदिपत पूजा नर्चन कर श्रीमत भागवत गीता ग्यान यग्य का समापन किया गया अकिल भारतिय बाग आकलन 2022 के फेस वन डेटा कलेक्शन कारे के तरती चरण में बालाखाट बन वरत के अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटु में दिनांग 15-17 दिसम्ब 2021 तिन दिनों तक बाग तेंदुआ एबम अन्य परभक्षियों के सा जुनने का अभ्यास संपन हुआ कि एस जीओ प्रसान साक्रे ने बताए कि बाग आंकलन वें प्रतम चरण में तीन दिनों के डेटा कलेक्शन कारे के उपरां पांच रेंजों के 116 बिटों में पंचार में बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष दर्ज हुए है वही 111 ब बिटों में 130 बिटों में बाग की उपसीति के साक्ष प्राप्त हुए है जो कि गद बाग आंकलन वस 2018 में प्राप्त 65 बिटों के तुलना में दूगनी है बालाखाट को टाइगर जिला एवं प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा बनाय रखने की द्रश्थी से बनन ब्रत्य बालाखाट अंतरगत उत्तर सामाने बनमंडल के यहां आकड़े अत्यंत्य सराहनी है बस स्टेंड की यातायत विवस्ता को दुरुस करने और बसों के इर्द गिर्द घुमने वाले आटों के जमावड़े को विवस्तित करने के लिए कुछ महापूर्व यातायत पुलिस के द्वारा बस स्टेंड गौठान के सामने जक्की जगह को आटो संचाल को को स्टेंड लगाने के लिए दी गई थी जहां आटो चालक स्टेंड पर आटो खड़ी कर सवार्यों को ढोने का काम करते थी अब यातायत पुलिस के द्वारा स्टेंड के लिए दे गई उस जगह को खाली करने के आदेश नगरपालिका के दबारों जारी किये गए जिसमें मुख्य नगरपालिका अधिकारी 37 मरसेनिया ने स्वैम बस स्टेंड का निरेक्षन कर उक्त जगह से आटो स्टेंड हटाने की निदेश दिये इससे आटो चालक काफी नाराज है उन्होंने आटो स्टेंड के उक्त जगह को खाली न कराये जाने की मांक लेकर नगरपालिका में ग्यापन भी सोप है परभावित होता था उससे हमारे आटो से नहीं हो रहा है आज की देट में यह चल रहा है कि हमारे पीछे मतलब बौरी समाच पे लोग अपने कली पुछ लोग अपने हमारे पीछे के बीढ़े हुए के लिए पहले जो था पहले यह अपने बश्टेंड में चल गया पहले आबादी उतनी नहीं थी आज की रेट में अबादी इतनी बढ़ गई है कि यहां पर अखर का मंदिर नहीं चल सकता लेकि मंदिर के पीछे राजनीती चला जा रहा है अच्छे यह बताइए आप आप इसे कह सकते हैं कि यह जगह जो है गवठान की नहीं आपके पडाद बाता रहा है इसमें टोटल घुल सीट बता रहा है जर्के तो इसमें नगर पाली का सराने करजन है कि वहां सीवमस आई हुए ते अभी मतलब इसमें आटो इस्टेन आटो आने कि पे तो इसी विजन से मोग नगर पाली का सीवमस आपके बात हैं दिक्कत यह हो रही है हमारे पाप कापी समय से मतलब इस्टेन चल रहा था हमारा अब वहां पर गवारी समाजवालों ने मतलब आवेदन दिये कि यहां से आटो इस्टेन हटाया जाए अच्छा जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी कलेक्टेड में एक बैठा कोई थी उसम मुख्य नगरपाली का अदिकारी 37 मरसेनिया ने बताए कि आटो इस्टेन पर अपत्ति गोवारी समाज के दवारा लगाई गई है जिनोंने उक्त जगा को गोठान की भूमी बताती भे गोठान की उक्त जगा को खाली कराने की मांकोले कर सियम हेलप लाइन में शिकायत की थी जिनकी शिकायत पर आठो चालकों को उक्त जगा से आठो स्टेंड हटाने के लिए कहा गया है वहीं उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि उक्ते जगह से स्टेंड हटाने के बाद आटो चालकों को स्टेंड लगाने के लिए दूसरी जगह नगरपालिका के द्वारा नहीं दी जाएगी आटो चालकों के लिए जगह आरप्षित रही है आप आनाव स्वरूप से लगाई जा रही है तो लेने समन्द में आटो बाले आए खेसरी लोग मिनके आप है तो उनको यहीं चला दिये कि आप तैसे लार साप से समन्द में आप देखवा लें क्लियर कर लें अगर वो आपक वहीं लग रहा है या क्योंकि इने सीया में विशिकायागी ते जानकरी आ रही है तो अभी क्या आटो स्टेंड वहीं रहे गा या तो अगर वहां लगा है वह सुद अपने उनको इदायक दिये कि अभी दो दिन ना लगा है आप है ना और दो दन में जगता कि आने तो पर जांच करवाले जांच आ जाती है तो फिर अगर आप पाये जाता है कि यहां पर उटो स्टेंड लगा जाने उचे तो तो अगल को लगा है विशूल की भूमी है उटो स्टेंड लगता आ रहा वापत बिल्कुल लगा है कि उन्हें हटा जाता तो कोई और जगा दी पेंस्नर्स ने अपनी बिभीन मांगों को लेकर शर्षा की जिसमें उन्होंने अपनी साथ सुत्रे मांगों को लेकर मुख्यमंत्र के नाम कलेक्टर का रहले में एक ग्यापन सोपा जिसमें उन्होंने उनकी समस्त मांगों को जल्द से जल्द पूरा की जाने की भी मांग क आयो जी तिस कारेक्रम के संदर में की गई शर्षा के दोरान मद्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिला धेक्ष बी यल उपवनसी ने बताया कि सरकार के दबार अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके अलावा केंद्रे के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना प्रदेश पूर रहा है आज का कारग्रम जो है 17 डिसलिवर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला लिवेशन है इसमें हम मारे दिले के समश पेंस्टनर्स पती निद्यों के साथ यहां पस्तित होंगे और हम पेंस्टनर्स के सम्मन में लंबित मांगों पर चर्चा करेंगे जैसा कि हमारी प्रंपरा है कलेक्टर महुदैर के माध्यम से मानने मुख्यमंत्री मानने वित्मंत्री मर्च प्रदेश साथन को यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि दोहजार शे का 27 महने का एरियस दोहजार अट्रा का बत्तिस महने का एरियस और हमारे मत्य प्रदेश के पेंशनरों को मेटिकल स्वीधा तिकिस्ता भत्ता के रूप में प्रतेइक महा के साथ एक हजार रुपए दिया जाए ये पेंशन के सार्व मनाते हैं यह रुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरी कलब आप वालग हाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जले वासियों के लिए अभिनाव पहल आनंदम उत्साव व्यापार मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे परिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्साव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कम्पनियों के उत्पादों की विशाल शरंखला ग्राहक वितरक और निर्माता के मत सीधा संबंध व्यक्तित वविखास के लिए प् असकतिक कारे करम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से एक जनवरी 2022 तक समय अप्राण चार बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकस्र स्कूल खेल बैदान सर्चित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मीत सिंध पसरीचा अध्यक्ष रोटेरियन भर अगर आप टेली जानते हैं तो आपके लिए धेरुजाब कर रहे हैं इंतजार जिहां यह सच है कोई सपना नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइम टेली विट जिस्टी और एकाउंटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बैंगलों से मानिता प्रात जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के ने साफ्टेवेर टेली ट्राइम की ट्रेनिंग लाइट एकाउंटिंग और जिस्टी की ट्रेनिंग एकाउंस ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थां अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महाविर फर्निचर के बाजु में गोंदिया रोट बालागाट अब एक नहीं आकशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्नी की इम्म्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से लड़ने मदद करता है मश्रूम सूप पाउडर भूख बढ़ाए और खोन की मातरा बढ़ाता है आपके बाचन तंतर को मजब करता है दूबले पन और कमजोरी को दूड करने में सहायता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अवश्य अपनाएं और अपने और अपने परिवार का स्वास्त बढ़ाएं मश्रूम एदी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर्द करें अकाल म्रसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े वो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिले वर्सियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 जिन शनिवार को नए साल की शुरुआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोस्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्यमन करते हुए माकाली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादों से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपसिती दवज कराकर पुनलाज अर्जित करें निवेदन महाकाल सेना बबब सेना कालों के काल जै बाबा महाकाल पद्मे सिटी केबल के सम्मानिय भुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पद्मे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए क्यूर कोड से ही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुकतान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आउनलाइग बुकतान ना करे ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों की और शादी का प्रलोभन दे कर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुसकंद कर उससे गर्वहती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिन सुनवाई करते हुए पासको एक बालाखाट के विशेश नायदी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाउनिवासी 26 वशी आरूपी युवग धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए दस साल का सहसमर काराबास और पांच अजार रूपई के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है मही अभियोक्ती को प्रतिकर रासी के रूप में 6 लाग रूपई राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्राक्त जानकरी के नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाउं में 17 मई 2017 की सुबह 10 बजे एक नाबलिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात कर गर से निकली थी जो देर श्याम तक मामा के घर नहीं पहुंची और ना ही महास्वैम के घर बापस आई वही मामा के गाउं बहे गाउं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नावालिक लड़की के वार्ड नमबर चार छोटा गोंदिया स्थीत एक किराय के कमड़े से दस्तियावी की गई थी जहां पुस्तास में नावालिक लड़की ने राम बुडिया गाउं की धर्मिन नेवारे नामक यूवाक से तीन वश का प्रेम संबंध होने की बात कही साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिन ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दुर्गा मंदिर में शादी की थी नाबलिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और पांच अबलिक छे पासकोरेट का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रसुत किया था इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पेरवी प्रभरी जीलाव अभियोजन अधिकारी सरीतर ठाकूर के द्वारा की गए थी केंदरिये रिजर्वा पुलिस बल सेंटरल जून कुलकाता महानिदेशक नितीन अगरवाल शुक्रवार को अपने अलफ प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालाखाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउंड हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाई रोड भरवेली इस्तीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलफ प्रवास में CRPF 123 बटालियन भरवेली और सुनेवानी इस्तीद बटालियन की F कमपनी परिसरकार निरक्षन किया कित्रों का दवरा करने के हिदायत के साथ ही आवश्यक दिशा निर्देश भी दिये त्रेस तरी पंच्या चुनाओं की सबसे एहम कड़ी जिला सरकार के मुख्या जिला पंच्यात अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया को फिलहाल पंच्यायत राज संच्रनाल भुपाल क कित्वारा अनिश्यत काल के लिए टाग दी गई है आपको बता दे कि इसके पूरों जिला पंच्यात अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया 14 दिसंबर 2021 को करवाई जानी थी जिसकी तारिक बढ़ा कर 18 दिसंबर 2021 कर दी गई थी लेकिन 17 दिसंबर की देश श्याम को ही एक कादिश जारी किया गया इसमें इस बात का उल्ले किया गया है कि अपरहिहारे कारणों की वज़े से जिला पंच्यात अद्देश के आरक्षन की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है आगामिती थी तैय होने पर सुचना दे दी जाएगी 13 पंच्यात निर्वाजन के लिए मद्दान दलो को प्रथम चरण का प्रसीक्षन दिया जा रहा है 15 एवम 16 दिसंबर के प्रसीक्षन में अनुपस्तित रहे 19 करमशार्यों को कलेक्टर एवम जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर गिरिस कुमार मिश्रा ने कारण अधिया है कि क्यों न इस लापरवाई के लिए उनकी तीन वेतन वर्थी रोकी जाए इन करमशारी को साथ दिनों के भीतर अपना अस्परश्ट्र करन प्रसूत करने के लिए कहा गया है अगर समय सिमा में संतोज जरनाग जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की ज और 25 वर्ष्य कार्तिक रहंग ढाले की मौत हो गई पर आप तो जानकरिके नुसर अंकीत और कार्तिक दोनों साल्टे का किसी काम से आये हुए थे जब वे रात करिब 10 बजे मोटर साइकल से अपने घर वापस जा रहे थे उसी दर्मियान साल्टे का चौक सोसाइटी के उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी अग्यात बहान की ठोस इतनी जबरदस थी कि अंकीत की घटना की अंकर के पुलिस लाइन में मनाय जा रहे हैं पुलिस इस्थापना दिवस के अउसर पर शुकरवार को डियाईजी अनुराग शर्मा की प्रमुगो पसीति में जिला पुल सुति देकर डियाजी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अविश्यक तिवारी को सलामी दी कारेक्रम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकारियों ने परेड में शामिल प्लाट्टून दलों को आवश्यक दिशार निदेश दिये आज इस इस कारेक्रम को लेकर डियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बार्सिक निरिक्षन के तहत पुर्वसे निर्धारित कारेक्रम के अनुसार वे जिला पुलिस कारेले पुलिस अधिक्षक कारेले सहित विभी ने थानों का निरिक्षन कर महा संचालित गती वीदियों जाए जाण लेंगे ले इस बात का निर्खण करेंगे कि पुलिस की परंपरागत रूप से पहले दिन परेट का निरेक्षिन किया जिससे विविन थानों से आये जमान शामिल हुए आज किये गए निरेक्षिन में परेट का स्तर संतुष जनक रहा पुलिस लाइन में आजित परेट निरेक्षिन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी सुफरवाइजर अफिसर आईजी डियाई जी विविन थानों से पहुँचे थाना प्रभारी सहित जिला पुलिस बल महला पुलिस बल स्वान दल यातायत के जवान भी शामिल रहे अलब लडून आमे जिप। नागिन जागिज हुआ है छोल भागिन हो फि लेफ टलबादArt करना लोल सकत करो त 관리 रइन हो त Young तौ यड़ यह वार्शिक निरिक्षन का एक कारक्राम होता है जो कि पूरूद निल्हारित होता है जो वरिश्ठादी कारी रहते हैं जिले के सुपरवाईजरी आफसस आई जी डी आई जी एडी जी साहब जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षन होता है तो इस वर्ष मेरा बालाघाट जिला पुलिस का निरिक्षन प्रस्तावित था उसी के अधिनाज परेड यहां पे ली गई इसमें जिला पुलिस कारेले, पुलिस दिक्षा कारेले होता है, निरिक्षण होता है, पुलिस लाइन का निरिक्षण होता है, ठानों का निरिक्षण होता है, एसडी ऑफिस का निरिक्षन होता है, वो यह देखने के लिए होता है कि जो पुलिस का जो परंपरागत रूप से जो कार पनाली है, उस पे कार किया जा रहा है कि ने किया जा रहा है, नेमानुसार कार हो रहा है कि नहीं हो रहा है, रेकॉर्ट चिक से संधारित हो रहा है कि न कोरोना की दूसरी लहर समाप्थ होने के बाद अब एक बार फिर से प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिसे देखते हुए शासन प्रसासन के दबारा समय समय पर गाइड लाइन्स भी जारी की जाड़े इन आकड़ों में लगातार हो रहे ही व्रद्धी को देखते भी शुक्रवार को PG College NSUI की पतादी कारियों ने अन्य छात्रों के साथ PG College प्रभंदन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्यालाय में आगामी समय में आज जित होने वाली आफलाइन परिक्षा को रद्ध की जाने की मांग की गए और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्चा और ऐसी कोरोनी जैसी गंपीर मामारी का सामना ना करना पड़ी 실तरी पंचाचुनाओं में जैसे जैसे नमंगन फरम भरने की अंतिमतारी करीब आते जारी है वैसे वैसे इस कडाके की ठन में पंचाच असतर की राजनीती का पारा उपर शर्ता जारा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई तो चौथे और पाच्वे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याश्यों में नाम निदेशन फॉर्म जमा करने के होड लगी रही शुकरवार को यहां आकड़ा गाड़ी के मीटर की तरह तेजी से चलतरा और शाम होते तक दो सेखड़ा को यहां पार कर गया चलिए आपको बता देते हैं कि जिले के भीतर कब कहां किस चरण में चुना होने वाले है तो प्रतम एवं द्यूती शरण में विकासखन बैयर, परसवाडा, वारसवनी, खेलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 672, 152 जनपत पंचात के सदस एवं 19 जिला पंचास सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबंदी छेत्रों के रिटर्निंग ओपिसर के द्वारा निर्वाचन के अधिसूचन आ जारी कर दी गई है इसी कड़ी में नाम निदेशन पत्र जमा करने के पांच में दिन 17 दिसंबर को पंच के लिए विकासखन बईयर से 19, परसवाड़ा से 28, वारसवनी से 32, खेलांजी से 49, लांजी से 12, किरनापूर से 39, एवं विकासखन कटंगी से 29, प्रत्याश्यों नाम निदेशन पत्र जमा किया है, जन्पर पंचाय सदशे के लिए विकासखन बईयर से 6, खेलांजी से 2, किरनापूर से 4, एवं कटंगी से 2 प्रत्याश्यों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है, जिला पंचाय सदशे के लिए शेतर करमांग 7 से जोती उम्रे, शेतर करमांग 14 से अलका मुल 18, सरपंच पत के लिए 73, जन्पर सदशे के लिए 16 और जिला पंचाय सदशे के लिए 5 प्रत्याश्यों के द्वारा नाम निदेशन पत्र प्रसूत किया गया है, नाम निदेशन पत्र जमा करने की अंतिम्तिती 20 दिसंबर 2021 रखी गई है, देर श्याम को राज्य आयक के द्वारा एक और आदिश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामाने दिनों की तरह नाम देजिशन फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शल्ती रहेगी प्यारुकते एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजीर होते हैं 99% मेचिंग के साथ मेचिंग की दुनिया में जले का जाना पैचाना राम वर्दमान साडी फंडार जी हां वर्दमान साड़ी फंडार में है मन मोह के दुपटे, दुले का सूट, दुलहन के लाचे, बनारसी सिल्क साड़ियां, दुलहन चुन्मी, साफा कपड़ा, बांधनी साड़ियां, रेमन, सियाराम और तुल्सी जैसे ब्रांडेट कंप्यों के पेंट शर्ट के कपड़े, ब् पतल, वायल, निवार, साथी सभी हैंडलों में, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंपल, मच्छरदानी, सोफा कवर, सेट, कंपर्टर, एसी कंपल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा मेचिंग की विशाल शर्कला में, फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, जिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाईदो का रूबिया और जार्जेट का अद्बुन संग्र, इसके अलावा अगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथी टेंट कपडे, दरी, चेटाई और कार्पेट की विशाल रेंज तो जरूर आईएगा, वर्दमान साधी घंडार, आडवानी कंप्लेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट भालाघाट, प्रोप्राइटर विमल उमार बोत्रा, शांदार कपडे पहनने के शौकिने के लिए श्री शिबदार्थ कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंप्नियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे बुर्विन की साधिया, दुले का सूत, शेरवानी डिजाइनर साधिया, शां शांदार कलेक्शन यानि शांदार कपड़ मिलने का एक मात्र विस्वस्मी है इस्थान्स तो चले आईए श्री शिदात कलेक्शन राजगाट चॉप बिद्री चॉप वाली बली बाला काट ब्रांडेट कंपनियों के कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए शेहर का पसित जगमगाता नाम अभी नंदन फाइशन जहां है मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर और स्ट्राइट जैसे ब्रांडेट कंपनियों के एक सिपड़कर एक आकरशक और अधभुत, जीन्स, शर्ट, टी शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला, साथी दुलह का सूट, शिरवानी और गोर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्रंखला, आकरशक अंडर कार्मेंट्स, लेड खूब सूरत जैकेट, जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम, अभिनंदन फैशन, अहिंसा द्वार के पास, काली तुर्पी चौप, बाला घाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभिनंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवम इस्थिट्यूट और प्लेटपार्म फार यूथ, बैंक, ससी, रेलवे, आरक्षक, वनरक्षक, आइटि, आई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर पाँच वर्सों से सरवाधिक सिलेक्षन का रेकॉर्ड, इसके अलावा सेपरेट स्पेसल बैक्ष फॉर आईबी पियस, पियो, क्लर्क, आरारवी, आरबी आई, एस बी आई, सो, एंड स्टेनो ग्राफर, मैट्स और रिजिनिंग के स्पेसल बैक्ष, दस वर्सों के अनु क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी सुदाव लब्द है, जादा जानकारी के लिए शीग्ष संपर्क करें, मल्टी टैलेंटेड मिस्टर राखवेंद्र मिस्रा सर, डारेक्टर यूम इंस्टिटूट, डाक्टर महाजन के सामने, सहरा अबी के बाजू में सरकिट हाउस रोड बालक नगर के बाद एक बाफिस से आपका स्वागत है, परते खबरों के लिए, नगर के बाद नमर 20 में स्तीद माननपुना मंदीर का नौ निर्मान हो रहा है, इस अवसर पर 30 जनवरी से 6 फरवरी तक भव्य प्रान प्रतिष्ठा समारों का आयजन किया जा रहा है, इस अंदर में माननपुना मंदिर प्रांगन में पत्रकार वारता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया, कि यहां पूर्व से जो माननपुना मंदिर था, मा 110 वर्ष्ट का हो गया था, जरजर होने के कारण नए मंदिर का निर्मान किया उसको बहुत ज्यादा प्रचारित करेंगे, जिले भर में, महराष्ट में, गूंदिया में, नाकपुर में जहां था, हम लोग से प्रचारित करेंगे, और इस इस अंदर को इस पूर्णिय लाब में सामिल करेंगे, हमारा उद्देस मंदिर जब जरजर हो गया था, उसको विसजित किया गया, हमारे आर्केटेक्ट आलोग नेमा जी ने, इसमें एहम भूमी का निभाई, क्योंकि मंदिर की मूर्तियां महां से विस्थापित करना, बड़ा कठिन काम था, और धार्मी करूप से लोग ये भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर अब इसको निर्माण को कंप्रीट करने की और हैं, उसके बाद उज्जेन में एक है और एक बाला घाती में, इस सौ साल से पुराने अनपुर्णा मंदिर यहां पर है, अनपुर्णा मंदिर जिले में मेरे खाल से ही मातर था, और बहुत कम पाय जाते हैं, मगर पीठ है, माता जी के कई चमतकार देखने मिलते हैं, तो जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिर्सी कारेक्रम होने वाला है, यह बहुत भव्वे प्रान प्रतिष्ठा का कारेक्रम होगा, मैं आपके माध्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूं, कि उसमें सामिन हो, तो आपको एक अलगी आनन की अनुगोति हो हूं। शहर का गंदा एवं दुशित पानी बनगंगा नदी में कुछ मैनों से नहीं बलकि पिछले कई वर्सों से लगातार जा रहा है, लेकिन इसोर अभी तक किसी के द्वारा ध्यान नहीं दिया गया, गंदे पानी के कारण सभी लोगों को परिशानी है, और सभी के द्वारा क कुछ बेहतर विवस्ता बना जाने के लिए कर बाद भी कई जा रही है, हमने यह जाने का प्रियास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है, महां किस छेतर से आ रहा है, इसकी परताल करने पर पाया गया कि महां पानी हनुमान चोक्स की और से न उचाई अधिक होने जाने की कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण वह गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुरगन के कारण महां से जाने वाली लोगों को परिशान होना पड़ता है तो यह जो बनाएं यहां पर यह गलत बनाएं गलत बनाएं गलत बनाएं इसकी कम करना था इसको अब यह पूरी रोड जाके वहां खतम होई कर् boys if you need loss a इसके लिए के लिए कर बनाना चाहिए मतलब लिए कुछ ब्रानट अगर बना चाहिए अबर शुद्ड करखे घंग यह बहगए यह बदूह ब्हें कर जातना ती जाती है इसमा घर तक आती बद बाद्व सटीश रहती है शना पीज़ फिर बहूल के एसस eg कम से कम यह कहीं वरसे से पहले बना था ना पानी पास हो जाता था फ़ले कच्ची रोड थी कि वह बद जाता यहां पर कि समस्या होते हैं यह बजबू हैंका करता है अगर पानी क्या पास होने को वह फ्रक्षतों बीज शुद्द्ध करके सूर्फे करके तॉमजते हो रहें बहुत बद्बू करता है फ़ानी ये खेतों में भी आता है फंच वह तहले हम पानी आता है पड़ा पुरु शहर का पनी या पूरा पह रादर है ना करते है पहर अधानी कांपे से फुरा या देख करते है घ्रुनामे पर खाल है इसे पूर यह पानी आगे कहा जाता है? यह पुरा दम्हा हो जाता है. पुरा दोसित पानी है? यह नदी में पुरा दोसित पानी है? पानी के पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोष्मी बंदर जिरिया होते हुए बैनगांगा नदी में जाता है. सरकार की भी योजना है कि शहर का गंदा पानी नदी में न जाए. सरकार ने इसके लिए कुछ करना चाहिए, वाटर ट्रिट्मेंट प्लांट लगा कर गंदे पानी को नदी में जाने से रोकने चाहिए, गंदा पानी ज्यादा दिनों तक जमा रहने से विमारी फैलने का भी डर बना रहता है नाले को देख रहा हूँगी कितना बड़ा था अभी वर्तमान में क्या नाला है, एक तो नाला की सब्सक्राइब बता रहा हो जो जहार की जिल्लिया जाके वहां पे जमा हो जाती है, उस जमा होने के कारभ पानी आगे नहर पाता है, एक तो पायंट यहाला हो गया, और दूस पूल नहर नहर के पास पूलिया बना है तो पानी सर्ण से लिकल जाएगा पूरा दोसिद पानी है कितने वार्ड पाता है पानी तो आप लेलो गुजी चोग का पानी वार्ड नमबर अठ्रा का पानी लेलो वाड नाबर 27 लेलो, वाड नाबर 28 लेलो, 30 लेलो, पत्तिस लेलो, ये पुरे वाडों का पानी को दिवे जाता है तो ये पुरा गंदा पानी नदी में जा रहा है, तो इसके लिए होना क्या चूँँ है? अब इसके लिए तो प्रशासा सोचे की कैसा कर सकते हैं, और अभी सरकारी की योजना भी है की सहर का गंदा पानी, नदी में न जा, अब इसके लिए सरकारी कर सकती है, जो करना है जिसको देखती हुए प्रदेश शरकार के द्वारा व्यवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है, परनतु बारसुनी में कुछ अलगी हालात व्यवस्ताओं को लेकर नजरा रहे है, जहां पर कई प्रकार की चीज़े देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भया बहा इस्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधायक के द्वारा, बारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया था, जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के द्वारा गद दिनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कर रही कमपनी को फटकार लगाई गई, जिसके बाद इंजिनेर्स के द्वारा आया ऑक्सिजन प्लांट को तयार किया गया, परंदो शालू होते ही जो पाइपलाइन विछाई गई थी उसका लीकेज चेस्टिंग में समझ आया, जिससे कारे की गुनवत्ता पर प्रश्चन चिजन लग रहा है, सिविल अस्पताल में देखने में आ रहा है कि मरीजों को ओमिक्राण वेरियंट को लेकर एक अलग ही दहस्यत का वातारन बना हुआ है, इसका असर यहां भी है कि OPD सहीत भरतिव में भी सन्नाटा पसरा हुआ है, क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे हैं, ओमिक्राण वेरियंट के प्रदेश के प्रवेश्च पर प्रदेश शरकार के दबारा गंबीरता दिखाते हुए, पूरे प्रदेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर सभी अस्पताल जैसा कि मालूम है कि ओमिक्राण वेरियंट है और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर कि व्यापकत ही आरे हैं जिस प्रकार से होनी चाहिए उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे कि कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वारा उसनी में पहले था वही किस अवस्था मे पड़ा है निर्जी ववस्था में पड़ा है दूसरा अक्सिजन प्लांट चालू है नहीं है और इलेवन के वी का सप्लाई जो होना चाहिए उसमें भी गती नजर नहीं आती है यह तो ही हमारी तशिल चिकिस साल है कि स्थिति लेकिन ग्रामी इस तर पर जो स्वास्तिकें जैसे पिछले बार भी हमने कोरोना काल में देखा तो उसमें बहुत निर्दोष्ट लोगों की जान गई आक्सिजन के अभाव में और अवयवस्थाओं के अभाव में और अभी जैसे अभी नया विरियंट आ गया है हम देख रहे है प्रदेश में और अभी जिला डोके से दी मिले जाता है तो उसके लिए पर्शासन निया वास्ता कहा की उटसौन्वे नहीं ना भी получится पहली है और उस्धाब सब्सक्राअ को नोगन स्ब्सक्राइब क्या है कंण था कि हमारी चारव सत्लक्रास ड़ीचिताल है कि सहर में ना तो कुई मास्क लगा के चल रहा है ना जेड महां पे कोई नहीं अंचरण है बड़े-बड़े कारेक्रम हो रहे हैं बड़ी-बड़ी भीड़े जमा हो रही है आप तो नजर आती है सारी इस्तर पर हमने अभी आक्सिजन प्लान चालो करवा दिया अस्पताल में उस दिन हमारे माने नहीं विदाय कर दिया है जिसका पूरा वहन वारा सुने के गणमानी नागरिक करेंगे जिसमें हम लोग दीजल फिरी देंगे द्यावर की व्यवस्ता भी हमारे द्वारा कर दी गई है चोईस घंटे वह यहां वारस्वी शेहर के लोगों के लिए उपलब्द रहेगी कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर के तबाई मचाने के बाद भी लोग सबक नहीं ले रहें एवं छेतरी जन लापरवाहा होते जा रहें और लोगों में कोरोना की तिसरी लहर का खौब भी नजर नहीं आ रहें इतना ही नहीं लापरवाही बरतते हुए कोरोना की तिसरी लहर को दावद भी दे रहें अब भी लोग सतर्क नहीं हुए तो कोरोना की तिसरी लहर अपना प्रकौब दिखा सकती है लालबरा मुकेले सेथ ग्रामी शेत्रों में कोरुना की तीसरी लहर का डर किसी भी में भी नजर नहीं आ रहा है और लोग बे परभा होकर खुले आम बिना मास्त के घुम रहे हैं इसका परभाव किसी भी समय उनकी जान पर आ सकती है जबकि यह दूसरी लहर की अपेक्षा कम से कम 10 गुना अधिक और खतरनाक सावित हो सकती है लालबरा समदाइक स्वास केंदर में कोरुना की तीसरी लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के द्वारा जानकरी ली गई तो स्वासिभा के द्वारा बताया गया है कि कोरुना की तीसरी लहर के लिए वे पूरी तरह से तयार है और मरीज के आने पर पुना कोविट सेंटर महविद्दाल एक कन्यच छात्रावास में प्राराम कर दिया जाएगा जिससे एक प्राचिन मुहोरा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए अगर इस प्रकार की स्थिती रही तो इसके दूस्प्रणाम सभी को भोगना पड़ सकता है और अगर हम इससे सचेत रहे बचे रहे तो तीसरे रहे को बचाया जा सकता है और हम भी जाने बरतना चाहिए और उसके साथ Tiãoक घार्वन का छिख रलगाने के लिए लगए भी मार्य प्रटोन करना है डेमास्क लगाना जरूरी है जैसे आप लेके लाला वरमने का अधिकान लोग क्या बिना मांसकी रहते क्या मास बेचार्ग नबगçi नबचले क्या वेनी पिट्टी मालूम आज कल मास्कों लोग डेगोरेशन के रूप में लगाते हैं जबकि मास्क वाला और अच्छा मास्क ओमीक्राइब एक नया वेरियंट आया है भी जो आज के डेट में 99 पेसेंट इंडिया में उसके हो चुके हैं चुकि डेल्टा प्लस से कम खतरनाक ह इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और प्रेसेंट उपता गंबीर अवस्था में नहीं जाता चुकि इसके साथ में सबसे बड़ी समस्था यह कि यह डेल्टा प्लस से पाच गुना ज्यादा सक्षा में इन्फेक्शन फैलाने में और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अच्छा उपाई यही है इस बार तो विदायक निदी से 40 मशीन आई थी और साय तो सम्भावन ना है कि और आ सकती है और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी के स्तर पर जो चंदा करके मशीने लिए थे वो भी हमार पास हो व्यवस्थित रखी लिए तिसरी लहर क लेकर स्वास युभाग को सतर खोने के साथ ही तैयारी प्रारम कर दिन दिन चाहिए जिससे समय रहते तिसरी लहर को नियंत्रित किया जा सके धूल खा रही ऑक्सिजन मसीन कबार में पड़े ऑक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लहर की भीसन तबाही को देखते भी लालवर के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बंद कर दिया गया सेंटर और प्राप्थ हो चुकिया है तोटल पैटालिस ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर अभी उपलब्थ है जाथ ही पांच शे ऑक्सिजन स्लेंडर हमें उपलब्थ है यह यादि तीसरी लहर आती है और ऑक्सिजन की और ऑशकता पड़ती है तो चीना सपताल वाला घाट में प्लाइट के मात्यम से हमें oxygen cylinders की वैस्ता कराती चाहिए इसके साथ ही पूर में समा से भी संस्ताओं के द्वारा oxygen concentrator दान किया गया था वो second लहर के पस्चाथ उन्हें वाफिस कर दिया तो सर अभी तैयारी हो लेकर अभी कुछ यहां पर तो फिलाल लूजब्रेटरिन में बस इतना ही आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं पदमेश्वन पूस्तिवार नमस्कार गुरबार की रात को बालाखाट गोंदिया रोल पर हुई सड़कास्ते में बाइक सवार दो यूकों की हुई मौत करणा पूर्थाना के अंतरगत बारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहां डाले रात को साल्टेगा से लोग रहते वापस अपने घर वारा अध्यात वहां ने मारी टक कर घटना सल पर हुई थी अंकित की मौत इलाज के दौरान कार्थिक ने गोंदिया में तोड़ा दम 17 दिसमर को पुलिस लाइन में मनाये गया पुलिस स्थापना दिवास जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अला अधिकारी मदप्रदेश के भीतर होने माले तिरिस तरी पंचा चुनाओ और नगरी निका चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश OBC आरक्षन किया समाप्त OBC आरक्षन स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर NJT ने दिया देश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अतिग्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राजिय शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक रहे लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाउं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततों पर कड़ी कारवाई की माँ एने शुदाई के पदादी कारियों ने जटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच शार एक सोपा ग्यापन कोबिट-19 के प्रकवपो देखती भी आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाद नमर 20 में स्थित मा अनपुना मंदीर का हो रहे हैं नौनिर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालकों ने नगरपालिका के अधिकारियों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मध्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्धों पर की गई चर्चा मध्यप्रदेश हासन के नवीन एवाँ नव करणीय उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप्स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले बास्यों के लिए अच्छी ख़बर सामानेवन छेत्रों में वस दोजार अठारा की तुलना में दोगनी हुई बागों की संक्या उतर सामानेवन मंडल की 130 बीटों में मिले बागों की उपस्रीती की साक्षे बारशनी शहर के भीतर बगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिसक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंचिया चुनाओं निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसम्बर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 करमशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताव नोटिस 33 पंचिया चुनाओं के नाव निदेशन के पाच विदीन 280 प्रत्याश्योन भरा नामांकन फॉँआउँ कोरोना के तीसरी लहर के लिए प्रदेश इस्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधुरी तयारी के बीच चल रहे है तीसरी लहर की तयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी चेहरे पर नहीं लगा रहे है मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे डेट तीसरी लहर की दस तक से पहले बारा सुनी में अक्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल्ट प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गया पाईप कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुबार विस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार वैलवर मुखेले से बारा किलोमेटर दूर कंजाई बंचयाद गयते सक्तिपीट में इकतालिश वश्चुगाट के आउसर पर हो रहा स्रीमध भागवद गीता का युजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाडो का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुँच रहा बैंगंगा नदी मैली हो रही है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार 40 वर्षों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोट सिंदु भवन के बाजू में आजाच चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्लाइड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एलूमिनियम सेक्शन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आजाच चौक पालाखाट आव चलें वक्त की रफ्तार के साथ शहर का पतिष्थित पतिष्थान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उखलब्द है देश विदेश में पुसिद आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दती से पनी अनेक ब्रांडेट कमकियों की दो पहिया गाडियां बैटरी से चलने वाली शांदार गाडियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुफ्ती लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्ज की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नंबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नंबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनल्स विधा उपलब्द एथ ही शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इच्छत के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यों थ्री विलर हमारा वद्द्ध से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है बहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसी एन डॉक्टर वेत प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी वही चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना सरदर्ण और चक्कर आना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा होना हात पैर और जोडों में दर्द बज जलन होना, विमारियों का सफलत मिला, मूक एवं दंद रोग विश्चा के, डॉक्टर निली मां वेद प्रकास लिलना रे बीना दर्द के दाथ निकालना, दाथ और मसूड के दर्द का उपचार, तेड़े-बेड़े दाथों को तार लगाना, पर्मानेंट फेस दाथ, मसूडों का इलाज, सुरोट के नाल, दाथों पर केप चड़ाना, दाथों की सफाई, दाथों की फिले, मूग के कम खुलने का इलाज यहां ECG, pathology, nebulizer और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलब्द हैं तो याद रखे वेद हेल्थ केर मादूरगा मंदिर के पीछे railway station रोड हनुमान चौक फालाखान आपके घर को आकर्शक और सुन्दर बनाने के लिए शेहर का प्रसिद्ध प्रसिस्थान, hometown tiles, design to impress you hometown tiles में उपलब्द है सभी प्रकार की आकर्शक, flow tiles, double charge tiles, GBT, PGVT, nano, matte finish tiles, wall tiles, parking tiles, elevation tiles, kitchen tiles, steel sink, granite, quartz, sanitary products, commode, designer wash basin और bathware accessories की आकर्शक शंकला, आकर्शक नल्फिटिंग और शावरादी की संपून रेंज तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर hometown tiles के साथ हमारा पता है hometown tiles बैयर रोट डॉक्टर गादी के सामने बाला घाट क्या आपको अपने केबल के भुतान करने में कोई परिशानी हो रही है तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप डाउनलोड करने के बाद अब अपना customer ID डालें जो कि आपकी receipt में लिखा होता है अब default password 1 डाल कर login करें अपना registered mobile number या card number डाल कर सिर्फ एक बार account को verify कीजिए अब password change करें पेमेंट के लिए add balance to wallet में जाएं और अपना amount एंटर कर pay now पर क्लिक करें अब अपने मन चाहे payment method से payment करें इतना ही नहीं चालू package, bill या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस app में मिलेगी तो अभी अपना phone उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश digital app और आनद लीजिए अपने मन पसंद entertainment का अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 831-9969927-8878-006435 internet is part of everything you do today we know just how important it is for you be up to watch your favorite shows or download movies enjoy high-speed gaming work from home take up online courses uninterrupted video calls or to power multiple device in a single home internet today is for everyone to get the best of all your digital needs you need the best internet experience switch to Padmeish broadband Balaghat's largest fiber broadband network Padmeish broadband delivers fiber technologies thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed upload heavy files as quickly as you download them enjoy incredible giga speeds of 1000 mbps get the promise speeds consistently use all smart devices together with virtually no dropping performance today Padmeish broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district welcome to the new era of digital experiences Padmeish broadband Feel the Speed चिले की हर किशले की हर कोबर सबसे पहले आप अप तक पहूंचाने का वादा बस यही एक इरदा कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुमार मिस्त्रा के द्वारा पश्चु पालन एवं डेरी विभा की समिच्छा बैठक में अनुपस्तित पांच करमचारियों पर कारवाई के लिए निर्देशित किया गया है बैठक में मुखे रुप से किसान क्रेडिट कारड पर विस्तर चर्चा की गई विकास खंडवार अधिकारियों की समीच्छा के दोरान अधिक से अधिक किसान क्रेडिट कारड कार्ड के आवेदर बैंकों में जमा करने ही तू निर्देश दिये गया बैटक में अनुपस्तित एवं कारे में लापरवाई बरतने वाले 5 कर्मचारियों के एक माह का वेतन रोकने के निर्देश कित्वारा दी गए आपको बता दे कि कर्मचारी अधिकारियों को निर्देशित किया जा रहा है कि मों अपना काम बेहतर तरीके से करे बाउजुद इसके किलापर वाही कम होने का नाम नहीं ले रही है नतीजा 33 पंजा चुनाम अध्दान की ट्रेनिंग में अब तक 19 कर्मचारी अनुपस्कित रहते जिन पर भी कारवाही प्रस्तावित की गई है लालबरा मुख्यालेश से करीब देड किलोमेटर दूर राजमार सिवनी पर इस्तित पाउर हाउस के समीप अउल्या कनार मार पर इस्तित नहर में डुमने से 17-18 दिसंबर की दर्यवियानी रात में ग्राम पंचायत अउल्या कनार निवासी 42 वश्य 37 बेल की मौथ हो गई यवां पुलिस ने मामले की जान शुरू करती है प्राप्त जानकरी के नुसार अउल्या कनार निवासी 42 वश्य 37 बेल 17 दिसंबर को दोपर करीब 3 बजे घर से लालवरा जा रहा हूं करकर घर से निकला था किन्तो रात करीब 10 बजे तक मौँ वापस नहीं आया तो परीजनों ने आसपास उसकी पता साजी की किन्तो कुछ भी पता नहीं चल पाया जिसके बाद परिवार के सदर से शोग है 18 दिसंबर के सुबह जब ग्रामिन जन सुबह घुमने निकले तो उन्हें टेकाडी जला से की नहर माइनर जो ओल्या कनार होते वे पांधरवानी रामजी टोला के उर आगे जाती है और पावर हाउस सिवनी मारग के समीप से गुजरी औल्या कनार मारग नहर के पानी में डूबा हुआ एक व्यक्ति दिखाई दिया जिसके पास जाकर दिखा गया जिसके सिनाक्त औल्या कनार निवासी 42 वर्षी 37 पेल के नाम से पहचान हुए जिसके जानकारी उनके परीजन वो पुलिस को दे दी गई मैं नहर से जा रहा था तो दोजा लोग कि आप मुझे प्रूब देखे बता चला कि हमारे ग्राम के युवक्त 37 कुमार बैर नहर में जो है मुरत आउस्ता में मुझे पाए गया मुझे ऐसा लगा कि सायद को सुबह या राती में आये होंगे और सायद हो सकता है कि उन्हें टाइले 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 लगी होगी या नहर किनारे आये होंगे तो उनका पैर फिसलने से वो नहर में गिर चुके होंगे जिसके पानी में गिरने से उनके सायथ पानी वानी अगर सरीर में चले गया होगा तो अचानक बद्धि हो रहा है तो इस हिसाब से मैंने लेका कि यह भी रध हो चुग है तो फिर घाना रहा थाने लिए हम लोगों ने रिपोर-कक ऊहने हमारे ग्राम बिर्सा थाना चेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम दमो कालोनी में 22 वश्य नव विभाहिता लीना धुर्वे ने पती के द्वारा दी जारी दहज पतारना के चलते अपनी 10 माह की दुद्मुही बेटी को छोड़कर फासी लगा कर आत्मत्या की थी बिर्सा पुलिस ने दहज हत्या के इस मामले में लीना धुर्वे के पती लखन धुर्वे 24 वश्य को गिरपतार कर लिया है जिसे न्याई का विरक्षा मुझीला जेल भिजवा दिया गया है प्राप्त जानकारी के नुसार लीना का माईका ग्राम रेल वाही परशाई का है जिसका विवाद दो साल पहले लखन धुरवे ग्राम दमो कालोने निवासे के साथ सामाजी करीती रिवास से हुआ था शादी के बाद से ही लीना अपने सस्राल में रह रही थी जिसकी एक दस महा की दोध मुह बेटी खुशी है बताये गया कि लखन धुरवे शादी के बाद से ही अपनी पतनी लीना को दहच की मांग को लेकर शारिरिक वंमानसिक रुप से पतारित करते हुए उसके साथ कुरुता पुरुख व्यभार करते आ रहा था 12 वर 13 दिसंबर की दर्मियानी रात में लीना ने पती लखन धुरवे के दबारा दी जा रही देज बतारना से परिशान होकर उससे अपनी दूद मुही बच्ची को घर में सोता हुया छोड़कर घर के पीछे खलियान के पास इस्तित करन के पेड में फासी लगा कर उसने आ अपराद दश किया और इस अपराद में लखन धुरवे के गिरपतार करके बईहर के अदालत में पेश कर दिया गया जहां से उससे न्याई का विरक्षा में जीला जील बिजवा दिया गया है मत्यपदेश के भीतर होने वाले 35 चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाई चुनाव के लिए सुप्रीम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते भी महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्तान पर OBC आरक्षन के लिए स्ट आरक्षित की गई थी उन इस्तानों पर सामने स्ट की तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दाव अली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ देजिए कि जिन इस्तानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तयारी कर रहे थे उन स्थानों को सामने स्रिट घोषित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाओं में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचा चुनाओं को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोडा रहा है इसी कड़ी में सुप्रिम कोट में सुक्रुवार को होई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाओं सम्विधान के इसाब से हो रहे है तो कंटिनू रखे अगर सम्विधान के खिलाप है तो चुनाओं रद्ध करे इसका निर्ने राज्य निर्वाचन आयोग को खुद करना है कोट के इसकादे इसके बाद पंच्या चुनाओं की प्रक्रिया पर रोक लग सकती है हलाकि अभी तक राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से इस मामले में कोई अभीमत नहीं आया है MP में पंच्या चुनाव में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तंखाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाव सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243 C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रियन कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाव रोकने पर निर लिया जाएगा मुक्य चिकिसा या एवम स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवम लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तथा रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिसा क्लिनियों को को सिल बंद कराए गया है विमल के वीशन के क्लिनिक में पाए गए उपकरनों एवं आउश्योद्य को जप्त कर क्लिनिक को सील बंद कर दिया गया है इसी प्रकार वारशनी शहर में सिविल लाइन के पीछे मज़ित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रतम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच स्थेर के दवारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसिलदार राजिंदर टेकाम के नेतरत में गठी दल के सदसे जिलाची किस साले के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर अरुन कुमार लांजेवार आकास्मीक निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दवरान अस्पताल में लगभग सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगभा रोख से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबिर इस्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लांजेवार के दवरा ततकाल एक सवाट एम्बूलेंस बुला कर रोगी को सीविल अस्पताल वारा सुनी भिजबाए गया जहाँ पर डॉक्टर कमलेज जोड़े दवरा रोगी का परिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टिपेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाए, ब्लड सेम्पल कलेक्शन, ट्यूब आदी को जब्त कर इस निजी अस्पताल को सिल बंद कर दिया गया निरिक्षन के दोरां ड्. आरेच थेर के दवारा संचालेत निजी अस्पताल में गांधी मेडिकल कॉलेज बुपाल से प्राप्त युग्यता संबंदी प्रमानपत्र पाय संधेज जयनक पाये गया जो की प्रतम दृष्ट्या संध्यास्पत प्रतीत भी हो रहा है उप संचालक क्रसी एबम अधी सुचित प्रादिकारी राजिश खुबरागडे ने उर्वरक वितरन एबम विक्रे में नियमों का पालन नहीं करने के कारण में सस्थ नटराज एग्रो सेल्स एंड सर्वीस वरसवाड़ा का उर्वरक लाइसेंस निरस्थ कर दिया है इसके साथ ही उनके प्रतिश्थान में उर्वरक के बच्चत सकंद का विक्रे करने के लिए उन्हें 30 दिन का समय दिया गया है 30 दिनों की अवधी के बाद उनके द्वारा उर्वरक वेवसाई किया जाएगा तो उनके विरुद वैधानी कारवाई की जाएगी और इसके लिए बे स्वयम उत्तरदाई होंगे 9 नमबर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिय विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उर्वरक वित्रन नहीं करने पर मेसर्स नतराज एग्रो सेल्स एंड सर्विस परसपाड़ा के प्रोप्राइटर नमीता अतुल हनवत को उप संचालक रशी खोबरागडे के द्वारा नोटिस जारी कर स्पर्शवी करन प्रस्थूत करने के लिए के लिगा गया था लेकिन प्रोप्रेटर नमीत आतुल हनुवत के द्वारा नोटिस का संतोज जर्णाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उर्वरक लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलम्बित कर दिया गया था शहर के देवित आलाप पर किये अतिकरमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजेटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आलाप प्रकरण में किसी भी तरके अतिकरमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है एंजेटी के द्वारा देगया आदेश के अनुसार देवित आलाप नीजी भुसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरका कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान एंजेटी ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम कारवाई की जाएगी आपको बताते कि एंजेटी में दर्श की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्लेक क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगबा आठ एकर से अधिक बताये गया है पुलिस लाइन तालाब रगबा तीन एकर महरा तालाब रगबा चार एकर मोती तालाब रगबा लगबा बावन एकर बुदोभी तालाब रगबा लगबा छे एकर देवी तालाब रगबा लगबा लगबा सूला एकर दरी तालाब रगबा लगबा साड़े चार एकर दसा कि आगया है कि यह तालाव रिसफ डेवलपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलाकि इस आदेश में इस बात का कहीं वे उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालाव का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मदपदरी शासन और बालाखा जिलाप्रसासन को किस तर सदेश आसन उच्छे सिख्चावी भाग के दवारा शुकरवार पुन अगर के पीजी कॉलेज बैडबिंटन हॉल में संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रत्योगिता का आयज़न क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयजित की गए इस संभाग इस्तरी ए महला पूरु और बैतुल की महला और पूरिस बैडबिंटन टीम ने फाइनल प्रतियोगिता में प्रवेष किया जहां देरश sibling अल्ट चिंदवाड़ा और बैतुल का मत देखेला गया जिसमें महला पूरु तूनहीं वर्ग में बैतुल की टीम एक भी अरजित नहीं कर पाई महीं सुन्ने दो से छिंदवाडा टीम ने प्रत्योगिता का फैनल अपने नाम कर लिया जहां प्रत्योगिता के समापन पर छिंदवाडा की महिला पूरिस बैडमिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैतुल की टीम उप विजेता घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुरिसकारों का वितरन कर दोनों टीमों से राज्य सतरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाडियों का चैन किया गया शुकरवार को नारी ससक्तिकरण के बैनर तले लामता छेत्र के ग्राम खुरसोडा की दर्जनों महिलाएं लामता थाना पहुंच कर थाना निरिक्षक को एक ग्यापन सोब है ग्रामिन महिलाओं ने ग्यापन के माध्यम से थाना निरिक्षा को आउगत कराया कि ग्राम खुरसोडा में एक महिने के अंतराल में छेड़शाड के दो प्रकरन दर्ज हुए है एवं एक मार्क पिट का प्रकरन भी दर्ज हुआ है इसके बावजुद भी मुलजीमों पर के आरोपियों पर सिग्रता पुर्वक करवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए थाने पहुंची महिलाओं के चर्चा के दौरान पुलिस अदिकारों ने बताया कि पुलिस ने अपना काम कर दिया है आरोपियों के विरुधारा लगाकर नयाले में प्रकरन पेश कर दिया है आ अगरिम कारवाई नयाले के और से की जाएगी. लालवरा मुख्यलैस से लगभग 12 किलोमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंचयात कंजई सित्मा गयातरी सक्तिपीट मंदिर के प्रांगन में गत 9 दिसंबर से जारी स्रीमत भागवाद गीता ज्यानिय यग्य ससंग संगोश्टी का 17 दिसंबर को गय आता 11 बजे से शाम 6 बजे तक गयतरी सक्ति प्रिंट कंजई का 41 वार्सी कुस्त्व मनाए गया इसके पश्चाद वीबिन संसकार संपन करवाए गये यहमं वैदिक मंदोचारण के साथ ही पाच कुंडे गयतरी महा यग्य का आईजन किया जिसका संचालन मात्र संस्ता शान अकिल भारतिय बाग आकलन 2022 के फेस वन डेटा कलेक्शन कारे के तरती शरण में बालाखाट बन वरत के अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटु में दिनांग 15 से 17 दिसमा 2021 तिन दिनों तक बाग तेंदुआ एबम अन्य परभक्षियों के साक जुनने का अभ्यास संपन हुआ बालाखाट को टाइगर जिला एबम प्रदेश को टाइगर स्टेट का दरजा बनाय रखने की द्रश्टी से बनन वरत्य बालाखाट अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के यहां आक्डे अत्यनत्य सराहनिये है बसस्टेड की यातायत विवस्ता को दुरुस करने और बसों के एरधगिर्ध घुमने वाले आटो के जमाऊड़े को विवस्तीत करने के लिए कुछ महापूर्व यातायत पुलिस के दबारा बस स्टेंड गौठान के सामने जक्की जगह को आटो संचाल को को स्टेंड लगाने के लिए दी गई थी जहां आटो चालक स्टेंड पर आटो खड़ी कर सवारी को ढोने का काम करते थी अब यातात पुलिस के द्वारा स्टेंड के लिए दे गई उस जगह को खाली करने के आदेश नगरपालिका के द्वारा जारी किये गए जिसमें मुख्य नगरपालिका अधिकाडी 37 मरसेनिया ने स्वैम बस स्टेंड का निरेक्षन कर उक्त जगह से आटो स्टेंड हटाने की निदेश दिये जिससे आटो चालक काफी नाराज है उन्होंने आटो स्टेंड के उक्त जगह को खाली न कराए जाने की मांग लेकर नगरपालिका में एक ग्यापन भी सुप है आटो से नहीं हो रहा है आज की देट में यह चल रहा है कि हमारे पीछे गवर्मेंट ने उनको सागन बन इस्तित में उनको 15 साल से जगह दे चुकी है आखर की जगो 15 साल से उधर दे चुकी है क्योंकि यह जो है कि खेत खली आने वाला मामला है साल में एक बार भरता है मंडाइन भरती है उसके लिए अब पहले जो था मतलब 15 साल पहले यह अपने बश्टेंड में चल गया पहले आबादी उतनी नहीं थी आज की रेड़ में आबादी इतनी बढ़ गई है कि यहां पर अखर का मंदिर नहीं चल सकता लेकि मंदिर के पीछे राजनीती चला आ जा रहा है अच्छे यह बताइए आप कैसे कह सकते हैं कि यह जगह जो है गौठान की नहीं आपके पास ऐसा क्या प्रमाण है मेरे पास में एस्पी आपीस क्लेक्टर आपीस ऐसा करके पूरा केलदा नक्सा है मेरे पास में अच्छा निकलवायें कि निकलवाया उसमें तो टोटल नजुल सीट बता रहा है जबके मंदिर का जो पथर रखा था तो उन लोग ने प्रेसर दे कर उस समय उन लोग ने अपने कलते जो उधर है इस्टर अच्छा जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी कलेक्टेड में एक बैठक हुई थी उसमें कहा गया था कि आप अपने आटों को पिटनेस कराई है और उसके बाद आपको आपको आटो इस्टेंड खोल के देंगे अभी क्या हुआ इसमें आपने अपने गाड़ी के पूरे ओके करा लिए है और वाला मीटिंग में बोला गया था कि आपको इस्टेंड भी मतलब विस्व कराए जाएगा तो हमको इस्टेंड भी अभी दिया नहीं है अच्छा जो आप पूराना इस्टेंड थे अब उहाँ से भी अठा रहे है आब पर आपत्ति गोवաरी समाच के द्वारा लगाई गई है। उन्होंने इस्पस्ट कर दिया है कि उत्म इनगर्पालिका के द्वारा नहीं दी जाएगी। पूरा मामला यही है कि अलब लोगों ने मेरे को आके आनो आटो वालों ने सायरे डॉकुमेंट्स पिखाए है तो बहुते वाले वी आपक्ति आ रही थी कि यह आटो वाले लोगों के लिए जगे आ रचित रही है आप अना उस्ते लगाई जा रही है अगर वो आपके पच्छ में आता है तो उसे साफसे पर अब लोग यह जादा आपती ने करें अभी सर जैसे की आटो वहीं लग रहा है या क्योंकि ने सीम हिल्वाइन में भी जानकरी आ रही है तो अभी क्या आटो स्टेंड वहीं रहेगा या तो पुनकर वहां लगा अगर वहां लगा वह सुटम ने उनको इदायक दिए और दोदेन में लगा या याँ जाज आज आती है तो फिर अगर आप आया जाता है यहां पर आटो स्टेंड लगा जाना उच्छ तर दो पेंशन दिवस के उसर पर नगर के कमला नेरू हॉल में पेंशनस अधिवेशन का आयवजन किया गया मद्यवदेश पेंशनस एसोशेशन के दबारा आयोजीत अधिवेशन में जिले भर से आए पेंशनस ने अपनी बेभीन मांगों को लेकर शर्षा किये जिसमें उन्होंने अपनी साथ सूत्रे मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर कारेले में एक ग्यापन सोपा जिसमें उन्होंने उनकी समस्त मांगों को जल्द से जल्द पूरा की जाने की भी मांग की आयोजी तिस कारक्रम के संदर में की गई शर्षा के दौर आन्वाद्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिला धेक्ष बीयल उपवनसी ने बताया कि सरकार के दवार अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके लावा केंद्र के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहे है आज का कारक्रम जो है 17 डिसरिवर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला अधिवेशन है इसमें हमारे दिले के समस्टनर्स पतिनिद्यों के साथ यहां फ़स्दित होंगे और हम पेंस्टनरों के सम्मन में लंबिट मांगों पर चर्चा करेंगे उसके पश्चात जैसा कि हमारी परंपरा है कलेक्टर महुदाइब के माध्यम से मानने मुख्यमंत्री मानने वित्मंत्री मत्र प्रदेश रासन को ग्यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि 2006 का 27 मैने का एलियस 2008 का 32 मैने का एलियस और हमारे मत्र प्रदेश के पेंशनरों को मेटिकल स्वीदा इकिस्ता भत्ता के रूप में प्रतेक महा के साथ 1000 रुपए दिया जाए ये पेंशन के साथ मनाते हैं कि यहां रुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश कबर खुश कबर रोटरी क्लब आप वालग हाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तद्वावधान में जलेवासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्सव व्याप मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे पारिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्सव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कंपनियों के उत्पादों की विशाल श्रंखला ग्राहक वित्रक और निर्माता के मत विशाल शरंखला बच्चों के लिए आकर्सक जूले और सांसकतिक कारे करम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक समय अपरान चार बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकासर इस्कूल खेल बैदान सर्चित आउस रोड बालाखाड आपके इंटजार में अगर आप टेली जानते हैं तो आपके लिए धेरुजाब कर रहे हैं इंतजार जिहां ये सच है कोई सपना नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइम टेली वित जीस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कम्प्यूटर टेली कंपनी बैंगलों से मानता प्रात जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के ने लाइफ एकांटिंग और जीस्टी की ट्रेनिंग एकांट्स ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थां अनपूर्णा कम्प्यूटर पता है महाविर फरनिचर के बाजु में गोंधिया रोट बाला घाट मश्रूम एडी पाउडर और इंडिन मश्रूम एंड फूड प्रोड़क्स पस्तोत करते हैं मश्रूम एडी सूप पाउडर अब एक नए आकशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्ली की इम्म्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से पाईता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अविश्य अपनाएं और अपने और अपने परिवार का स्वास्ते बढ़ाएं मश्रूम एडी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपत करें अकाल म्रसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े वो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिले वर्सियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 जिन शनिवार को नए साल की शुरूआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोस्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्यमन करते हुए माकाली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादूं से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्तिती दव्जिकरा कर पुनलाव अर्जित करे निवेदत महाकाल सेना बबब सेना कालों के काल जै बाबा महाकाल पद्मे सिटी केबल के सम्मानिय भुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पद्मे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए क्यू आर कोड चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटिकेबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइग बुक्तान ना करे ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों के ओर शादी का प्रलोबन देकर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुसकंद कर उससे गर्भवती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिन सुनवाई करते हुए पास को एक बालाखाट के विशेश नायदी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाओ निवासी 26 वाशी आरूपी युवग धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए 10 साल का ससम्रकाराबास और 5000 रूपई के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है महीं अभियोक्ती को प्रतिकर रासी के रूप में 46 लाग रूपए राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्राक्त जानकर के नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाओं में 17 मैं 2017 की सुबह दस बजे एक नाबलिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात कहिकर घर से निकली थी जो देर श्याम तक मामा के घर नहीं पहुँची और ना ही महस्वैम के घर वापस आई वहीं मामा के गाओं बहे गाओं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नाबालिक लड़की के वार्ड नमबर चार छोटा गुंदिया स्थीत एक किराय के कमड़े से दस्त्याभी की गई थी जहां फुस्तास में नाबालिक लड़की ने राम बुड़िया गाओं की धर्मिंद नेवारे नामक युवक से तीन वर्ष का प्रेम संबंध होने की बात कहीं साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिंद ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दूर्गा मंदिर में शादी की थी नावलिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो और 5 अबलिक 6 पासको 8 का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रसुत किया था इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पैरवी प्रभरी जीलाव अभियोजन अधिकारी सरीतर ठाकूर के द्वारा की गए थी केंदरिये रिजर्वा पुलिस बल सेंटरल जून कुलकाता महानिदेशक नितीन अगरवाल शुकरवार को अपने अलप प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालाहाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउंड हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाई रोड भरवेली इस्तीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलप प्रवास में CRPF 123 बटालियन भरवेली और सुनेवान इस्तीद बटालियन की F कमपनी परिसरकार निरक्षन किया दोनों जगह किये गए इस निरक्षन में उन्होंने CRPF बटालियन के दवारा की जारी परिचालनी डूटी का जाजा लेकर अन्य गति विदियो के जानकरी अधिकारी उसली महीं उन्होंने CRPF के जवानों से मुलाकात कर नक्सलाइच छेत्रों में डूटी के दोरान विश शितकाल के लिए टाल दी गई है आपको बता दे कि इसके पूरू जिला पंचयात अध्यक्ष के आरक्षन की प्रक्रिया 14 दिसंबर 2021 को करवाई जानी थी जिसकी तारिक बढ़ा कर 18 दिसंबर 2021 कर दी गई थी लेकिन 17 दिसंबर की देश श्याम को ही एक आदिश जारी किया इसमें इस बात का उल्ले किया गया है कि अपरहिहारे कारणों की वज़े से जिला पंचयात अध्यक्ष के आरक्षन की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है आगामिती थी तैय होने पर सुचना दे दी जाएगी किस बात का उल्ले के आगया है कि क्यों न इस लापरवाई के लिए उनकी तीन वेतन वर्दी रोकी जाए इन करमचारी को साथ दिनों के भीतर अपना स्परश्ट करन प्रसूत करने के लिए कहा गया है अगर समय सिमा में संतोज जरनाग जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की जाएगी हट्टाधाना छेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम साल्टे का चौक सोसाइटी के पास गुरुवार की देर रात एक अग्यात वाहन की ठोकर से मोटर साइकल में सवार करनापूर के बारा निवासी 21 वश्य अंकित विशेन और 25 वश्य कार्तिक रहंगणाले की मौत हो गई प्राव्त जानकर के नुस्तर अंकीत और कार्तिक दोनों साल्टे का किसी काम से आई हुए थे जब रात करिब 10 बजे मोटर साइकल से अपने घर वापस जा रहे थे उसी दर्मियान साल्टे का चौक सोसाइटी के समीब किसी अग्यात वहान ने उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी अग्यात वहान की ठोस इतनी जबर्दस थी कि अंकित की घटना स्तल पर ही मौत हो गई इस हाथ से में कार्तिक सर्म पर भी गंभी चौक उटाई थी जिसे गंभी रहस्ता में 108 MLS के माध्यम से उप्षार के लिए जिला अस्पताल में भरती कराए गया जहां उसकी गंभीर हालत को देखते हुए चिकिस सकों ने प्रात्मी उप्षार के बाद उसे राथ में ही गूंदिया रह पर गर दिया गया था जिसकी रास्ति में ही मौत हो गई उधर मरतोकों की सुचना मिले पर अस्पताल चोकी ने धारा 176 के ताहत मर्ग कायम कर पंचनामा सहीद अन्य आवश्य करवाई की वहीं दोनों मरतोकों के शव का पोश्माडम करवा कर शव अंतिम संसकार के लिए उनके परिजनों के सुपूर्थ कर दिया गया है नगर के पुलिस लाइन में मनाय जाए रहे हैं पुलिस स्थापना दिवस के अउसर पर शुकरवार को डियाजी अनुराग शर्मा की प्रमग उपस्तिती में जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट कर उन्हें सलामी दी परेट कमांडर आर आई वाइकर के नेतरत में यातायत और महला पुलिस बल सहीद आठ प्लाटून दल पुलिस बैंड स्वान दल ने परेट की प्रस्तूति देकर डियाजी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अभिश्यक तिवारी को सलामी दी कारेकरम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकारियों ने परेट में शामील प्लाटून दलो को आवश्यक दिशा निदेश दिये आज इस इस कारेकरम को लेकर की गई चर्चा के दोराण रियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बारसिक निरिक्षन के तहत पुर्व से निर्धारित कारेकरम के अनुसार वे जिला पुलिस कारेले, पुलिस अधिक्षक कारेले, SDOP कारेले सहित विभी ने थानों का निरिक्षन कर महा संचारित गती वीदियों का जाय जा लेंगे वे इस बात का निरेक्षन करेंगे कि पुलिस की परंपरागत रूप से कारे प्रणाली के अनुरूप विभीन जगों में कारे हो रहा है या नहीं नियम के अनुसार कारे किये जा रहे है या नहीं और रिकार्डों का ठीक से संग्रहन किया जा रहा है या नहीं इस बात की जानकारी लेनी की पूर्व, उन्होंने पुलिस स्थापना दीवस के पहले दिन परेट का निरेक्षिन किया जिससे विवीन थानू से आये जमान शामिल हुए, आज किये गए निरेक्षिन में परेट का स्थर संतूर जनक रहा पुलिस लाइन में आईजीत परेड निरेक्षन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी, सुपरवाईजर, अफिसर, आईजी, डियाईजी, विपिन थानूस से पहुँचे थाना परभारी सहित, जिला पुलिस बल, महिला पुलिस बल, स्वान दल यातायत के जवान भी शामिल पाले प्लतों आपे लेज लेज पुलिस बल, आमे लेज बल, आमे लेज़्! टॉणति पालाजवा YEAH! कि fluffy डालाजव सेंट झेलगाफता है! कि में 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 में, कि में में, उपालाज चुेफटर्पया सांगी, कि मिलुंखलman कें से विलोंह भिलों समये, कि मिलुंव . कि मुट घंट मुआ व OB कि यह वारशीक निरिक्षण का एक कारक्राम होता है जोकि पूरू निल्हारित होता है जो वरिष रधीकारी रहते हैं जिले के सुपरवाइजरी ओसस अईजी डी आइजी अदीजी साहिप जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षण होता है तो इस वर्श मेरा ब अधिन आज परेड यहां पर ली गई इसमें पुलिस अधिक्षक कारेला होता है निरिक्षण होता है पुलिस लाइन का निरिक्षण होता है थानों का निरिक्षण होता है देखने के लिए होता है कि जो पुलिस का जो परंपरागत तरूप से जो कार परणाली है उस पर किया रहा है कि ने किया जा रहा है नेमा नुसार कार हो रह犯 lend कि नहीं हो रहा है कोरोना की दूसरी लहर समाथ होने के बाद अब एक बार फिर से प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिसे देखते हुए शासन प्रसासन के दबारा समय समय पर गाइड लाइन्स भी जारी की जाड़े इन आकड़ों में लगातार हो रहे व्रद्धी को देखते भी शुक्रवार को पीजी कॉलेज एनिस व्याई की पतादी कारियों ने अन्य चात्रों के साथ पीजी कॉलेज प्रभंधन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्याले में आगामी समय में आज जित होने वाली आफलाइन परिक्षा को रद्ध की जाने की मांग की गए अभी हाली में जिस प्रकार से प्रदेस में कोरोना के केसों में लगातार वर्द्धी हो रही है ऐसे में चात्र चात्रों की आफलाइन एक्जाम कराना उनके स्वास्त के लिए बिलकुल अनुची थै इसलिए आज बालागाट NSY के द्वारा चात्र चात्राओं के स्वास्त और उनके हितों को घ्यान में रखते हुए माविद्याले के प्रचार को ग्यापन साउप्सर उनसे आमांग की गई है कि आफलाइन एक्जाम ना कराकर ऑनलाइन एक्जाम कराए जाए जिस्ते की चात्र चात्राओं का जीवन शुरक्षीत रहे और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या और ऐसी कोरोना जैसी गंबीर मामारी का सामना ना करना पड़े त्रेस्तरी पंचा चुनाओं में जैसे जैसे नामांगन फॉर्म भरने की अंतिमतारी करीब आते जारी है वैसे वैसे इस कडाके की ठंड में पंचात इस्तर की राजनीती का पारा उपर शर्ता जा रहा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई तो चौथे और पाचवे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याश्यों में नाम निदेश्यन फॉर्म जमा करने की होड़ लगी रही शुकरवार को यहां आकड़ा गाड़ी के मीटर की तरह तेजी से चलतरा और शाम होते तक दो सेकड़ा को यहां पार कर गया चलिए आपको बता देते हैं कि जिले के भीतर कब कहां किस चरण में चुना होने वाले है तो प्रथम एवं द्यूती शरण में विकासकन बैयर, परसवाडा, वारसविनी, खैलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 675, 152 जनपत पंचात के सदस एवं 19 जिला पंचात सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबंधी छेत्रों के रिटर्निंग ओपिसर के द्वारा निर्वाचन के अधिसूचना जारी कर दी गई है इसी कड़ी में नाम निदेशन पत्र जमा करने के पांच में दिन 17 दिसंबर को पंच के लिए विकासखन बईयर से 19, परसवाड़ से 28, वारसविनी से 32, खैलांजी से 49, लांजी से 12, किरनापूर से 39, एवं विकासखन कटंगी से 29, प्रत्याश्यों नाम निदेशन पत्र जमा किये है इस प्रकार सरपंच पत के लिए विकासखन बईयर से 29, वारसविनी से 6, खैलांजी से 19, लांजी से 10, किरनापूर से 20, एवं विकासखन कटंगी से 5 प्रत्याश्यों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है 17 से राम गुमार नकपूरे एवं छेतर कमांग 20 से टामेशर पत्ले ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है इस प्रकार 17 दिसंबर को 5 के लिए 188, सरपंच पत्र के लिए 73, जनपस सदस्यों के लिए 16 अवं जिला पंचा सदस्यों के लिए 5 प्रत्याश्यों के द्वारा नाम निदेशन पत्र प्रसूत किया गया है नाम निदेशन पत्र जमा करने की अंतिम्तिती 20 दिसंबर 2021 रखी गई है देश शाम को राजज निर्वाचन आयक के द्वारा एक और आदेश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामने दिनों की तरह नाम निदेशन फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी मिया रुकते एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजीर होते हैं 99 प्रतिशत मेचिंग के साथ मेचिंग की दुनिया में जले का जाना पैचाना राम वर्दमान साडी भंडार जी हाँ वर्दमान साडी फंडाल में है मन मोह के दुपट्टे, दुले का सूट, दुलहन के लाचे, बनारसी सिल्क साडियां, दुलहन चुन्मी, साफा कपड़ा, बांधनी साडियां, रेमन्स या राम और तुल्सी जैसे ब्रांडेट कंप्यों के पेंड शर्ट के कपड़े, ब् पातल, वायल, निवार, साथी, सभी हैंड लूब, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंबल, मच्छरदानी, सोफा कवर, सेट, कंपाटर, एसी कंबल और परदे की भव, विशाल, रेन, इसके अलावा, मेचिंग की विशाल शर्कला में, फैंसी नेट, ब्रोकेट, आरगेंजा पापलिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाई दोर का रूबिया और जार्जेट का अद्बुन संग्र, इसके अलावा, अगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथी, टेंट कपडे, दरी, चटाई और कार तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी घंडार, आडवानी कंप्लेक्स, श्याम काकिज के सामने में दोट भालागाट, प्रोप्राइटर विमल उमार बोत्रा, शांदार कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए श्री शिबदार्त कलेक्शन लेकर आया है, एक से बढ़कर एक ब्रांडेट कंप्नियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन, जहां आप पाएंगे बोहिन की साडिया, दुने का तूत, शिरवानी डिजाइनर साडिया, शा शिबड़ा, सियराम, रेमंड, विमल जैसे ब्रांडेट कंपनियों के पेंट, शर्ट, सीशर्ट, कॉटन पेंट और फिंशी शर्ट भी शांदार श्रंखला इसके अला हुआ, नाव और फापल, वायल, बेटशीट, चादर ब्लांकेट, भूती और टाविल, साथी फिंश कुर्टिया, प्लाजोफेट, शरारा, घरारा, सल्वार फूट का शांदार कलेक्शन, यानि शांदार कपड़े मिलने का एक मात्र विस्वसमी है, इस्थान, तो चले आईए, श्री शिदार के कलेक्शन, राजगाट चौप, गुबी चौप वाली दली, बालागाट, ब्रांडेट कंपनियों के कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए, शहर का पसिद्ध जगमगाता नाम, अभी नंदन फॉशन, जहां है, मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर, और स्ट्राइब जैसे मशूर, ब्रांडेट कंपनियों के एक से पढ़कर एक, आकरशक और श्रंखला, साथी दुले का सूट, शीरवानी और कुर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्रंखला, आकरशक अंडर कार्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खुब सूरत जैकेट, जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम, अभी नंदन फ बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभी नंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवं इस्टिट्यूट, प्लेटफार्म फार, यूथ, बेंक, एससी, रेलवे, आरक्षक, वनरक्षक, आईटियाई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर पाँच वर्सों से, सरवाधिक सिलेक्शन का रिपॉर्ड, इसके अलावा, सेपरेट स्पेसल बेक्ष पर, आईबी, पियस, पियो, क्लर्क, आरारबी, आरबी, आई, स्बी आई, स्पो, एंड, स्टेनो, ग्राफर, मैट्स और रिजिनिंग के स्पेसल बेक्ष, दस वर्सो को ज्यांद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी सुईदाओ का लब्द है, जादा जानकारी के लिए शीग्ष संपर्क करें, मल्टी टैलेंटेड मिस्टर राखवेंद्र मिस्रा सर, डारेक्टर, यूम इंस्टिटूट, डाक्र महाजन के सामने, सहरा फोटोकाप के बाजू में सरकिट हाउस रोड बालत रखेंगा इस अंदर में मांपुणा मंदिर टर्ष्ट के बताधी कारंव के दबारा, अनन्न पुणा मंदिर प्रांगन में पत्रकार वार्ता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया, कि यहां पूरुवसे, जो मां अन्न पुद्र था, महां 110 वर्ष्क हो गया था जरजर होने के कारण नए मंदिर का निर्मान किया जा रहा है जिसका कारे लगफ़क पूर्णता की ओर है भवे प्रान पतिश्टा का कारेक्रम आयजन कर मातारानी को नए मंदिर में विराजित किया जाएगा उसको बहुत ज़्यादा प्रचाइद करेंगे जिले भर में, महराष्ट में, गोंदिया में, नाकपुर में जहां था हम लोग से प्रचाइद करेंगे और लोगों को इस पूरने लाब में सामिल करेंगे हमारा उद्देश मंदिर जब जरजर हो गया था उसको बचाने के था तो पूरी तरह से उसको विसजित किया गया हमारे आर्केटेक्ट आलोग नेमा जी ने इसमें एहम भूमी का निभाई क्योंकि मंदिर की मूर्तियां महां से विस्थापित करना बड़ा कठिन काम था और धार्मी के रूप से लोग ये भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे तो उस सब को हमने लोगों से प्रकांड विद्वानों से सला करके पूजा पाठ करा कर माता जी को उनके कक्ष में विस्थापित कुछ दिन करी विस्थापित किया दस जुन 2019 को विदिवत भूमी पूजन कर हम इसको निर्माण को कंप्रीट करनी की लोग है उसके बाद उजयन में एक है और एक बालागाती में इस सौ साल से पुराने अनपुर्णा मंदर यहां पर है अनपुर्णा मंदर जिले में मेरे खाल से एकी मात रथा और बहुत कम पाए जाते है मगर अनपुर्णा मंदर के इस मंदर के मामले में कहा जाता है कि यहां का अन जो माता जी को अगहन के महीने में जो अनाज मिलता है वो अनाज अपनी कोठी में ले आकर डालें तो जीवन भर आपको धन्य धान की कमी नहीं होगी बहुत की सिद्ध पीठ है माता जी कई चमतकार देखने मिलते हैं जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिवसी कारेक्रम होने वाला है ये बहुत भवे प्रान प्रतिष्ठा का कारेक्रम होगा मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूं कि जब भी समय मिले कम से कम एक बार आके इस मंदीर में जब प्रान प्रत प्रतिष्ठा के करेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनंद की अनुगूतियों कि शहर का गंदा पानी गंगा नगर और जाकपुर घाट के रास्ते ही बैंगा नदी में नहीं जाता है बलकि शहर के अन्य छेत्रों के जरी भी दूशित पानी बैंगा नाले के जरी एक गंगले मंडे के समीब से होते भी वैंगा नदी में जाता है शहर का गंदा एबं दुशित पानी बैंगा नदी में कुछ मैनों से नहीं बलकि पिछले कई वर्सों से लगातार जा रहा है लेकिन इस ओर अभी तक किसी के द्वारा ध्यान नहीं दिया गया गंदे पानी के अकारण सभी लोगों को परिशानी है और सभी के त्वारा कुछ बहतर विवस्ता बना जाने के लिए कर बाद भी कई जा रही है हमने यह जाने का प्रयास किया कि गोंगले मंडी के समिफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है इसके परताल करने पर पाया गया है कि महाँ पानी हनुमान चोक्स की और से नाले के जरिये जोकी नर्वदा नगर से टेगोर मांटे सरी स्कुल के आगे नाले से कोसमी बंदर जीरिया से होतु भी ये महाँ दुशित पानी आता है यहां भी बताये गया कि मंदर जीरिया के पास एक पुल बनाये गया है जिसके नीचे से उचाई अधिक होने जाने के कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण महाँ गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुरगंत के पुरी डूब रही है, अभी तो यह फुला मौसम होगे फिर भी डूबा हुआ है, बारिष में और ज्यादा रूप जाता है, पुरा उपर तक यह टेकरा गूँजाता है, तो यह जो बनाए है यहाँ पर यह गलत बनाए है। इसको कुछ करना था, अभी पुरी रोड जाके वहाँ ख्तम होई यहाँ जा रहा है। मदे में को जाना चाहिए क्या होना चाहिए। इसके लिए परसासन को कुछ करना चाहिए? मतलब इसके लिए कुछ प्राइंट अगर बनाना चाहिए? अबर शुद्द करके भेज़ना चाहिए? बैदबूर भयान कर जाती है इसमें, घर तक आती ही बदबूर और बर्साद में क्या एस्थिती रहती है? बरसाद में चलने फिरने की बहुत दिक्का जाती भी है पूल की इस तरफ में कितने साल से बहुरा है यह नाला यह तो कम से कम बया कई वर्से से ने कहीं वर्से से ने पहले क्या पूल ने बना था ना पानी पास हो जाता था पहले कच्छी रोड थी कम से कम 12-15 साल हो गए हो यहीं वर्से वह हैंक करता है हूना क्या चीजय यह फैसा को मुटी में पास हो जाग तो यह चूर्दध करके नियुक्षिक श्याहत यह समस्तय है मुल्च वर्बू करता है और जो खता है पाणी कि इधे में खेता है और जो थे गंदे में जो पन्याजेट करता है याल कि करदें पर इस तरफ सेयदा नियुक्त जाता है उत्रव से पुरह सिंदेट आता है, राता तो यह पानी आगे कहा जाता है पूरह दोसीद पानी यह इन ञे मिलता और नी नगी परने प्रेदम गोमले ईसे समाप तो चाट लांतों उसमें मिलता है, ते त Stein पानी का कोई उपयोग में लेता है कि यह खेती वाड़ी लितनी है वाई इसके सम्मद में चर्शा करने पर वाड नमबर 30 के निवर्तमान पारशद राजस निलारी ने बताए कि यह बाद सही है कि नगर के पांस से छे वाड़ो का गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोसमी बंदर जिरिया होते हुए बैंगांगा नदी में जाता है सरकार की भी योजना है कि शहर का गंदा पानी नदी में न जाए सरकार ने इसके लिए कुछ करना चाहिए वाटर ट्रिट्मेंट प्लांट लगा कर गंदे पानी को नदी में जाने से रोकने चाहिए गंदा पानी जादा दिनों तक जमा रहने से विमारी फैलने का भी डर बना रहता है लेकिन नाले में क्या है या उसमें जब नाला पन नारा का निर्मान ते लेकर नाले का निर्मानन कर दे करा घड़ें अगे-क फूलीयग करा तो पानी परभता है.- तो यहाँ का और भिख की ज और दूसरा पाइंट यह है कि जो नहर बनी हुई है कोश्मी छेति की शेमा में, नहर के पास भी दो मोंगे डाले गए हैं, वहां पर अभी तक पुल नहीं बना हुआ है, तो वहां पे भी जिल्ली जम जाती है और पानी की निकासी धरे-धरे होती है, यह निकासी होती हुए स अब इसके लिए तो प्रशासा सोचे की कैसा कर सकते हैं, और अभी सरकारी की योजना भी है की सहर का गंदा पानी नदी में न जा, अब इसके लिए सरकारी कर सकती हैं, जो करना है जिसको देखती हुई प्रदेश शरकार के दवारा व्यवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परनतु बारा सुनी में कुछ अलगी हालात व्यवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे हैं जहां पर कई प्रकार की चीजे देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भया बहा इस्तिति के बाद प्रदेश शासन शेत्री विधायक के दवारा 12 सुनी अस्पताल को ऑक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के दवारा गद दीनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कर रही कंपणी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनियर्स के दवारा आया अक्सिजन प्लांट को तयार किया गया परंतो शालू होते ही जो पाइपलाइन विछाई गई थी उसका लिकेज टेस्टिंग में समझ आया जिससे कारे की गुनवत्ता पर प्रश्चन चिर्ण ने लग रहा है सिविल अस्पताल में देखने में आ रहा है कि मरीजों को ओमिक्रॉन वेरियंट को लेकर एक अलग ही देस्ट का वातारन बना हुआ है इसका असर यहां भी है कि OPD सहीत भरती वाड़ों में भी सन्नाटा पसरा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे है ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रवेश पर प्रवेश पर प्रवेश शरकार के दबारा गंबिरता दिखाते हुए पूरे प्रवेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर सभी अस्पतालों को मौक डिल करने की बात कही गए थी परंतु स्थानी स्थर पर देखने में आ रहा है कि किसी प्रकार की मौक डिल नहीं की गई यहां तो हालात है अस्पताल के इसके लावा आम जनता के क्या हाल है इस विशे पर वे क्या कहते है चली जानते है हाँ जैसा कि मालूम है कि ओमिक्राण है और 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 काफी खतरनाक सिद्धो हो रहा है और इसको लेकर कि व्यापक तया रही है उसमें भारी कमी नजर आ रही है चैसे की कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वाराव सुने में पहले था वह भी किस अवस्था में पढ़ा है निर्जीव अवस्था में पढ़ा है दूसरा आक्सिजन प्लांट चालू है या नहीं है और इलेवन केवी का सप्लाई जो होना स्वास्तों सुविधाम को लेकर के नगर में जो यवस्था है वह अभी इसको संतोष जनक तो नहीं कहा जा सकता है जिससे पिछले बार भी हमने कोरोना काल में देखा तो उसमें बहुत निर्दोष लोगों की जान गई आक्सिजन के अभाव में और अभी भी जैसे अभी आगया है हम देख रहे हैं प्रदेश में और अभी जिला क्लेक्टर मोदे ने भी बैटक लिया है तो अब वेवस्था दिख रही है गात्री कालीन भी यहां पर डाक्टर की तो अच्छी वस्था नहीं है कोविट सेंटर जो है आमेट करवहन का उसके भी बहुत बुरे हाल वेवस्था नहीं गयाने अभी आज की स्थिती में कोई प्रशेंट दोके से दी मिल जाता है तो उसके लिए प्रशासन नहीं वेवस्था कहां कि वो तस्वन में नहीं आ रहा है पुरूलिया वेरिंट आया ने इसको लेके तो जो दैसत पहली हुई है और नहीं वेरिंट वेरिंट आया है वह इतना खातरना कशाभी थोने वाला है अगा तो के प्रशाफ से हमारी सरकार ने सारे ओस्तृ स्सकरा ने सारी व्यwegen जाने का प्रशा बनान ने के प्रह जिए पर इस बात कि अव्द कराया गया थि आज अपने हिसाब खिताब क इसार का यहां व्योक्त लगा के चल रहा है, नाब भीड भार पे कोई नहीं अंतरन है, बड़े-बड़े कारेक्रम हो रहे हैं, बड़ी-बड़ी भीड जमा हो रही है। अपको नजर आती है। इस तरह पर हमने अभी अक्सिजन प्लान चालो करवा दिया है, इस दिन हमारे मानिनी विदायक प्रदीम जैसवाल जी के साथ हमने हास्पिटल का दावरा गिया था, हास्पिटल में हमने अक्सिजन प्लान को तहियार कर दिया, पुरी द्रजे उसका ट्रायल हो चुका है, जावर की व्यवस्ता भी हमारे दोरा कर दी जाई है, 24 घंटे वह यहां वारसनी शेहर के लोगों के लिए उपलब्द रहेगी, तिसरा सासर प्रसासन से हमें चाहते हैं, इन लोगों में आवर्नेस नहीं है, इनको जागरत करने के लिए मास्क भियान चलाना चाहिए, सारी लोगों में कोरोना की तिसरी लहर का खौब भी नजर नहीं आ रहा है, इतना ही नहीं लापरवाई भरतते हुए कोरोना की तिसरी लहर को दावद भी दे रहे हैं, अब भी लोग सतर्क नहीं हुए तो कोरोना की तिसरी लहर अपना प्रखोब दिखा सकती है, लालबरा मुक přیự žींट्री yn př Bre Pradhyck vn वहर की रोगत्राम की तयारी की समझ में पद्मेश 247 की टीम के द़्ारा जानकारी ली गई स्वारस सिभाक के द्वारा बताया गया कि कोरोणा की तीसरी लहर के लिए बेपडरी तरह से तयार है और मरीज के आने पर पुना कोविट सेंटर महाविद्दल कन्या छात्रावास में प्राराम कर दिया जाएगा जिससे एक प्राचिन मुहौरा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है हमें अभी तो ऐसा लग रहा है कि कुरूना के प्रती जोगों की जागरूप का खतम हो गई है और हमें सासन के गाइडलाइन और क्रोना प्रोटोकाल की साथ से चलना पड़ेगा जैसे उसमें कहा गया है कि सोचिल डिस्टेंसिंग है और हंडिड परसेंट वेक्सिनेशन होना चाहिए और मास्क का प्रेयोग होना चाहिए परन्तों समाध में ऐसा महसूस नहीं हो रहा है अभी हम साधियों में भी जेख रहे है तो हज्जारों की संख्या में साधियों में भिल्ड इखटी हो रही है जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधि लगाने के लिए लोगों को बीमारी उकर्टोल करना है तो मास्क लगाना जरूरी है लगभग 90 लोग बिना मास्क के रहते हैं लोगों को मास्क का बेनी पिटनी मालूम आज का मास्कों लोग डेकोरेशन के रूप में लगा थे हैं जबकि मास्क चुन फेक वाला और अच्छा मास्टोल नहाई वेरियंट आया है भी जो आजकी डेट में 99 पेसेंट इंडिया म उसके हो चुके हैं जूकि डेल्टा प्लस से कम खतरनाक है इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और पेसेंट उकता जंबी रवस्था में नहीं जाता चुकि इसके साथ में सबसे बड़ी समस्ट है कि यह डेल्टा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्ष्य में इंफेक्श इस बार तो विधायक निदी से 40 मशीन आई थी और साय तो सम्भावना है कि और आ सकती है और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी के स्तर पे जो चंदा करके मशीने लिए थे वो भी हमार पास विवस्थित रखी हुए तिसरी लहर को लेकर स्वास युभाग को सतर खोने के साथ ही तैयारी प्रारम कर दिन दिन चाहिए जिससे समय रहते तिसरी लहर को नियंत्रित किया जा सके धूल का रही ऑक्सिजन मसीन कबार में पड़े ऑक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लहर की भी संतबाई को देखते भी लालबरा में विधायक निदी से 46 ऑक्सिजन मसीन एमम समाज सीवियूं के दबारा 17 ऑक्सिजन मसीन सहीद 50 बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में स्थित महाविद्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्थाई रूप से बनाया गया था जिसमें कोरोना संक्रमिद मरीजों का उप्चार किया गया किन्टो धिरे-धिरे कोरोना बीमारी खत्म होने के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बन कर दिया गया हमारे तरफ से कोविट सेंटर चात्रावास पीची क्वालिज में कोविट कीर सेंटर की जाएगी इसके सार में ऐवाम बैड की पूर्था तीज बैड अक्सिजन बैड की वैश्टा अपलब्थ है वैड एवाम चालिस ऑक्सिजन कंसेंट्र विधायक निदी के दौर्ण हमें और प्राप्ट हुए थे अभी श्राशन के महात्याम से 5 ऑपस प्राप्ट हो चुक्य है तोटल 45 ऑक्सेटर अभी उपलब्द है साथ ही 5 ऑक्सिजन स्लेंडर हमें उपलब्द है यह तीसरी लहरा आती है और ऑक्सिजन की और आफ़कता पड़ती है तो चीला अस्पताल वाला घाट में ऑक्सेजन प्लाइट के मात्याम से हमें ऑक्सेजन की वैस्ता कराती जाए इसके साथ ही पूर में समा से भी संस्थाओं के दौर ऑक्सेटर दान किया गया था वो सेकेंड लहर के पस्चात उन्हें वाफिस कर दिया थे अभी तैयारी हो ल गुरुबार की रात को बाला घाट गोनिया रोर पर हुई स्टरक खास्ते में बाइक सवार दो यूकों की हुई मौत करिणापुर्थाना के अंतरगत बारा निवासी 21 वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहंग डाले रात को साल्टेगा से लोग रहते वापस अपने घर बारा अग्यात वहां ने मारी टटक कर घटना सल पर हुई थी अंकित की मौत इलाज के दोरान कार्थिक ने ग कर दो पसितर रहे पुलिस के अला अधिकारी कि मद्यपुदेश के भीतर होने वाले तります 35 चुनाओं और नगरी निकाँ चुनाओं के लिए नयाले ने दिया आदेश ओबी सी आरक्षण किया समाप्त OBC आरक्षे सीटों पर सामने सीटों की तरह होगा चुना देवी तालाप पर NGT ने दिया देश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अर्थिक्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राजी शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक रही लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोडा गाउं की दो दरजन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततों पर कड़ी कारवाई की मांग ने शुदाई की पदादी कारियों ने जहटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच्षार को सोपा ग्यापन कोबिड-19 के प्रकवपो देखती भी आनलाइन परिक्षा आजित किया जाने की मांग की शहर के बाढ़ नमर 20 में स्तित मा अनपुना मंदीर का हो रहे है नव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाएगा प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालकों ने नगरपालिका के अधिकारों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मद्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्धों पर की गई चर्चा शहर के जाटा संग त्रिवेदी महाध्याल में संभाग इस्तारी बेटबिन्टन प्रत्युगीता का हुआया जान छिनवाल बनी विजेता बैतुन ने जीता उप विजेता का खिताब मद्यपदेश हासन के नवीन एवाँ नवकर्णिय उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले वासियोगी अच्छी ख़बर सामानेवन छेत्रों में वस 2018 की तुलना में दोगनी हुई बागों की संक्या उतर सामानेवन मंडल की 130 बीटों में मिले बागों की उपसीती की साक्षे बारशनी शेयर के भीतर भगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिससक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंचिया चुनाव निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसम्बर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 करमशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताओ नोटिस 33 पंचिया चुनाव के नाव निर्वाचन के पाच विदीन 280 प्रत्याशों ने भरा नामांकन प्रॉम कोरोना की तीसरी लहर के लिए प्रदेश इस्तर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधुरी तयारी के बीच रहे है तीसरी लहर की तयारी मरीश तो दूल डाक्टर भी चेहरे पर नहीं लगा रहे है मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे डेट तीसरी लहर की दस तक से पहले वारस जुनी में ऑक्सिजन प्लांट भश्चाशार की खुली पोल प्लांट सुरू होने से पहले ही फुट गिया पाईप कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुबार भिस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार लालबर मुक्हले से 12 किलोमेटर दूर कंजाई बंचायद गयते सक्तिपीट में 41 शुगार्ट के आउसर पर हो रहा स्रीमद्भागवद गीता कायोजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाड़ों का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुंच रहा बैंगंगा नदी मैली हो रही है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार 40 वर्षों से संचालित नगर का विश्वसनी प्रतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हाड़वेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोड सिंदु भवन के बाजू में आजाट चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्राइंड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एलूमिनियम सेक्षन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाड़वेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आचाच चौक पालाखाट आओ चलें वक्त की रफ्तार के साथ, शहर का पतिष्ठिक पतिष्ठान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उखलब्द है गारियां बैटरी से चलने वाली शांदार गारियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुप्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्ज की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नमबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नमबर वन की रेकिंग वाला शोरूम फाइनेल्स विधा उपलब्द एक ही शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपणियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इछट के नीचे एक से अधिक कंपणियों की गाड़ियां उपलब्द है टू विलर यों ठ्री विलर हमारा वद्देश से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहारा इवाल बर्व फ्रेक्ट्री रोड नर्मदान नगर शिव मंदिर चौर बालाखाट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केयर इंदोर और दिली सेव प्रसिक्षित फिजेसी एन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी हुई चटिल समस्याओं के समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्द और चक्कर आना, छाती में बार-बार दद्ध हुना, हर्दया घात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा हुना हात पैर और जोडों में दर्द व जलन होना, विमारियों का सफलत मिलार, मूग एवं दंद रोग विश्षक के, डॉक्टर निली मा वेद प्रकास लिल्लारे, बीना दर्द के दात निकालना, दात और मसूड के दर्द का उपचार, तेड़े बेडे दातों को तार लगाना पर्मानेंट फेस दात, मसूड का इलाज, रोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिलिंग, मूग के कम खुलने का इलाज, यहां ECG, पैथोलोजी, नेवुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलप्त है, तो या का प्रसिद्ध प्रसिष्ठान, Hometown Tiles, Design to Impress You, Hometown Tiles में उपलप्द है, सभी प्रकार की आकर्शक, Flow Tiles, Double Charge Tiles, GBT, PGVT, Nano, Matte Finish Tiles, Wall Tiles, Parking Tiles, Elevation Tiles, Kitchen Tiles, Steel Sink, Granite, Quads, Sanitary Products, Commode, Designer Wash Basin और Bathwear Accessories की आकर्शक शंकला, आकर्शक नल्फिटिंग और शावरादी की संपून रेंज, तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर, Hometown Tiles के साथ, हमारा पता है, Hometown Tiles वैयर रोट डॉक्टर गादी के सामने बाला घाड, क्या आपको अपने केबल के भुक्तान करने में कोई परिशानी हो रही है, तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप, डाउनलोड करने के बाद अब अपना Customer ID डालें, जो कि आपकी Receipt में लिखा होता है, अब Default Password 1 डाल कर लॉग इन करें, अपना Registered Mobile Number या Card Number डाल कर सिर्फ एक बार अकाउंट को वेरिफाई कीजिए, अब Password चेंज करें, Payment के लिए Add Balance to Wallet में जाएं और अपना Amount एंटर कर Pay Now पर क्लिक करें, अब अपने मन चाहे Payment Method से Payment करें, इतना ही नहीं चालू Package, Bill या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस App में मिलेगी, तो अभी अपना Phone उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिज अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 831-996-9927-8878-006435 in a single home. Internet today is for everyone. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience. Switch to Padmesh Broadband, Balaghat's largest fibre broadband network. Padmesh Broadband delivers fibre technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed. Upload heavy files as quickly as you download them. Enjoy incredible GIGA speeds of 1000 Mbps. Cut the promised speeds consistently. Use all smart devices together with virtually no dropping performance. Today, Padmesh Broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district. Welcome to the new era of digital experiences. Padmesh Broadband, Feel the speed. जिले की हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचाने का वादा बस यही एक इरादा. कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुमार मिस्त्रा के दबारा, पश्चु पालन एवं डेरी विभा की समिच्छा बैठक में यानुपस्तित पांच कर्मचारियों पर कारवाई के लिए निर्देशित किया गया है. बैठक में मुखे रुप से किसान क्रेडिट कार्ड पर विस्त्र चर्चा की गई. विकास खनवार अधिकारियों की समिच्छा के दौरान, अधिक से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड के आवेदर बैंकों में जमा कने हेतु निर्देश दिये गया. बैठक में अनुपस्तित एवं कारे में लापरवाई बरतने वाले पांच कर्मचारियों के एक माह का वेतन रुखने के निर्देश करेक्टर की द्वारा दिये गया. लालबरा मुख्यालेस से करीब देड किलोमेटर दूर राजमार सिवनी पर इस्तित पाउर हाउस के समीप अउल्या कनार मार पर इस्तित नहर में डुबने से 17-18 दिसंबर की दर्यवियानी रात में ग्राम पंचायत अउल्या कनार निवासी 42 वश्य 37 बेल की मौत हो गई. मौँ वापस नहीं आया तो परीजनों ने आसपास उसकी पता साजी की किन्तो कुछ भी पता नहीं चल पाया जिसके बाद परिवार के सदर से शो गए. 18 दिसंबर की सुबह जब ग्रामिन जन सुबह घुमने निकले तो उन्हें टेकाडी जला से की नहर माइनर जो ओल्या कनार होते वे पांधरवानी रामजी टोला के ओर आगे जाती है और पावर हाउस सिवनी मार्ग के समीप से गुजरी ओल्या कनार मार्ग नहर के पानी में डूबा हुआ एक व्यक्ति दिखाए दिया जिसके पास जाकर दिखा गया जिसके सिनाक्त अउल्या कनार निवासी 42 वर्षी 37 पेल के नाम से पेंचान हुए जिसके जानकरी उनके परिजन वो पुलिस को दे दे गई मैं नहर से जा रहा था तो मुझा लोग की आप मुझे पुए देखे बता चला कि हमारे ग्राम के युवक्त 37 गुमार बैर नहर में जो है मुलत अवस्ता में मुझे पाए गए मुझे ऐसा लगा कि सायद को सुबह या राती में आये होंगे और सायद हो सकता है कि उन्हें टाइलेट टाइलेट लगी होगी या नहर किनारे आये होंगे तो उनका पैर फिसलने से वो नहर में गिर चुपे होंगे जिसके करां जो पानी में गिरने से उनका सायद पानी व खाने हम आपे ने वावल आने के बात में एक हम लोगोगों ने रिपोत लिखा shook अंड पहुद्स तक that liquid Bisो हज बाता हम और दूबने सी महकुषियों कैने अधिём लग किसी बेडोय क्या नाम पांना हिए। बिरसा थाना चेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम दमो कालोनी में 22 वश्य नव विभाहिता लीना धुर्वे ने पती के द्वारा दी जारी दहज पतारना के चलते अपनी 10 माह की दुद मुही बेटी को छोड़ कर फासी लगा कर आत्मत्या की थी बिरसा पुलिस ने दहज हत्या के इस मामले में लीना धुर्वे के पती लखन धुर्वे 24 वश्य को गिरपतार कर लिया है जिसे न्याईक अविरक्षा मुझीला जिल भिजवा दिया गया है प्राप्त जानकारी के नुसार लीना का माईका ग्राम रेल वाही परशाई का है जिसका विवा दो साल पहले लखन धुर्वे ग्राम दमो कालोनी निवासे के साथ सामाजी करीती रिवास से हुआ था शादी के बाद से ही लीना अपने सस्राल में रह रही थी जिसकी एक दस महा की दोध मुह बेटी खुशी है बताये गया कि लखन धुरवे शादी के बाद से ही अपनी पतनी लीना को दहच की मांग को लेकर शारिरिक पमानसिक रुप से पतारित करते हुए उसके साथ कुरुता प्रुवक वेभार करते आ रहा था 12 वह 13 दिसंबर की दर्मियानी रात में लीना ने पती लखन धुरवे के दवारा दी जा रही देज बतारना से परिशान होकर उससे अपनी दूद मुही बच्ची को घर में सोता हुया छोड़कर घर के पीछे खलियान के पास इस्तित करन के पेड में फासी लगा कर उसने आ अपराद दश किया और इस अपराद में लखन धुरवे के गिरफतार करके बईहर के अदालत में पेश कर दिया गया जहां से उससे न्याई का विरिक्षा में जीला जील बिजवा दिया गया है मत्यपदेश के भीतर होने वाले 3035 चुनाव और आगामी दिनों में होने वाले नगरी निकाई चुनाव के लिए सुप्रीम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते भी महाराश्च की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्थान पर OBC आरक्षन के लिए स्रीट आरक्षित की गई थी उन इस्थानों पर सामने स्रीट की तर्च पर चुनाव प्रक्रिया संपन करवाई जाएगी इस सब्दावली इस भाषा का अर्थ आप कम सब्दों में समझ देजिए कि जिन इस्थानों पर OBC के प्रत्यासी चुनाव लड़ने की तयारी कर रहे थे उन इस्थानों को सामने स्रीट घोसित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाव में अपनी किस्मत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचाय चुनाव को लेकर एक हफ्ते से चल रही कस्मकस में रोजा ना कोई ना कोई नया मोड़ा रहा है इसी कड़ी में सुप्रिम कोट में सुक्रुवार को हुई सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर चुनाव समीधान के हिसाब से हो रहे है तो उसे कंटिनू रखे अगर समीधान के खिलाप है तो चुनाव रद्ध करे इसका निरने राज्य निर्वाचन आयोग को खुद करना है कोट के इस खादेश के बाद पंच्या चुनाव की प्रक्रिया पर रोक लग सकती है हलाग कि अभी तक राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से इस मामले में कोई अभीमत नहीं आया है MP में पंच्या चुनाव में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तन्खाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाव सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243 C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रिम कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाव रोकने पर ने नहीं लिया जाएगा मुख्य चिकिस्ता या एवम स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवम लाइसेंस के मद्धिपदेश उपचरिया ग्रह तता रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिस्ता क्लिनियों को को सिल बंद क अधिर पंजियन एवम लाइसेंस नहीं पाया गया जिस पर डॉक्टर विमल के वीसन के क्लिनिक में पाए गए उपकरनों एवं आउश्योद्य को जब्त कर क्लिनिक को सील बंद कर दिया गया है इसी परकार वारशनी शेहर में सिविल लाइन के पीछे मस्दित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रथम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच्छ थेर के द्वारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसिलदार राजिंदर टेकाम के नेतरत में गठी दल के सदसे जिला चिकिस साले के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर अरुन कुमार लाजेवार आकास्मीक निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दोरान अस्पताल में लगभक सत्तर वश्य पूरुष रोगी भरती पाया गया जो की लगवा रोख से ग्रस था इस रोगी के स्वास की गंबी रिस्थिति को देखते हुए डॉक्टर अरुन लाजेवार के दोरा ततकाल एक सवाट एम्बूलेंस बुला कर रोगी को सीविल अस्पताल वारा सुनी भिजबाए गया जहाँ पर डॉक्टर कमलेस जोड़े दोरा रोगी का प्रिक्षन करने के उपरांद उसे जिला चिकिस साले बालाखा ट्रेफर किया गया इस निजी अस्पताल में पाई गई ECG मसीन, मल्टिवेरा मोनिटर, एलोपेतिक दवाए, ब्लड सेम्पल कलेक्शन, ट्यूब आदी को जब्त कर इस निजी अस्पताल को सिल बंद कर दिया गया निजी अस्पताल में गांधी मेडिकल कॉलेज बुपाल से प्राप्त युग्यता संबंदी प्रमान पत्र पाय संधेज जयनक पाये गया जो की प्रतम दृष्ट का संध्यास्पत प्रतीत भी हो रहा है उप संचालक क्रसी एवम अधी सुचित प्राधिकारी राजिश खोबरागडे ने उर्वरक वितरन एवम विक्रे में नियमों का पालन नहीं करने के कारण में सल्स नट्राज एग्रो सेल्स एंड सर्वीस परसवाड़ा का उर्वरक लाइसेंस निरस्त कर दिया है इसके साथ ही उनके प्रतिश्ठान में उर्वरक के बच्चत सकंद का विक्रे करने के लिए उन्हें 30 दिन का समय दिया गया है 30 दिनों की अउधी के बाद उनके द्वारा उर्वरक व्यवसाई किया जाएगा तो उनके विरुद वैधानी कारवाई की जाएगी और इसके लिए वे स्वयम उत्तरदाई होंगे 9 नमबर 2021 को एक ही वेक्ति को अधिक मात्रा में यूरिय विक्रे करने की सिकायत प्राप्त होने एवं किसानों को भूमी के रगवे वो फसल के नुसार उर्वरक वित्रण नहीं करने पर मेसर्स नट्राज एग्रोसेल्स एंड सर्विस परसपाड़ा के प्रोप्राइटर नमीता अतुल हन्वत को उप संचालक रस्वी खोबरागड़े के द्वारा नोटीस जारी कर स्फश्वी करन प्रस्तूत करने के लिए काह गया था लेकिन प्रोप्रेटर नमित आतुल हनुवत के द्वारा नोटिस का संतोज जर्णाग जवाब नहीं दिया गया जिस पर उनका उर्वरा क्लाइसेंस 14 दिनों के लिए निलम्बित कर दिया गया था शहर के देवित आलाप पर किये अतिक्रमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजीटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आलाप प्रकरण में किसी भी तरह के अतिक्रमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है NGT के द्वारा दे गए आदेश के अनुसार देवी तालाब नीजी भुसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरह का कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान NGT ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि NGT में दश की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्लेक क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगभा आठ एकर से अधिक बताए गया है पुलिस लाइन तालाब रगभा तीने एकर महरा तालाब रगभा चार एकर मोती तालाब रगभा लगभा बावन एकर बुदोभी तालाब रगभा लगभा छे एकर देवी तालाब रगभा लगभा सूला एकर दरी तालाब रगभा लगभा साड़े चार एकर दसाए गया हाला कि वर्तमान परिवेश में अमोमन सभी तालबों का रगबा कम हो चुका है जिला मुखेले में इस साथ तालबों में च्छे तालब मद्पदेश शासन के है तो महीं देवी तालब के विशे में इस बात का उल्लेक किया गया है कि यह तालब रिसफ डेवलपर्स और अन्य में विल्डर उसका है अलाकि इस आदेश में इस बात का कहीं वे उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालब का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मद्पदेश शासन और बालाखा जिला प्रसासन को किस तरस से कोई कदम उठाय जाने है जिससे देवी आपके किनारे बसे वेवसाई प्रतिश्थान और अन्य लोगों के लिए रहात भरी खावर यही है कि फिलहाल देवी तालब के अतिकरवन पर एंज्यूटी ने गेंद राज्य शासन और जिला प्रसासन के पाले में डाल दिए मदपते शासन उच्छे सिक्षावी भाग के दबारा शुकरवार पुन अगर के फिजी कॉलेज बैडबिंटन हॉल में संभाग इस्तरी बैडबिंटन प्रतिविता का आयसन क्या गया खेल केलेंडर के अनुरूप आयजित की गए इस संभाग इस्तरी ए महला पुरुस बैडबिंटन प्रतिविता में सिवनी, बैतुल, बालाहाट और छिनवाडा की टीमों ने भाग दिया आई जीते संभाग इस्तरी बैडमिंटन प्रत्युगिता में बालाखाट और सीवनी की महिला एवं पुरिस बैडमिंटन टीम खरा प्रदेशन के चलते फाइनल में नहीं पहुंसे की महीं अपने खेल का उतकष्ट प्रदेशन करते भी चिनवाडा और बैतुल की महिला और पुरिस बैडमिंटन टीम ने फाइनल प्रत्युगिता में प्रवेश किया जहां देर शाम प्रत्योगिता का फाइनल चिंदवाडा और बैतुल के मद्दे खेला गया जिसमें महला पूरुस दोनों ही वर्ग में बैतुल की टीम एक भी अंक अर्जित नहीं कर पाई महीं सुनने दो से शिंदवाडा टीम ने प्रत्योगिता का फाइनल अपने नाम कर लिया जहां प्रत्योगिता के समापन पर शिंदवाडा की महला पूरुस बैडमिंटन टीम विजेता रही तो महीं बैतुल की टीम उप विजेता घोशित की गई जहांत में दोनों ही टीमों को पुरिस्कारों को वित्रण कर दोनों टीमों से राज्य स्तरी प्रत्युगिदा के लिए खिलाड़ियों का चैन किया गया इसलिए हम समस्त महिलाए ग्यापन सौप कर इन तीनों प्रकरण के आरोपियों पर सिग्रता पुर्वक करवाई कर उन्हें जेल भेजा जाए थाने पहुंची महिलाओं के चर्चा के दोरान पुलिस अदिकारों ने बताया कि पुलिस ने अपना काम कर दिया है आरूपियों के विरुधारा लगा कर नयाले में प्रकरन पेश कर दिया है आरूपियों नयाले से जमानत पर बाहर आ चुके है अगरिम करवाई नयाले के और से खी जाएगी लालवरा मुखेले से लगभग 12 किलोमेटर दूर जीले के प्रविश स्तली देवनगरी ग्राम पंचयात कंजै सित्मा गयात्री सक्तिपीट मंदिर के प्रांगन में गत 9 दिसंबर से जारी स्रीमत भागवद गीता ज्यानी यग्य ससंग संगोश्टी का 17 दिसंबर को गयत्री सक्तिपीट के 41 वार्शी कुस्तों कारेक्रम के साथ धार्मिक यग्य बातावरन में समापन किया गया इस वस्तर पर प्राता 11 बजे से शाम 6 बजे तक गयत्री सक्ति प्रिंट कंजै का 41 वार्शी कुस्तों मनाए गया इसके पश्चाद वीबीन संसकार संपन करवाए गये यह मम वैदिक मंदोचारन के साथ ही पाच कुंडे गयत्री महायग्य का आईजन किया गया जिसका संचालन मात्र संस्ता शांतिकुझ हरिद्वार से प्रसिक्षेत मनी सिंग की टोली चिंदवाडा के द्वारा किया गया जिसमें सेक्डो सद्धानू ने आहोती डाल कर धर्मलाब और जित किया जिसके बाद महारती की गई एवम विचार गुष्टी के बाद विधिपत पूजा नर्चन कर श्रीमत भागवत गिता ग्यान यग्य का समापन क्या गया अकिल भारती बाग आकलन 2022 के फेस वन डेटा कलेक्शन कारे के तरती चरण में बालाखाट बन वरत के अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के पांच परिशेत्रों के 116 बिटों में दिनांग 15 से 17 दिसमा 2021 तिन दिनों तक बाग, तेंद्वा एवम अन्य परभक्षियों के साक्ष जुनने का अभ्यास संपन हुआ SDO प्रसान साकरे ने बताए कि बाग आंक लन वे प्रतम चरण में तीन दिनों के डेटा कलेक्शन कारे के उपरांद 5 रेंजों के 116 बिटों में पंचार में बिटों में बाग की उपसीत्य के साक्ष दर्ज हुए है वहीं 111 बीटों में 3 की उपसीती के साक्ष दर्ज के गए बाग आकलन के द्युती चरण में पहले ही उत्तर समाने मंजल की दो रेंजों के 47 बीटों में 35 बीटों में बाग की उपसीती के साक्ष पहले ही प्राप्थ हो जुके है इस प्रकार उत्तर सामाने वनमंडल के 163 बीटों में 130 बीटों में बाग की उपसिती के साक्ष प्राप्त हुए है जोकि गत बाग आंकलन वस 2018 में प्राप्त 65 बीटों के तुलना में दूग नहीं है बालाखाट को टाइगर जिला एवं प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा बनाय रखने की द्रश्टी से बनन वरत्य बालाखाट अंतरगत उत्तर सामाने वनमंडल के यहां आकड़े अत्यनत्य सराहनिये हैं बस स्टेंड की यातायत विवस्ता को दुरुस करने और बसों के इर्द गुर्द घुमने वाले आटों के जमावड़े को विवस्तित करने के लिए कुछ महापूर्व यातायत पुलिस के द्वारा बस स्टेंड गौठान के सामने जक्की जगह को आटो संचाल को को स्टें उप्त जगह से आटो चालक यूराज है उनोंने आटो अप्त जगों को खाली न कराय है discussion इससे हम क्यलों कर द किख़ेंगे positivity करने कृट्छा दाथा है जो अफ्रीपारी समाच अर। और हम लोगों को वहाँ पर आए दिल, आए दिल टॉचर किया जाता है कि आखर की जगह है, ऐसा है वैसा है करके, अब जब के गवर्मेंट ने उनको कहे, सागन बंद इस्तित में उनको 15 साल से जगह दे चुकी है, आखर की जगों 15 साल से उदर दे चुकी है, क्योंकि ये जो मंदिर नहीं चल सकता, लेकि मंदिर के पीछे राजनीती चला आए जा रहा है, अच्छे ये बताइए, आप कैसे कह सकते हैं कि ये जगह जो है गवठान की नहीं, आपके पास ऐसा क्या प्रमाण है, मेरे पास में एस्पी आपीस, कलेक्टर आपीस, ऐसा करके पूरा के लि चीट बता रहा है, इसमें टोटल लजूर चीट बता रहा है, जबके मंदिर का प्थर रखा था, तो उन लोग ने प्रेसर दे कर, उस समय उन लोग ने अपने कलते हैं, जो उदर हैस्टरा इन लोग ने कलते हैं, धरमसाला वालों ने कलते हैं, दुकान निकाली गई, तो अच्छा जैसे कि उस दिन बात हुई थी आपकी, कलेक्टेड में बैठा कुई थी, उसमें एक आगया था कि आप अपनी आटों का पिटनेस कराईए, और उसके बाद जो आपको आटो इस्टेंड कोल के देंगे, अभी क्या हुआ इसमें, आपने अपनी गाड़ी के पूरे ओके करा लिए, अब जो मिटिंग में बोला गया मुख्य नगरपाली का अधिकारी 37 मरसेनिया ने बताए कि आटों स्टेंड पर अपत्ति गोवारी समाज के द्वारा लगाई गई है, जिनोंने उक्त जगह को खाली कराने की मांकोले कर सियम हेलपलाइन में शिकायत की थी, जिनकी शिकायत पर आटों चालकों को उक्त जग जाने के बाद आटों चालकों को स्टेंड लगाने के लिए दूसरी जगह नगरपाली का के द्वारा नहीं दी जाएगी कि आप है कर आप उससलिव न रगारे है तो जयने संबने में आटो स्बाले आए शवब से रूसरी जाए पह सर्यसरी चालकों को यहीं चला दीए कि आप तैसलार साब स्टेंड में आप देख़ें के लिए अगर वह आपके पच्च्छ में आता है तैसलार साब किया से डि पेंशन दिवस के उसर पर नगर के कमला नहरू हॉल में पेंशनस अधिवेशन का आवजन किया गया मध्यमदेश पेंशनस अधिवेशन के दवारा आवजीद आवजीट आधिवेशन में जिले भर्ग से आई पेंशनस ने अपनी विभीन मांगो को लेकर शयशा किए जिसमें उन्होंने अपनी साथ सुत्रे मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर कारले में एक ग्यापन सोपां जिसमें उन्होंने उनकी समस्त मांगों को जल्द से जल्द पूरा की जाने की भी मांग की आयोजी तेस कारेक्रम के संदर में की गई शर्षा के दोरानमध्य प्रदेश पेंस्टनर्स एस्सोसेशन के जिला अध्यक्ष बीयल उपवनसी ने बताया कि सरकार के दवारा अब तक पेंस्टनर्स को एरियर का भुकतान नहीं किया गया है इसके अलावा केंद्र के समान प्रदेश शरकार पेंस्टनर्स को महिंगाई भत्ता भी नहीं दे रही है इसके चलते पेंस्टनर्स को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहे है आज का कारग्रम जो है 17 डिसलिवर के दिन हमारा पेंस्टन दिवस और जिला अलिवेशन है इसमें हम मारे दिले के समस्टनर्स पतिनीद्यों के साथ यहां उपस्तित होंगे और हम पेंस्टनर्स के सम्बन में लंबित मांगों पर चर्चा करेंगे जैसा कि हमारी परंपरा है कलेक्टर महुदैर के मार्द्यम से मानने मुख्य मंत्री मानने वित मंत्री मत्र प्रदेश शासन को यापन से कवें पाज बजे हमारी मांगे हैं कि दोहजार शे का सक्ताविस मैने का एरियस दोहजार अट्रा का बत्तिस मैने का एरियस और हमारे मत्र प्रदेश के पेंसनरों को मेटिकल सुईदा शिकिस्ता भट्ता के रूप में प्रतेइक माहा के साथ एक हजार रुपए दिया जाए पेंसन के साथ मनाते हैं कि यहां रुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरी क्लप आप वालग हाट टाइगर्स और जलप्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जलवासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्सव व्यापा मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे पारिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्सव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कंपनियों के उत्पादों की विशाल श्रंखला ग्रहक वित्रक और निर्माता के मत सीध संबंद व्यक्तित्व विखास के लिए प्रतिस पर्धाओं का आयोजन स्वादिष्ट गंजनों की विशाल श्रंखला बच्चों के लिए आकर्षक छूले और सांसकतिक कारेकरम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक समय अप्राण 4 बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकरस्र इस्कूल खेल बैदान सर्थित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मित सिंध पसरिचा अध्यक्ष रोटेरियन भरत कुट्टानी सच्यू रोटेरियन देविंग सिंग चंजल मेला केर्मेन समत पतादिकारी और सदसेगाण रोटे कलब आप वालाखाड टाइदर वालाखाड अगर आप टेली जानते हैं तो आपके लिए ध अच्छे कोई सफन नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइम टेली वित जीस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बेंगलों से मानिता प्रावत जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के नए साफ्टेवेर टेली ट्राइम की ट्रेनिंग लाइफ एकांटिंग और जिस्टी की ट्रेनिंग एकांस ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थांत अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महाविर फर्निचर के बाजु में गोंधि इन मश्रूम एंग फूर्ड प्रोड़क्स पस्तोत करते हैं मश्रूम एडी सूप पाउडर अब एक नहीं आकरशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्नी की इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से लड़ने मदद करता है मश्रूम पाउडर एक बार अविश्य अपनाएं और अपने और अपने परिवार का स्वास्त बढ़ाएं मश्रूम एडी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर करें अकाल म्रसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिले वर्सियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जनवरी 2022 दिन शनिवार को नए साल की शुरूआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोश्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्रमन करते हुए माकाली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादू से निवेधन है कि इस आउसर पर अपनी उपस्तिती दव्यकरा कर पुनलाज अर्जित करें निवेधन महकाल सेना बबब सेना कालो के काल जै बाबा महकाल पदमे सिटी केबल के सम्मानी उभुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पदमे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए क्यूर कोड चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करें उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइक बुक्तान ना करें ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों की और शादी का प्रलोबन देकर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुस्कंद कर उससे गर्वहती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिम सुनवाई करते हुए पास को एक बालाखाट के विशेश नायथी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाउनिवासी 26 वाशी आरूपी यूवक धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए दस साल का ससम्रकाराबास और पांच अजार रूपए के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है मही अभियोक्ती को प्रतिकर रासी के रूप में 6 लाग रूपए राज्य सरकार के और से दे जाने का आदेश दिया गया है प्राक्त जानकरी के नुसाल थाना लामता छेत्रिक अंतरगत आने वाले एक गाउं में 17 मई 2017 की सुबह दस बजे एक नाबलिक लड़की अपने मामा के घर बहगाओ जाने की बात कहिकर घर से निकली थी जो देर श्याम तक मामा के घर नहीं पहुँची और ना ही वह स्वैम के घर वापस आई वहीं मामा के गाउं बहगाओं में तलास करने पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया इससे आरोपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था नावालिक लड़की के वार्ड नमबर चार चोटा गोंदिया स्थीत एक किराय के कमड़े से दस्त्यावी की गई थी जहां फुस्तास में नावालिक लड़की ने राम बुडिया गाओं की धर्मिन नेवारे नामक युवक से तीन वर्ष का प्रेम संबंध होने की बात कहीं साथ ही उसने पुलिस को बताए कि धर्मिन ने उसे शादी का प्रलोबन दिया था जिससे वहां उसकी बातों में आकर घर से भाग गई थी जहां उन्होंने नागपूर पहुंच का दुर्गा मंदिर में शादी की थी नावलिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और 5 अबलिक 6 पासको एक्ट का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रसुत किया था इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पेरवी प्रभारी जीलाव अभियोजन अदिकारी सरीतर ठाकूर के द्वारा की गए थी केंदरिये रिजर्वा पुलिस बल सेंटरल जून कुलकाता महानिदेशक नितीन अगरवाल शुकरवार को अपने अलप प्रवास पर हेलिकॉप्टर से बालाहाट पहुंचे जहां पुलिस लाइन ग्राउंड हेलिकॉप्टर से उतर कर वे बाई रोड भरवेली स्थीद CRPF बटालियन पहुंचे जहां उन्होंने अपने इस अलप प्रवास में CRPF 123 बटालियन भरवेली और सुनेवानी स्थीद बटालियन की F कंपनी परिसर का निरिक्षन किया दोनों जगह किये गए इस निरिक्षन में उन्होंने CRPF बटालियन के द्वारा की जारी परिचालनी डूटी का जाजा लेकर अन्ने गती विदियो के जानकरी अधिकारी उसली महीं उन्होंने CRPF के जवानों से मुलाकात कर नक्सलाइच छेत्रों में डूटी के दोरान व हुपाल के द्वारा अनिश्यत काल के लिए टाल दी गई है आपको बता दे कि इसके पूरू जिला पंचायत अध्यक्ष के आरक्षन की प्रक्रिया 14 दिसंबर 2021 को करवाई जानी थी जिसकी तारिक बढ़ा कर 18 दिसंबर 2021 कर दी गई थी लेकिन 17 दिसंबर की देश श्याम को ही एक आदिश जारी किया गया जिसमें इस बात का उल्ले किया गया है कि अपरहिहारे कारणों की वज़े से जिला पंचायत अध्यक्ष के आरक्षन की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है आगामिती थी तय होने पर सुचना दे दी जाएगी 13 पंचायत निर्वाजन के लिए मद्दान दलो को प्रथम चरण का प्रसीक्षन दिया जा रहा है 15 एवम 16 दिसंबर के प्रसीक्षन में अनुपस्तित रहे 19 करमशार्यों को कलेक्टर एवम जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर गिरिस कुमार विश्यक्रा ने कारण ब अस्पश्यक्रान प्रसूत करने के लिए कहा गया है अगर समय सीमा में संतोज जरनाग जवाब नहीं मिलने पर एक पक्षी कारवाई की जाएगी हट्टाधाना छेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम साल्टे का चौक सोसाइटी के पास गुरुवार की देर रात एक अग्यात वाहन की ठोकर से मोटर साइकल में सवार करिणापूर के बारा निवासी 21 वर्ष्य अंकित विसेन और 25 वर्ष्य कार्तिक रहंग डाले की मौत हो गई प्राव्त जानकार के नुस्तर अंकीत और कार्तिक दोनों साल्टे का किसी काम से आयो हुए थे जब रात करिब 10 बजे मोटर साइकल से अपने घर वापस जा रहे थे उसी दर्मियान साल्टे का चोक सोसाइटी के समेप किसी अग्यात वहान ने उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी अग्यात वहान की ठोस इतनी जबरदस थी कि अंकीत की घटना स्टल पर ही मौत हो गई इस हाथ से में कार्तिक सर्म पर भी गंबीर चोटाई थी जिसे गंबीर रहस्ता में 108 MLS के माध्यम स उपशार के लिए जिला अस्पताल में भरती कराए गया जहां उसकी गंबीर हालत को देखते हुए चिकिस सकों ने प्रात्मी उपशार के बाद उसे रात में ही गुंदिया रेफर कर दिया गया था जिसकी रास्ते में ही मौत हो गई उधर मरतोकों की सुचना मिलने पर अस नए जाए रहे हैं पुलिस से उस्थाफना दिवस के उसर पर शुक्रवार को डिया जी अनुराग शर्मा की प्रमग उपस्तिती में जिला पुलिस बल के जवानों ने परेट कर उन्हें सलामी दी परेट कमांडर आर आई बाइकर के नेतरत में यातायत और महला पुलिस बल सहीद आठ प्लाटून दल पुलिस बेंड स्वान दल ने परेट की प्रस्तूति देकर डिया जी अनुराग शर्मा और पुलिस अधिक्षक अभिश्यक तिवारी को सलामी दी कारेकरम में उपस्तित वरिष्ट पुलिस अधिकार्यों ने परेट में शामील प्लाटून दलों को आवश्यक दिसा निदेश दिये आज जी जी इस कारेकरम को लेकर की गई चर्चा के दोरां डियाजी अनुराग शर्मा ने बताया कि बारसिक निरिक्षन के तहत पुर्व से निर्धारित कारेकरम के अनुसार वे जीला पुलिस कारेले, पुलिस अधिक्षक कारेले, SDOP कारेले सहित विभी ने थानों का निरिक्षन कर महा संचालित गती वीदियों का जाय जा लेंगे वे इस बात का निरेक्षन करेंगे कि पुलिस की परंपरागत रूप से कारे प्रणाली के अनुरूप विभीन जगों में कारे हो रहा है या नहीं नियम के अनुसार कारे किये जा रहे है या नहीं और रिकार्डों का ठीक से संग्रहन किया जा रहा है या नहीं इस बात की जानकरी लेने की पूर्व उन्होंने पुलिस स्कापना दिवस के पहले दिन परेट का निरेक्षन किया जिससे विविन थानों से आये जमान शामिल हुए आज किये गए निरेक्षन में परेट का स्तर संतोज जनक रहा पुलिस लाइन में आये जित परेट निरेक्षन के दोरान वरिश पुलिस अधिकारी सुपरवाइजर, अफिसर, आये जी, डी आये जी, विविन थानों से पहुंचे थाना परभारी सहित जिला पुलिस बल, महिला पुलिस बल, स्वान दल या तायत के जवान भी शामिल रहे करता है जाने पुलिस मुलिस पास्ते है कुलिस रहे है कुलिस 8 यो राव! यह वार्षीक निरिक्षण का एक कारक्रम होता है जो कि पूरूद निल्हारित होता है वरिष्ठ अधिकारी रहते हैं जिले के सुपरवाइजरी ओक्सस आईजी डी आईजी एडीजी साहब जो रहते हैं उनका रोस्टर के अनुसार निरिक्षण होता है तो इस वर्ष मेरा बालाघाट जिला पुलिस का निरिक्षण प्रस्ताविक था उससिके अधिनाज परेड के ली गई कोरोना की दूसरी लहर समाथ होने के बाद अब एक बार फिर से प्रदेश में कोरोना के नए वेरियंट के मामले बढ़ने लगे जिसे देखते हुए शासन पर सासन के दबारा समय समय पर गाइड लाइन्स भी जारी की जारे इन आकड़ों में लगातार हो रहे व्रद्धी को देखते भी शुकरवार को पीजी कॉलेज येनिस व्याई की पतादी कारियों ने अन्य चात्रों के साथ पीजी कॉलेज प्रभंदन को एक ग्यापन सो पाए जिसमें उन्होंने महाविद्याले में आगामी समय में आज जित होने वाली आफलाइन परिक्षा को रद्ध की जाने की मांग की गए अभी हाली में जिस प्रकार से प्रदेश में कुरोना के केसों में लगातार वर्द्धी हो रही है ऐसे में चात्र चात्रों की आफलाइन एक्जाम कराना उनके स्वास्त के लिए बिलकुल अनुची थै इसलिए आज बालागाट NSY के द्वारा चात्र चात्राओं के स्वास्त और उनके धितों को ध्यान में रखते हुए माविद्ध्याले के प्रचार को ग्यापन साफ्टर उनसे आमान की गई है कि ओफलाइन एक्जाम ना कराकर ओनलाइन एक्जाम कराए जाए जिस्ते की चात्र चात्राओं का जीवन शुरक्षित रहे और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्चा और ऐसी कोरोना जैसी गंबीर मामारी का सामना ना करना पड़ी त्रेस्तरी पंचा चुनाओं में जैसे जैसे नामांगन फॉर्म भरने की अंतिमतारी करीब आते जारी है वैसे वैसे इस कडाके की ठंड में पंचात इस्तर की राजनीती का पारा उपर शर्ता जा रहा है जहां निर्वाचन फॉर्म भरने के पहले और दूसरे दिन प्रत्याश्यों ने रूची नहीं दिखाई तो चौथे और पाचवे दिन तो जैसे सुबह से लेकर शाम तक प्रत्याश्यों में नाम निदेश्यन फॉर्म जमा करने की होड़ लगी रही शुकरवार को यहां आकड़ा गाड़ी के मीटर की तरह तेजी से चलतरा और शाम होते तक दो सेखड़ा को यहां पार कर गया चली आपको बता देते हैं कि जिले के भीतर कब कहां कीस चरण में चुना होने वाले है तो प्रथम एवं द्यूती शरण में विकासकन बैयर, परसवाडा, वारसवनी, खैलांजी, लांजी, किरनापूर एवं कटंगी के 7,911 पंच, 65, 152 जनपत पंचाथ के सदस एवं 19 जिला पंचाथ सदस्यों के निर्वाचन के लिए संबन्दी छेत्रों के रिटर्निंग ओपिसर के द्वारा निर्वाचन के अधिसूचना जारी कर दी गई है इसी कड़ी में नाम निदेशन पत्र जमा करने के 5-वे दिन 17 दिसम्बर को 5 के लिए विकासखन बईयर से 19, परसवाड़ा से 28, वारसवनी से 32, खैलांजी से 49, लांजी से 12, किरनापूर से 29, एवं विकासखन कटंगी से 29, प्रत्याश्यों नाम निदेशन पत्र जमा किया इस प्रकार सरफंज पतके लिए विकासकरण वईयर से नोवारसिय नीसी चेक, हैलाणी से उन्नीस लानजी से दस किरिनापूर से बीस एवब विकासकरण कटंगी से पांच परत्याश्यों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है जन्पर पंचाई सदसे के लिए विकासखन बैयर से 6, खैलांजी से 2, किर्णापूर से 4, एवब कटंगी से 2 प्रत्याशियों ने नाम निदेशन पत्र जमा किया है जिला पंचाई सदसे के लिए शेतर करमांग 7 से जोती उम्रे, शेतर करमांग 14 से अलका मुल्क राजानन, शेतर करमांग 16 से पुस्पलता मेश्राम, शेतर करमांग 17 से राम गुमार नकपूरे, एवब शेतर करमांग 20 से टामेशर पटले ने नाम निदेशन पत्र जमा किया ह इस प्रकार 17 दिसंबर को 5 के लिए 188 सरपंच पत के लिए 73 जनपस सदस्यों के लिए 14 देर culturally के दबारा 5 प्रत्याश के दोरा female की नाम नोदेशन पत्र जमा करने की अंतिम्टिती थी 20 दिसमबर 2021 रखी गई है देर श्याम को राज्य निर्वाचन आयक के द्वारा एक और आदेश जारी कर दिया गया है कि सनिवार का उकास के दिन भी सामाने दिनों की तरह नाम देजिशन फॉम जमा करने की प्रक्रिया शलती रहेगी यहां रुकते एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होते हैं उसी जैसे ब्रांडेट कंप्यों के पेंट शर्ट के कपड़े, ब्रांडेट कंप्यों की लेगिन और पेंट, पातल, वायल, निवार, साथी, सभी हैंड लूप, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंबल, मच्छरदानी, सोफा कवर, सेट, कंपाटर, केसी कंबल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा मेचिंग की विशाल शर्कला में फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पापलिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाई दो का रूबिया और जार्जेट का अद्बुन संग इसके अलावा अगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथी टेंट, कपड़े, दरी, चटाई और कारपेट की विशाल रेंज, तो जरूर आईएगा, वर्दमान साडी भंडार, आडवानी कंफलेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट भाला घाट, प्रोप्राइटर विमल उमार बोतरा अजित, गिवला, सियारां, रेंट, विमल जैसे ब्रांड़ेट कंपनियों के पेंट, शर्ट, टी-शर्ट, कॉटन पेंट और फिंशी शर्ट की शांदार श्रंखला इसके अलावा, नाव और फापल, वायल, बेटशीट, चादर ब्लांकेट, भुटी और टावेल, साथी सेंसी कुर्टिया, प्लागो पेट, शरारा, गरारा, सलवार फूट का शांदार कलेक्शन, यानि शांदार कपड़ मिलने का एक मात्र विस्वस्मी है, उस्थान, तो चले आईए, श्री शिदार के कलेक्शन, राजगाट चौप, गुबी चौप वाली बली, बालागाट अभी नंदन फॉशन जहां है, मुफ्ती, स्पाइकर, सिगनेचर और स्ट्राइप जैसे मशूर, ब्रांडेट कंपनियों के एक से पड़कर एक, आकरशक और अदभुत, जीन्स, शर्ट, टी शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला, साथी दूले का सूट, शिरवानी औ और कुर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल शर्णखला, आकरशक अंडर कर्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खुब सूरत जैकट, जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम, अभी नंदन फैशन, अहिंसा द्वार के पास, ताली पुती च भाला घाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभी नंदन कलेक्शन युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिश्थित नाम, युवाम इस्थिट्यूट, अ प्लेटफार्म फार यूथ, बैंक, एससी, रेलवे, अरक्षक, वनरक्षक, आईटियाई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर्गतीन और अन्यप्रतियों की परिक्षाओं की बहतर तैयारी सिर्फ राखवेंद्र मिस्रा सर के युवम इंस्थिट्यूट में कराई जाती है, पिछले पाँच वर्सों से सरवाधिक सिलेक्षन का रेकॉर्ड, इसके अलावा, सेपरेट स्पेसल बैक्ष और आईबी राखवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फार यूर प्राइड फ्यूशर, आर्थिक रूज से कमजूर विध्यार्कियों के लिए फ्री पोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी सुईदाओं का लब्द है, जाद फोटो काफी के बाजू में सरकिट हाउस रोड वालक दर्श। आयजन क्या जा रहा है। बहुत ज्यादा प्रचाजित करेंगे जिले भर में, महराष्ट में, गूंदिया में, नाकपुर में जहां था, हम लोग से प्रचाजित करेंगे। लोगों को इस पूर्ण इलाब में सामिल करेंगे। विस्थापित कुछ दिन की विस्थापित किया। धन्यदान की कमी नहीं होगी। बहुती सिद्ध पीठ है। मैं आपके महाध्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूँ कि जब भी समय मिले, कम से कम एक बार आके इस मंदिर में जब प्रण प्रतिष्था का कारेक्रम होगा तो उसमें संहिल हो। और आप माता अनपूर्णा के जो 1430 के करेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनन्द के अनुगोति हो शहर का गंदा पानी गंगा नगर और जाखपुर घाट के रास्ते ही बनगा नदी में नहीं जाता है बलकि शहर के अन्य छेत्रों के जरिये भी दुशित पानी बनगा नदी में जाता है पदमेश 24-7 के दबार इसके बारे में पता किया गया तो यहां भी जानकारी सामनी आए कि हनुमान चौक से लेकर नर्वदा नगर, शरश्वति नगर, शरेका आदी शेत्रों का गंदा पानी नाले के जरिये गंगले मंडे के समीप से होते भी वेंगंगा नदी में जाता है शहर का गंदा एवं दुशित पानी बेंगंगा नदी में कुछ मैनों से नहीं बलकि पिछले कई वर्सों से लगातार जा रहा है लेकिन इसोर अभी तक किसी के दबारा ध्यान नहीं दिया गया गंदे पानी के अकारण सभी लोगों को परिशानी है और सभी के दबारा कुछ बेहतर विवस्ता बनाए जाने के लिए कर बात भी कई जा रही है हमने यह जाने का प्रियास किया कि गंगले मंडी के समीफ नाले से जो गंदा पानी जा रहा है इसकी परताल करने पर पाया गया कि पानी हनुमान चोक्स की और से नाले के जरिये जो कि नर्वदा नगर से टेगोर मौंटे सरी स्कुल के आगे नाले से कोसमी बंदर जीरिया से होतो भी यह दुशित पानी आता है यह हमी बताये गया कि बंदर जीरिया के पास एक पुल बनाये गया है जिसके नीचे से उचाई अधिक होने जाने के कारण उस पुल से पानी सही तरीके से आगे नहीं जा पाता जिसके कारण महा गंदा पानी हमेशा ही जमा रहता है जिससे उठने वाली दुरगंत के कारण महा से जाने वाली लोगों को परिशान होना पड़ता है पानी कहा का ये जो पानी सहर का पुरा गंदा पानी आकर के ये आगे होते हुए गोंगले मंडी होते हुए नदी में जाकर हुए तो ये जो बनाएं यहां पर ये गलत बनाएं गलत बनाएं गलत बनाएं तो अ होना क्या चहिए था इत वहां नीचे बनना था इता चोड़ा की वंड़ा ही तह चोड़ा इसकी कम करना था इसको अभी पूरी रोड जाके वहा खतम होई वैसे यह जो जो दूष्ण कुरा पानी है जो जिस पानी झाला दिख जा प्राट में जाना चाहिए उCall पानी पास हो जाता थाथ पहले कच्ची रोड थी कि एफ स्पत् जबäs यह कब आरब 15 साल हो गए होग़ अनियके बार दया दम हो जाता यहां मैं के समस्या हो ती 정ynnदि इस व्यां में बदभू हैंका कलता है वोना represented पानी कि पांप होने को होना लेको उस्तों अप York काम हो पिवाणी आनि पांस हो जा tijda सुध बद। कर्टे पुरा दोसित पानी है नहीं नजी में नजी में नहीं नजी में नहीं होते हैं इसके संबन में चर्चा करने पर दोसिता है बाद नमबर 30 के निवर्तमान पाशद राजस निलारी ने बताए कि यहां बाद सही है कि नगर के पांस से च्छे वाड़ों के गंदा पानी नाले के जरिये गुजरी चौक से हनुमान चौक और हनुमान चौक से कोसमी बंदर जिरिया होते हुए बैंगांगा नदी में जाता सरकार की भी योजना है कि शहर का गंदा पानी नदी में न जाए सरकार ने इसके लिए कुछ करना चाहिए वाटर ट्रिट्मेंट प्लांट लगा कर गंदे पानी को नदी में जाने से रोकने चाहिए गंदा पानी जादा दिनों तक जमारेने से विमारी फैनने का भी डर ब नाला तो बहुत बड़ा था, मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ, आज से कम से को पच्चे सक साल से तुस नाले को देख रहा हूँ कि कितना बड़ा था और अभी वरतमान में क्या नाला है। एक तो नाला की सकते बड़ी समस्य है मैं बता रहा हूँ जो गौरावपत रोड बनी हूँ और जहां पर साही टेक्टर एजन्सी है। उसमें जब नाला अपन रोड का निर्मान तो करा दी लेकिन नाले का निर्मान करा है। वहां पर एक छोटा सा कुलिया बड़ा है। तो जो क्या पाइप पानी का जब फोर्च पड़ता है और जहर की जिल्लिया जाके वहां पर जमा हो जाती है। उस जमा होने के कारा पानी आगे निकल पाता है। एक तो पाइंड याला हो गया। और दूसरा पाइंड यह है कि जो नहर बनी हुई है। नहर के पास भी दो महंगे डाले गए है। वहां पर तक पुल नहीं बना हुआ है। तो वहां पर भी जिल्ली जम झाती है और पानी के निकासी हुती है। यह निकासी हुती हुँए सिधा पानी कहां जाता है। नदी में। जो नाली की वेशन समाश्या है अपना गव्रोपत जो रोड बना है वहां पे नए पुलिया बन जाए या नहर के पास जो फुलिया बना है वो लिकल जाए तो पानी सर्ण से लिकल जायेदा पुरा दूसित पानी है कितने वाड़ो पान? अब इसके लिए तो प्रशासा सोचे की कैसा कर सकते हैं और अभी सरकार की योजना भी है की सहर का गंदा पानी नदी में न जा अब इसके लिए सरकारी कर सकती है कोविड-19 का नया वेरेंट ओमिक्रॉन देश दुनिया सहीद मद्यप्रदेश में भी प्रवेश कर चुका है और बीते कुछ दिनों से लगातार इसके मरिज भी सामने आते रहे जिसके कारण लोगों में एक दहशत कमाहुल बना हुआ है जिसको देखती हुए प्रदेश शरकार के दवारा वेवस्ता बना कर मौक डिल करने का निदेश दिया गया है परनतु बारसुनी में कुछ अलगी हालात वेवस्ताओं को लेकर नजर आ रहे है जहां पर कई प्रकार की चीज़े देखने को मिल रही अस्पताल में दूसरी लहर की भयावह स्तिति के बाद प्रदेश शासन छेत्री विधायक के दवारा बारसुनी अस्पताल को अक्सिजन प्लांट उपलब्द कराया गया था जो मसीनों का धाचा बनकर खड़ा हुआ था जिसमें करेक्टर के दवारा गद दीनों ऑक्सिजन प्लांट तयार कर रही कंपनी को फटकार लगाई गई जिसके बाद इंजिनेर्स के दवारा आया अक्सिजन प्लांट को तयार किया गया परन्तु शालू होते ही जो पाइपलाइन विछाई गई थी उसका लीकेज टेस पसरा हुआ है क्योंकि अस्पताल में लोग कम आना जाना कर रहे हैं ओमिक्रॉन वेरियंट के प्रदेश के प्रवेश्च पर प्रदेश शरकार के दवारा गंबीरता दिखाते हुए पूरे प्रदेश में वहस्ताओं को दुरुस्त कर सभी अस्पतालों को मौक डिल करने क की बात कई गए थी परन्तु स्थानी स्थर पर देखने में आ रहा है कि किसी प्रकार की मौक डिल नहीं की गई यह तो हालात है अस्पताल के इसके अलावा आम जनता के क्या हाल है इस विसे पर वे क्या कहते हैं चली जानते हैं हाँ जैसा कि मालूम है कि ओमिक्रान है और रियंट है और काफी खतरनाक सिद्ध हो रहा है और इसको लेकर क्यों व्यापकत ही आरे हैं जिस प्रकार से होनी चाहिए उसमें भारी कमी नजर आ रही है जैसे कि कॉरेंटाइन सेंटर हमारा वारा शुने में पहले था वो अभी किस अवस्था में पढ़ा है निर्जी व अवस्था में पढ़ा है दूसरा आक्सिजन प्लांट चालू है या नहीं है और 11 कवी का सप्लाई जो होना चाहिए उसमें भी गती नजर नहीं आती है यह तो ही हमाई तशिल चिकिस साल है कि इस्तिती लेकिन ग्रामी इस्तर पर चाहिए जो लोगरमाली है खैलांजी यह रामपाईली है इनकी इस्तिती बहुत अच्छी नहीं नजर आती क्योंकि के स्वास्तों सुवीधायं को लेकर के नजर में जो यह वस्ता है वो अभी इसको संतोज जनक तो नहीं कहा जा सकता है इसे पिछले बार भी हमने कोरोना क में देखा तो उसमें बहुत निर्दोष्ट लोगों की जान गई अक्सिजन के अभाव में और अवेवस्ताओं के अभाव में और अभी भी जैसे अभी नया विरियंट आ गया है हम देख रहे है प्रदेश में और अभी जिला क्रेक्टर मोधे ने भी बैटक लिया है तो अब वेवस्ता है दिख रही है रात्वी कालीन भी यहां पर डाक्टरों की अच्छी वस्ता नहीं है कोविट सेंटर जो है आमेट करवान का उसके भी बहुत बुरे हाल है वेवस्ता नहीं गई यानि अभी आज की स्थिती में कोई प्रशासन नहीं जाता है तो उसके सवारी सरकार ने समय सारे प्रкогоषातां जारी की सारे प्रास्थाम की और जिला प्रशाल सन को इस बात के लिए यहां वेवस्ताम माना है ठेकां उसके बागुद देखने में आरा है कि सहर में ना तो को समास्कला के चल तरहा है इंडिवर्ए पर केसाद हमने हास्पित्ल का दाुरह किया था हास्पिटल में हमने असीजट से उसका हमावा हो चुका धुसरा जो एम्बॉलेंस थी हमारे है हो लाइक सपोर्थ प्रस जिसको भी हमने पुरित्रजंगत दीया कर दिया जिसका पूरा वहतन वारस दिजल करेंगे जिसमें हम आवर्नेस नहीं है इनको जागरत करने के लिए मास्क भियान चलाना चाहिए सारी लोग मास्क लगा के रहे और सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करें कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर के तबाई मचाने के बाद भी लोग सबक नहीं ले रहे एवं छेत्री जन लापरवा होते जा रहे और लोगों में कोरोना की तिस्री लहर का खौब भी नजर नहीं आ रहे इतना ही नहीं लापरवाई बरतते हुए कोरोना की तिस्री लहर को दावद भी दे रहे अब भी लोग सतर्क नहीं हुए तो कोरोना की तीसरी लहर अपना प्रकोब दिखा सकती है लालबरा मुकेले सेथ ग्रामी शेत्रों में कोरोना की तीसरी लहर का डर किसी भी में भी नजर नहीं आ रहा है और लोग बेपरवा होकर खुले आम बिना मास्त के घुम रहे हैं इसका प्रभाव किसी भी समय उनकी जान पर आ सकती है जबकि यह दूसरी लहर की अपेक्षा कम से कम दस गुना अधिक अवत खतरनाक सा भी थो सकती है लालबरा समदाइक स्वास केंद्र में कोरुना की तीसरी लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के दबारा जानकरी ली गई तो स्वास विभाग के दबारा बताया गया है कि कोरुना की तीसरी लहर के लिए बेपूरी तरसे तयार है और मरीज के आने पर पुना कोविट सेंटर महाविद्दल कन्या छात्रावास में प्राराम कर दिया जाएगा जिससे एक प्राचिल मुहारा आग लगने पर कुवा खोदा जाएगा जैसा चरितार्थ हो रहा है अभी तो ऐसा लग रहा है कि कुरूना के प्रतीर जागरूपता खताम हो गई है और हमें सासन के गाइडलाइन और क्रोना प्रोटोकाल की साब से चलना पड़ेगा जैसे उसमें कहा गया है कि सोचिल डिस्टेंस है और हंडड़ परसंट वेक्सिनेशन होना चाहिए और मास्क का प्रेवग होना चाहिए परंतों समाज में ऐसा महसूस नहीं हो रहा है अभी हम साधियों में भी देख रहे हैं, तो हज्जारों की संख्या में साधियों में भिल इखटी हो रही है, जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए, अगर इस प्रकार की स्थिती रही, तो इसके दूस्परणाम सभी को भोग पड़ सकता है, और अगर हम इससे सचेत रहे, बचे रहे, तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है, और हम भी सुरचित रह सकता है। देश में उमीकराम का बहुत पकोप है, उसके बावज़त की लोग यहां दलडर से बीना मास्क लगाए गुन रहे हैं, लोगों को साधानी बरतना चाहिए, और उसके साथ भी यहां के स्वसाशन को भी लोगों को जाखरिस लगनाचाहिए, मास्क लगाने के लिए लोगों प्रश्ट लोग बिना मास्क के रहते हैं लोगों को मास्क का बेनी पिटनी मालूम आज का मास्कों लोग डेपरेशन के रूप में लगाते हैं जब कि मास्क पुन परिक वाला और अच्छा मास्क ओमी क्रॉन नया वेरियंट आया है भी जो आज के डेट में 99% इंडिया में उ उतरनाख है इसमें अक्सीजन लेवल कम नहीं होता और प्रेसेंट उत्ता गंबी रवस्था में नहीं जाता है चूकि इसके साथ में सबसे बड़ी समस्क्राइए कि यह डेलिटा प्लस से पाज गुना ज्यादा सक्षा में इंफेक्शन फैलाने में और दूसरी चीज मैं लोगों से यही अपील करना चाहूंगा कि सबसे पहले आप मास्क लगाईए उससे पहले आप वैक्सिन लगाईए और सोसल डिस्टेंसिंग का पालंग कीजिए ताकि अपन कोरोना से बचने का सबसे अच्छा उपाई यही है इस बार तो विदायक निदी से जित्वी 40 मसी अपने आई थी और साय तो सम्भावना है कि और आ सकती है और दूसरी हम लोग के पास में जो हमने सामाजी के स्तर पर जो चंदा करके मशीन ही लिए ते वही हमार पास विवस्टेंसित रखी लिए है लालबरा में विदायक निदी से 40 अक्सिजन मसीन एमम समाज सीविंग के दवारा 17 अक्सिजन मसीन सहीद 50 बेडों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में इस्तित माहविद्द्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्ताई रूप से बनाया था जिसमें कोरोना संक्रमीद मरीजो का उपचार किया गया किन्तों धिरे धिरे कोरोना बीमारी खत्म होने के बाद कोविड सेंटर को पूर्णता बन कर दिया गया कोई लोना की तीसे लहर को देखते हुए स्वासिबाख हमारे तरफ से कोविट सेंटर चात्रावास पीजी कोविट केर सेंटर की विवस्ता की जाएगी एवं इसके सार में ऑक्सिजन एवं बैड की पूर्टा 30 बैड अक्सिजन बैड की विवस्ता उपलब थे बैड एवं 40 oxygen concentrator विदाएक निदिकी दोर हमें प्राप्ट हुए थे अभी शाशन के महातियम से 5 oxygen concentrator और प्राप्ट हो चुके हैं तोटल 45 oxygen concentrator अभी उपलब्थ है साथ हे 5 oxygen cylinder हमें उपलब्थ है यादि तीसे लहरा आती है और oxygen की और आशकता पढ़ती है तो जीना अस्पताल वाला घाट में oxygen प्लाट के मात्यम से हमें oxygen cylinders की वैस्ता करा दी जाए इसके साथ ही पूर में समा से भी संच्टाओं के द्वारा oxygen concentrator दान किया गया था वह सेकंड लहर के पस्चाथ उन्हें वापस कर दिया तो अभी तैयारी हो लेकर अभी कुछ यहां प गुरुबार की रात को बालाखाट गोंदया रोल पर हुई सड़कास्ते में बाईक सबार दो योकों की हुई मौत करिणापुर्थाना के अंतरगत वारा निवासी किस वश्य अंकित विसेन और 25 वश्य कार्थिक रहंग डाले रात को साल्टेगा से लोग रहे थे वापस अपने घर वारा अग्यात वहां ने मारी टक कर घटना सल पर हुई ती अंकित की मौत इलाज के दोरान कार्थिक ने गूंदिया में तोड़ा दम 17 दिसमर को पुलिस लाइन में मनाय गया पुलिस इस्थापना दिवास जिला पुलिस बलक के जवानों ने परेट की सलामी दी उपसीद रहे पुलिस के अला अधिकारी मध्य पुदेश के भीतर होने माले 33 पंचा चुनाओ और नगरी निकाच चुनाओ के लिए नयाले ने दिया आदेश OBC आरक्षन किया समाप्त OBC आरक्षन स्रीटों पर सामन स्रीटों की तरह होगा चुनाओ देवी तालाप पर NJT ने दिया देश फिलाल देवी तालाप से नहीं हटेगा अर्थिक्रमन नीजी स्वामी भूमी की जमिन होने की दिगई दलिल राजिय शासन और कलेक्टर को किया गया मामले के लिए अधिक्रहित लामता थाना के अंतरगत आने वाले खुरसोड़ा गाउं की दो दर्जन से अधिक महिलाओं ने थाना पहुंच कर बताई परिशानी पुलिस से की अपरादी और आसमाजिक ततो पर कड़ी कारवाई की माँ एने शुदार की पदादी कारियों ने जेटा संग त्रिवेदी महाज जाले के प्राच्षार के सोपा ग्यापन कोविड-19 के प्रकवपो देखती भी आनलाइन परिक्षाय जित किया जाने की मांग की शहर के बाढ़ नमर 20 में स्तित मा अनपुना मंदीर का हो रहें नव निर्मान 30 जनवरी से 6 फरवरी तक आयजित किया जाए गया प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम आटो चालको ने नगरपालिका के अधिकार्यों को सोपा ग्यापन बसे स्टेंड से आटो स्टेंड नहीं हटाये जाने की मांग की मध्यप्रदेश पेंस्टरंस एसोसेशन ने साथ सुत्री मांगों को लेकर कमला नहरू सभागार में आजित की आधिवेशन विभीन मुद्धो पर की गेशर्चा मध्यप्रदेश हासन के नवीन एवाँ नव करनी उर्जा एवाँ पर्यावरन मंत्री एवाँ बालाखाट की प्रभारी मंत्री हर्दीप स्री डंका शुनिवार को होगा बालाखाट आगबन बालाखाट जीले बास्यों की अच्छी खबर सामानिवन छेत्रों में वस 2018 की तुलना में दूगनी हुई बागों की संक्या उतर सामानिवन मंडल की 130 बीटों में मिले बागों की उपसीति की साक्षे बारश्री शेयर के भीतर बगेर पंजियों लाइसेंस के चड़ रहे दो चिकिस सक के क्लिनिक को किया गया सिल्बन 33 पंजिया चुनाव निर्वाचन के लिए मद्दान दलो के प्रतम प्रसिक्षन के दवरान 15 और 16 दिसम्बर को प्रसिक्षन से गायब रहे 19 कर्मशारी को कलेक्टर ने भीजा कारण बताव नोटिस 33 पंजिया चुनाव के नाव निर्वाचन के पाच विदीन 280 प्रत्याश्यों ने भरा नामांकन फॉर्म कोरोना की तीसरी लहर के लिए प्रदेश स्थर पर किया गया अलर्ट लालवर्रा में अधुरी तयारी के बीच चल रहे है तीसरी लहर की तयारी मरिशतो दूल डाक्टर भी छेहरे पर नहीं लगा रहे मास्क दूल खा रही ऑक्सिजन मसीन का बार हो रहे डेट तिसरी लहर की दस तक से पहले बारस सुनी में आक्सिजन प्लांट भश्चाचार की खुली पोल प्लांट शुरू होने से पहले ही फुट गया पाइप कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुबार विस्तरा ने लगाई फटकार हुआ सुधार वैलवर मुखेले से 12 किलोमेटर दूर कंजाई बंचयद गयते सक्तिपीट में 41 श्वश गार्ट के आउसर पर हो रहा स्रीमध भागवद गीता का युजन शरके गंगा नगर जाकपुर घाड की तरह ही कई बाडो का गंदा पानी गोंगले के रास्ते पहुँच रहा बैंगंगा नदी मैली होरी है बैंगंगा खामुज बैठे जिम्मेदार चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूड एंड हार्डवेर सेंटर राजगाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोड सिंदु भवन के बाजू में आजाच चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको मिलेंगे ब्राइंड आइटम्स, डेकोरेटिव डोर, प्लाइवूड एलूमिनियम सेक्शन, लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हार्डवेर की संपूर्ण श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं, यहीं आपको सही सामान उचित मुल्ले पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूड एंड हाडवेर सेंटर, नए शोरूम का पता, सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आचाच चौक पालाखाट आओ चलें वक्त की रफ्तार के साथ, शहर का पतिष्ठित पतिष्ठान बोरी कर सहरा इवाल्ज शोरूम में उपलब्ध है देश विदेश में पुसिद आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दती से बनी अनेक ब्रांडेट कम्पियों की दो पहिया गाडियां बैटरी से चलने वाली शांदार गाडियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुप्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चले वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्ज की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नमबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नमबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनेंस विधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद कमपनियों की गाड़ियां देखने और खरीदने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इछट के नीचे एक से अधिक कमपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यों त्री विलर हमारा वद्देश से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहारा इवाल्ज बर्व फ्रेक्ट्री रोड नर्मदान नगर श्यू मंदिर चौर बालखाट शेट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केयर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजेसी एंड डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी होई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्ण और चक्कराना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लगवा होना, हात प दातों को तार लगाना, पर्मानेंट भेस दात, मसोडो का इलाज, रोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिले, मुग के कम खुलने का इलाज, यहां ECG, पैधोलोजी, नेबुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलब्द है, तो याद रखे, वेद हेल्थ केर, मादूरगा मंदिर के पीछे, रेलवे स्टेशन रोड, हनुमान चौक, पालाखार आपके घर को आकर्शक और सुंदर बनाने के लिए शेहर के प्रसिद्ध प्रसिस्थान, होम्टाउन टाइल्स, डिजाइन तो इंप्रेस यू होम्टाउन टाइल्स में उपलब्द है सभी प्रकार की आकर्शक फ्लो टाइल्स, डबल चार्ज टाइल्स, जीवीटी, पीजीवीटी, नैनो, मैट फिनिश टाइल्स, वाल्ल टाइल्स, पार्किंग टाइल्स, अलिवेशन टाइल्स, किचिन टाइल्स, स्टील सिंक, ग्र सब्सक्राइब करने के बाद अपने के बुगतान करने में कोई परेशानी हो रही है तो आज ही प्लेश्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप डाउनलोड करने के बाद अब अपना कस्टमर आईडी डालें जो कि आपकी रिसीप में लिखा होता है अब डिफॉल्ट पासवर्ट वन डालकर लॉग इन करें अपना रजिस्टर्ट मुबाइल नमबर या कार्ड नमबर डालकर सिफ एक बार अकाउंट को वेरिफाई कीजि इतना ही नहीं चालू पाकेच, बिल या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी तो अभी अपना फोन उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप और आनद लीजिए अपने मन पसंद एंटेइनमेंट का अधिक जानकारी के लि बे पूबजिए यविजिए और नालोड हूर मूष जानकारी कर यजिए in a single home internet today is for everyone to get the best of all your digital needs you need the best internet experience switch to Padmeish broadband Balaghat's largest fiber broadband network Padmeish broadband delivers fiber technologies thin strands of glass that transmit light to give blazing fast speed upload heavy files as quickly as you download them enjoy incredible giga speeds of 1000 mbps get the promise speeds consistently use all smart devices together with virtually no dropping performance today Padmeish broadband serves in more than 120 villages and town together across Balaghat district welcome to the new era of digital experiences Padmeish broadband feel the speed अंपके-ईपकि लो या क्लेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुमार मिस्त्रा के दवारा पश्चु पालन एवं डेरी विभा की समिच्छा बैठक में अनुपस्तित पांच कर्मचारियों पर कारवाई के लिए निर्देशित किया गया है बैठक में मुखे रुप से किसान क्रेडिट कार्ड पर विश्त्र चर्चा की गई विकास खंडवार अधिकारियों की समिच्छा के दौरान अधिक से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड के आवेदर मेंकों में जमा करने हेतु निर्देश दिये गए बैटक में अनुपस्तित एवं कारे में लापरवाई बरतने वाले पांच कर्मचारी के एक माह का वेतन रोखने के निर्देश कितवारा दी गए आपको बता दे कि कर्मचारी अधिकारिये को निर्देशित किया जा रहा है कि मों अपना काम बेहतर तरीके से करे बाउजुद इसके किलापर वाही कम होने का नाम नहीं ले रही है नतीजा 33 पंचा चुनाम अध्दान की ट्रेनिंग में अब तक 19 कर्मचारी अनुपस्थित रहते जिन पर भी कारवही प्रस्तावित की गई है लालबरा मुख्यालेश से करीब देड़ किलोमेटर दूर राजमार सिवनी पर इस्तित पाउर हाउस के समीप अउल्या कनार मार पर इस्तित नहर में डुबने से 17-18 दिसंबर की दर्यवियानी रात में ग्राम पंचायत अउल्या कनार निवासी 42 वश्य 37 बेल की मौथ हो गई हेवां पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है प्राप्त जानकरी के नुसार अउल्या कनार निवासी 42 वश्य 37 बेल 17 दिसंबर को दोपर करीब 3 बजे घर से लालबरा जा रहा हूं करकर घर से निकला था किन्तो रात करीब 10 बजे तक मौँ वापस नहीं आया तो परीजनों ने आसपास उसकी पता साजी की किन्तो कुछ भी पता नहीं चल पाया जिसके बाद परिवार के सदर से शोग है 18 दिसंबर के सुबह जब ग्रामिन जन सुबह घुमने निकले तो उन्हें टेकाडी जला से की नहर माइनर जो ओल्या कनार होते वे पांधरवानी रामजी टोला के ओर आगे जाती है और पावर हाउस सिवनी मारग के समीप से गुजरी अल्या कनार मारग नहर के पानी में डूबा हुआ एक वेक्ति दिखाई दिया जिसके पास जाकर दिखा गया जिसके सिनाक्त अल्या कनार निवासी 42 वर्षी 37 पेल के नाम से पैचान हुए जिसके जानकारी उनके परीजन वो पुलिस को दे दी गई जिसके जो फानी में गिरने से उनकी सायथ पानी मानी एकर सरीम में चले गया तो अचानक लग्ति हो पी हो योगी ऐसा मुझे लग रा तो इस हिसाब से मैं ने देखाकि वे अग्सान को तुक है तो फेर नहारा रहा तने के बाद में हम लोगों ने रिपोट लखा हमारे जाम के ग्राम सेवक दोरु के तरहा तो नहार के पाने में गिरके प्लाव पज़ा थे पता में पाने में डूबने इसी मग कुई है जो सफ़ाठी नजी से नकलिये और अपने अ प्राप्त जानकारी के नुसार लीना कमाई का ग्राम प्रेल वही परशाई का है जिसका विवा दो साल पहले लखन धुर्वे ग्राम दमो कालोनी निवासे के साथ सामाजी करीती रिवास से हुआ था शादी के बाद से ही लीना अपने सस्राल में रह रह रही थी जिसकी एक दस महा की दो दुमहू बेटी खुशी है बताये गया कि लखन धुर्वे शादी के बाद से ही अपनी पतनी लीना को दहच की मांग को लेकर शारिरिक वामानसिक रूप से पताड़ित करते हुए उसके साथ कुरुता प्रुवक वेभर करते आ रहा था 12 वो 13 दिसंबर की दर्मियानी रात में लीना ने पती लखन धुर्वे के दवारा दी जा रही देज बतारना से परिशान होकर उससे अपनी दूद मुही बच्ची को घर में सोता हुया छोड़ कर घर के पीछे खलियान के पास इस्तित करन के पेड में फासी लगा कर उसने आत्मरत्य कर ली थी स्टोपी आदित्य मिश्रा ने मर्ग जांच के उपरांत इस मामले में म्रतिका लीना धुर्वे के पती लखन धुर्वे के विरुद धारा 306-304B-492A भारती दर्णे विधान के तहत अपराद दश किया और इस अपराद में लखन धुर्वे के कुर्प्रिम कोट ने बड़ा आदेश जारी करते हुए महराश्य की तर्च पर प्रदेश के भीतर भी इस चुनाव में OBC आरक्षन को समाप्त कर दिया है आदेश के मुताबिक अब जिन इस्तान पर OBC आरक्षन के लिए स्रीट आरक्षित की गई थी उन स्थानों पर सामन स्रीट घोसित कर दिया गया है मतलब साफ है कि अब OBC आरक्षन वाले स्थान पर सामने रूप से कोई भी प्रत्यासी किसी भी वर्ग का प्रत्यासी चुनाव में अपनी किसमत आजमा सकता है आपको बता दे कि पंचाय चुनाव को लेकर एक हपते से चल रही कसमकस में आज़े निर्वाचन आयो को खुद करना है कोट के सकादेस के बाद पंचेय चुना की प्रकिरिया पर रोक लग सकती है हलाकि अभी तक राजजे निर्वाचन आयो की ओर से इस मामले में कोई अभीमत नहीं आया है MP में पंचया चुनाव में रोटेशन प्रक्रिया सहित अन्य प्रक्रियाओं का पालन न करने को लेकर सुप्रीम कोट में अहम सुनवाई हुई याचिका करताओं के वकिल वरिष्ट अधिवक्ता विवेक तंखाओं के मुताबिक राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देश दिये गए है कि चुनाव सविधान के इसाफ से हो तो ही कराए मद्यपदेश में आरक्षन रोटेशन का पालन नहीं किया गया यह सविधान की धारा 243C और D का साप उलंगन है अभी सुप्रिम कोड का विस्तरत आदेश आना बाकी है इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि कोड का आदेश मिलने के बाद चुनाव रोकने पर नहीं नहीं लिया जाएगा मुख्य चिकिस्ता या एवं स्वास अदिकारी डॉक्टर मनुच पांडे के दवारा बगेर पंजियन एवं लाइसेंस के मद्यपदेश उपचरिया ग्रह तथा रुजोपचार अधिनियम का उलंगन कर वारासुनी में संचालित दो चिकिस्ता क्लिनियों को को सिल बंद कर कुतुर पांडे के लिएडी का अधिकन के लिएवं लाइसेंस नहीं पाई गया जिस पर डॉक्टर विमल के वीशन के क्लिनिक में पाए गए उपकरनों एवं आउश्वधियों को जप्त कर क्लिनिक को सील बंद कर दिया गया है इसी प्रकार वारशनी शहर में सिविल लाइन के पीछे मस्दित के पास अनुप शोबे अधिवक्ता के मकान में प्रतम तल पर किरायक पर मकान लेकर डॉक्टर आरेच थेर के द्वारा निजी अस्पताल संचालित की जाने की सूचना पर तैसलदार राजिंदर टेकाम के नेतरत में गठी दल के सदसे जिलाची किस साले के मेडिकल आफिसर डॉक्टर अरुन कुमार शहर के दवित आला पर केगे अतिकरमन प्रकरन की सुनवाई के मामली में इंजीटी ने आदेश अनूसार इस प्रकरन में उनकी ओर से किसी भी तरग के कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान NGT ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम्त कारवाई की जाएगी आपको बताते कि NGT में दर्श की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्ले क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगबा आठ एकर से अधिक बताये गया है पुलिस लाइन तालाब रगबा तीन एकर महरा तालाब रगबा चार एकर मोती तालाब रगबा लगबा बावन एकर बुदोभी तालाब रगबा लगबा छे एकर देवी तालाब रगबा लगबा लगबा सूला एकर दरी तालाब रगबा लगबा साड़े चार एकर दसा गया है कि यह तालाव रिसप डेवलपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलाकि साधिश में इस पात कहीं वे उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालाव का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मद्दविशासन और बालाखा जिला प्रसासन को किस तरह से कोई के पाले में डाल दे है कि यहां रुकते एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हाजी रोते हैं खुश खबर खुश खबर रोटरी क्लप आप वालग हाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जलेवासियों के लिए अभिनाव पहल अनंदम उत्सव व्यापार मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे पारिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्सव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कम्पनियों के उत्पादों की विशाल श्रंखला, ग्राहक, वित्रक और धिर्माता के मत, सीधा संबंध, व्यक्तित वविखास के लिए प्रतिस परधाओं का आयोजन स्वादिस्ट गंजनों की विशाल श्रंखला, बच्चों के लिए आकर्शक जूले और सांसकतिक कारे करम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक समय अप्रान 4 बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकस्र स्कूल खेल बैदान सर्धित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मित सिंध पसरिचा अध्यक, रोटेरियन भरत प्टानी सच्यू, रोटेरियन देविंग सिंग चंजल मेला केर्मेन, समत पतादिकारी और सदसेगाण, रोटे कलब आप बालाखाड टाईगर बालाखाड अगर आप टेली जानते हैं, तो आपके लिए धेरु जाब कर रहे हैं इंतजार, जिहां कि ये सच है कोई सपना नहीं तो आईए और सीखिए टेली प्राइं, टेली विट जीस्टी और एकाउंटिंग के छित्र में बनाईए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कम्प्यूटर टेली कमपनी बैंगलों से मानता प्राप जिले की एक मात्र संस्था जहां दी जाती है टेली के नए साफ्टेवेर टेली ट्राइंग की ट्रेनिंग लाइट एकाउंटिंग और जीस्टी की ट्रेनिंग एकाउंस ट्रेनिंग के छित्र में 14 वर्सों से प्रसुद्ध संस्थांत अनपूर्णा कम्प्यूटर पता है माविर फर्निचर के बाजु में गोंधिया रोट बाला घाट मश्रूम AD पाउडर और इंडिन मश्रूम एंट फूड प्रोडक्स पस्तोत करते हैं मश्रूम AD सूप पाउडर अब एक नहीं आकशक पैक में मश्रूम सूप पाउडर आपके शर्ली की इम्म्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और खतरनाख वाइरस से लड़ने मदद करता है मश्रूम सूप पाउडर भूख बढ़ाए और खून की माकरा बढ़ाता है आपके बाचन तंतर को मजबूत करता है दुबले पन और कमजोरी को दूड करने में सहायता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अवश्य अपनाएं और अपने और अपने परिवार का स्वास्त बढ़ाएं मश्रूम एदी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर करें अकाल मरसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े यह भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिलेवासियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 दिन शनिवार को नए साल की शुरुआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 9999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोस्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्यमन करते हुए मा काली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादों से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्तिती दव्यकरा कर उन्यलाज अर्जित करे निवेदा महाकाल सेना बबबब सेना कालों के काल जै बाबा महाकाल पदमे सिटी केबल के सम्मानी और भुकताओं को सुचित किया जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पदमे सिटी केबल के एप से करे या हमारे द्वारा दिये गए क्यूर कोड चाही करे आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पद में सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत बुक्तान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइक बुक्तान ना करे कि ब्रेके बाद एक बाफ इससे आपका स्वागत है परते खबरों की और शादी का प्रलोभन देकर नाबारी की लड़की को घर से भगाने और उसके साथ बार बार दुसकंद कर उससे गर्वहती करने के एक मामले में शुक्रवार को अंतिन सुनवाई करते हुए पासको एक बालाखाट के विशेश नायदी सानन पिर राहूल की विद्बारना दालत ने थाना लामता रामबुडिया गाव निवासी 26 वशी आरूपी युवक धर्विन नेवारे को दोशी करार देते हुए 10 साल का ससम्रकारा और पांच अजार रूपई के जुर्माने से दंडित कर जेल भीज दिया है। पर भी लड़की का कहीं पता नहीं चल पाया। इससे आरूपी के द्वारा पहला फुसला कर साथ ने भगा कर ले कर गया था। नावालिक लड़की के वार्ड नमबर चार छोटा गुंदी अस्तित एक किराय के कमड़े से दस्तियावी की गई थी। जहां फुस्तास में न आकपूर पहुंच का दुर्गा मंदिर में श्यादी की थी। नावालिक की सिकायत पर लाम्ता पुलिस ने प्रकरण में धारा 376 दो एन और पांच अबलिक 6 पासको एक्ट का इजाफा कर प्रकरण को नयाले में प्रसुत किया था। इस मामले में अभियोजन पक्ष की उर से पैरवी प्रभारी जिलाव अभियोजन अदिकारी सरीत ठाकूर के द्वारा की गए थी। में इस बात का उल्ले किया गया है कि अप अरहारे करणों की वज़े से जिलापंचात अद्देश के आरेक्षन की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है। आगामिती थी तय होने पर सुचना दे दी जाएगी। जब रात करिब दस बज़े मोटर साइकल से अपने घर वापस जा रहे थे। उसी दर्मियान सालिटे का चौक सोसाइटी के समीप किसी अग्यात वहन ने उनकी मोटर साइकल को ठोस मार दी। जहां उसकी गंभीर हालत को देखते हुए चिकिस सकों ने प्रात्मी उपचार के बाद उसे रात में ही गोंदिया रेफर कर दिया गया था। जिसकी रास्ति में ही मौत हो गई। उदर मरतोकों की सुचना मिलने पर अस्पताल चोकी ने धारा एकसो शवात्तिर के तहत मर्ग कायम कर पंचनामा सहीत अन्य आवश्य करवाई कि वहीं दोनों मरतोकों के शव का पोश्माडम करवा कर शव अंतिम संसकार के लिए उनके परिजनों के सुपूर्थ कर दिया गया है नगर के वाड़ नमर 20 में इस्तीद मा अन्नपुना मंदीर का नौ निर्मान हो रहा है इस अवसर पर 30 जन्वरी से 6 फरवरी तक भव्य प्रान प्रतिष्ठा समारों का आयजन किया जा रहा है इस अंदर में मा अन्नपुना मंदीर स्ट्रस्ट के पतादी कार्यों के दबारा अन्नपुना मंदीर प्रांगन में पत्रकार वारता आयजित कर जानकारी देते हुए बताया कि यहां पुर्व से जो मा अन्नपुना मंदीर था मा 110 वर्ष का हो गया था जर जर होने के कारण नए मंदिर का निर्मान किया जा रहा है जिसका कारे लगफ़क पूर्णता की ओर है भवे प्रान पतिश्टा का कारेक्रम आयुजन कर मातारानी को नए मंदिर में विराजित किया जाएगा उसको बहुत ज़्यादा प्रचाहित करेंगे जिलह भर में महराष्ट में गोंदिया में नाकपूर में जहा था हम लोग सब्सक्राइब करेंगे हम लोगों को इस पुन्य लाब में सामिल करेंगे हमारा उद्देश मंदिर जब जरजर हो गया था उसको बचाने का था तो पूरी तरह से उसको भी सज्जित किया गया हमारे आर्केटर्ट आलोग नेमा जी ने इसमें एहम भूमी का निभाई क्योंकि मंदिर की मूर्तियां म महां से विस्थापित करना बड़ा कठिन काम था और धार्मी के रूप से लोग यह भी बोलते हैं कि मंदिर कैसे आप विस्थापित कर पाओगे तो उस सब को हमने लोगों से प्रकान विद्वानों से सलह करके पुजा पाट करा कर माता जी को एक उनके कक्ष में अनपुर्णा मंदिर यहां पर है अनपुर्णा मंदिर में मेरे खाल से एकी मात हर था और बहुत कम पाए जाते हैं, नगर अनपुर्णा मंदिर के इस मंदिर के मामले में एक आज आता है कि यहां का अन्ध म刚 को अगन के महीने मज़े अनाज मिलता है वो अनाज अपनी कोठी में ले आकर डालें तो जीवन भर आपको धन्य धान की कमी नहीं होगी बहुती सिद्ध पीठ है माता जी कई चमतकार देखने मिलते हैं जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक जो साथ दिवसी कारेक्रम होने वाला है ये बहुत भवे प्रान प्रतिष्ठा का कारेक्रम होगा मैं आपके मात्यम से जिले के नगर के सभी भक्तों से अनुरोद करता हूँ कि जब भी समय मिले कम से कम एक बार आके इस मंदीर में जब प्रान प्र प्रतिष्ठा के करेक्रम होंगे उसमें सामिल हो तो आपको एक अलगी आनन्द के अनुगोति हो हूँ कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर के तबाही मचाने के बाद भी लोग सबक नहीं ले रहे एवं छेत्री जन लापरवाह होते जा रहे और लोगों में कोरोना की तिसरी ल में कोरोना की तिसरी लहर का डर किसी भी नजर नहीं आ रहा है और लोग बेपरवा होकर खुले आम बिना मास्क के घुम रहे इसका प्रभाव किसी भी समय उनकी जान पर आ सकती है जबकि यह दूसरी लहर की अपेक्षा कम से कम 10 गुना अधिक और खतरनाक सा भीत हो सकती है लालबरा समदाइक स्वास केंद्र में कोरोना की तिसरी लहर की रोकताम की तयारी की समन्द में पदमेश 24-7 की टीम के दबारा जानकरी ली गई तो स्वास विभाग के दबारा बताया गया है कि कोरोना की तिसरी लहर के लिए बेपूरी तरह से तयार है और मरीज के आने प और हमें शासन के गाइडलाइन और टोणा प्रोटोकाल की साफ से चलना पड़ेगा जैसे इसमें गया है कि सोशियल डिस्टेंस नहीं है और हन्डिट परसंट वेक्सिनेशन होना चाहिए और मास्क का प्रियोग होना चाहिए परंफु समाद में ऐसा महसूस नहीं हो रहा है अभी हम साधियों में भी देख रहे हैं, तो हज्जारों की संख्या में साधियों में भिल इखटी हो रही है, जबकि प्रोटोकाल यह है कि लगभग 200 लोगों की बीच में साधिया हो जाना चाहिए, अगर इस प्रकार की स्थिती रही, तो इसके दूस्परणाम सभी को भोग और अगर हम इस सचेत रहें बचे रहें, तो तीसरे रहर को बचाया जा सकता है, और हम भी सुरचित रह सकता है। इसके दूस्परणा चाहिए, तो मास्क लगाना जरूरी है। जिसे आप लेकर होगे लाल बर्वादर में कि अधिकान लोग क्या बिना मास्क की रहते हैं, और अच्छा मास्क की बना मास्क की रहते हैं। अच्छा मार्ण एक नया वेरियंट आया है भी जो आज के डेट में 99 पेसेंट इंडिया में उसके हो चुके हैं चुकि डेल्टा प्लस से कम खतरनाक है इसमें अक्सिजन लेवल कम नहीं होता और पेसेंट उकता गंबी रवस्था में नहीं जाता है चुकि इसके साथ में सब से पहले तो आप मास्क लगाई है उससे पहले आप वैक्सिन लगाई है और सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग कीजिए ताकि अपन कोरोना से बचने का सबसे अच्छा उपाई यही है इस बार तो विदायक निदी से जिक्तिवी 40 मशीन आई थी और सुरक्षीत है और साय त कि तैयारी प्रारम कर दें दिन चाहिए जिससे समय रहते तीसरी लेहर को नियंत्रित किया जा सके धूल का रही औक्सिजन मसीन कबार में पड़े औक्सिजन बेट कोरोना की दूसरी लेहर की भीसंत तबाही को देखते विए लालबरा में विधायक निदी से 46 औक्सिजन मस सहीद पचास बेड़ों का कोविड सेंटर नगर मुख्यले में इस्तित महाविद्यालाई के कन्या चात्रावास में अस्थाई रूप से बनाया गया था जिसमें कोरोना संक्रमिद मरीजों का उपचार किया गया किन्तो धिरे-धिरे कोरोना बीमारी खत्म होने के बाद कोवि प्रकेर सेंटर की विवस्ता की जाएगी एवम इसके साथ में ऑक्सीजन अवां बैड की पूर्था 30 बैड़ेड ऑक्सीजन बैड की विवस्ता उपलब्थ है बैड एवम चालीस ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर विधायक निदी की दौर हमें प्राप्थ हुए थे अभी शाश चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी प्रतिष्थान गीता प्लाइवूट एंड हाडवेर सेंटर राजघाट चौक बाला घाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सरकिट हाउस रोट सिंदु भवन के बाजू में आजाट चौक बाला घाट में शिखर शुरू हो रहा है यहां आपको प्लाइवूट एलूमिनियम सेक्षन लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर श्रंकला अब आपको बड़ा शहर जाने की जरूरत नहीं यहीं आपको सही सामान उचित मुल्य पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूट एंड हाडवेर से इंटर नए शोरूम का पता सिंदु भवन के बाजू में सर्किट हाउस रोड आजा चौक पाला खाट आओ चलें वक्त की रफ्तार के साथ शहर का पतिष्ठिक पतिष्ठान बोरीकर सहरा इवाल्ट शोरूम में उखलब्द है देश-विदेश में पुसिद्ध आधुनिक तकनीक और एकदम हाई-टेक पद्दती से बनी अनेक ब्रांडेट कंप्रियों की दो पहिया गाडियां बैटरी से चलने वाली शांदार गाडियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुफ्ति लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्स की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नमबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नमबर वन की रेकिंग वाला शोरूम फाइनेंस स्विधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कमपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इछट के नीचे एक से अधिक कमपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यों त्री विलर हमारा वद्देश से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंखला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केयर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसी एंड डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदु में और मदु में से जोड़ी होई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थाइराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना सरदर्द और चक्कराना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घहात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लखवा होना, हात पैर और जोडो में दर्द वजलन होना पिमारियों का सफलत मिलार, मूग एवं दंद रोग विश्चक के डॉक्टर निली मा वेद प्रकास लिल्लारे, बीना दर्द के दात निकालना, दात और मसूड के दर्द का उपचार, तेड़े-बेड़े दातों को तार लगाना, पर्मानेन फैस दात, मसूडों का इलाज रोट के नाल, दातों पर केप चड़ाना, दातों की सफाई, दातों की फिले, मूग के कम खुलने का इलाज, यहां ECG, पैथोलोजी, नेबुलाइजर और सम्मधित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलप्त है, तो याद रखे, वेद हेल्थ केयर, मादूरगा मंद के पीछे, रेलवे स्केशन रोड, हनुमान चौक, पालाखान, आपके घर को आकर्शक और सुन्दर बनाने के लिए, शेहर का प्रसिद्ध प्रसिस्थान, होम्टाउन टाइल्स, डिजाइन तो इंप्रेस यू, होम्टाउन टाइल्स में उपलब्द है, सभी प्रकार की आ स्टील सिंक, ग्रे नाइट, क्वार्ट्स, सैनेटरी प्रोड़क्स, क्वमोड, डिजाइन वाश बेसिन और बातफ़ेर एक्सी सिरीज की आकर्शक शंकला, आकर्शक नल फिटिंग और शावराधी की संपून रेंज, तो चले आईए और सजाईए अपने सपनों का घर होम हमारा पता है, होमटाउन टाइल्स, वैयर रोट, डॉक्टर गादी के सामने बाला घाड, क्या आपको अपने केबल के भुखतान करने में कोई परिशानी हो रही है, तो आज ही प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप, डाउनलोड करने के बा पेमिंट के लिए एड बैलन्स टू वालेट में जाए और अपना अमाउंट एंटर कर पेनाओ पर क्लिक करें, अब अपने मन चाहे पेमिंट में थर्ट से पेमिंट करें, इतना ही नहीं चालू पैकेच, बिल या पिछले भुखतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी, तो अभी अपना फोन उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल अप और आनद लीजिए अपने मन पसंद एंटर्टेनमेंट का, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 831-9969927, 888-7800-6435 Internet is part of everything you do today. We know just how important it is for you. Be up to watch your favorite shows or download movies, enjoy high-speed gaming, work from home, take up online courses, uninterrupted video calls, or to power multiple device in a single home. Internet today is for everyone. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience. Switch to Padmeish Broadband, Balaghat's largest fiber broadband network. Padmeish Broadband delivers fiber technologies, thin strands of glass that transmit light to give you blazing fast speed. Upload heavy files as quickly as you download them. Enjoy incredible giga speeds of 1000 mbps. Cut the promise speeds consistently. Use all smart devices together with virtually no dropping performance. Today, Padmeish Broadband serves in more than 120 villages and towns together across Balaghat district. Welcome to the new era of digital experiences. Padmeish Broadband, feel the speed. Padmeish Broadband, feel the speed. प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के अंतरगत जिला अस्पताल में काम कर रहे हैं लगबग 250 युवाओं को अब बेरोजगार होने का डर सताने लगा है युवाओं के दवारा प्रभारी मंत्री हर्दीप सीन डंग से मुलाकात कर उनके रोजकार की वेवस्ता की जाने की मांग की गई जिला अस्पताल में फ्रंट लाइन वर्कर के रूप में काम कर रहे हुआ उने प्रभारी मंत्री स्री डंग को बताये कि कोरोना संक्रमन की आहट को देखते वे उन्हें प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के तहा जिला अस्पताल में 90 दिन की ट्रेनिंग दी जा रही है जिसमें उन्होंने करीब 150 उर्पय के हिसाब से मान दे दिया जाता है जबकि ट्रेनिंग के तहत उन्हें मरीजों की देखभाल करने, दवाई गोली का वित्रन करने, एंजेक्शन लगाने, मलहम पट्टी वा आक्सिजन से संबंदित सुविदाय देने के कारे सहित एक नर् अच्छा जब आपको यहां पर ट्रेनिंग पर लगे थे उस समय क्या बात हुई थी आप लोग की? अच्छा तो अब आप चाहते हैं कि अगर कोवीड नहीं आता? नगरपालिका की दस्तेने अतिकर्मन हटाने के कारवाई करते भी शनिबार को नगर के MLB स्कूल पधिसर में लगने वाली करीब एक दरजन दुकानों के अतिकर्मन को हटा दिया नगरपालिका के द्वारा कीगे इस कारवाई से सड़क किनारे दुकान लगाने वाले फुटकर व्यापारी काफी नाराज है जिन्होंने अतिकर्मन हटाने का जमकरी विरोध किया इस दौरान फुटकर व्यापारियों और नगरपालिका के टीम के बीच जमकर बहस भी देखी गई MLB स्कूल की सड़क किनारे दुकान लगाने वाले फुटकर व्यापारियों ने इस कारवाई का विरोध करते हुए उनकी दुकान हटाने से उनके बेरोध कार होने के बाद कही और दुकान लगाने के लिए दूसरी जगा दिये जाने की भी मांग की आप लोग को भी हटाया कि? क्या बोले नगरपाली का वाले कुछ नी बोले फिर नगरपाली का की गाड़ी आई और हटाने बोले फिर हटा के लेके चले गए मेरी स्वाक्स, लेडिस स्वाक्स और लेडिस पर्स की दुकान है क्या हम लोग ज्यादा नहीं सब्ता में पाच छे दिन दुकान लगाते एक दो गंट कितने घंटे रहते हैं? मिनियों तीन से चार गंटे से आज अगर पाली का वाले आए जी आटा हैं क्यों हाटा हैं? अगर पाली का वाले आए हटा हैं जब कि हमने गल्स कालेज परिशार में भी लगाए थे बर हटा दी होंगे क्या कहे के हटा हैं लोग बोले कि यह चात्रा उस परिशार है इदर के दुकान नहीं लगा रहा हैं अच्छा आपने बोले नहीं कि हम छोटे हैं पुटकर वैप्रा दिन तो रहने दो सव देड़ सो का पेट्रोल जला के आए तो इसमें क्या होता है दिक्कत होता है अच्छा आज जैसे कितने दुकान दरों को हटा आए गया है यहां तो सरकाने लगबग 10-12 दुकाने लगती थी सर सबी लुक बंदी थे आज अच्छा यहां अन्यतर जगह आपको दिये या पिर हटजाओ बोले आप कहीं भी जाके लगा लो कैसे बाकि यहां से भी हटा द मुखिनगरपाली का अधिकारी सतीस मरसेनिया ने बताए कि किश्वीवेक्ति ने CM हेलफ लाइन में फुटकर व्यापारियों की सिकायद की थी इनकी सिकायद मिलने पर नगरपालिका के द्वारा अतिकरमन हटाने की कारवाई की गई है महीं उन्होंने फुटकर व्यापारियूं के लिए नगरपालिका के पास जगन ना होने की बात कहते हुए फुटकर वैपारिंग को दुकान लगाने के लिए दूसरी जगर देने से साफ इंकार कर दिया है लामदा थाने के चरेगाव पुलिस शोगी छेतरे के अंतरगत आने वाले ग्राम टीटवा में एक लड़की को उसी के पडोस में रहने वाली मा बेटी ने हाद बुकों से बेहरमी पुर्वक मार पिट कर घायल कर दिया घायल लड़की रजनी महोबे 19 बश ग्राम ट्रीटवा निवासी को जिला अस्पताल में बर्ति किया गया है प्राप्त जानकरी के नुसार 18 दिसमर को रजनी अपने घर में थी जिसके माता पिता काम करने बाहर चले गये थे दस बजे करी पडोस की राइवन तबाई की बखरी रजनी के बाड़ी में आ गई थी रजनी ने बखरी को भगाया तो राइवन तबाई अपने बेटी प्रतिमा के साथ आई और रजनी से विवात करते भी राइवन तबाई ने अपने बेटी प्रतिमा के साथ रजनी को बेहरहमी पुरवक मारपीट कर उसे घायल कर दिया मारपिट में रजणी बेहोश होगी थी जिसे बीच बचाव के बाद रजणी को एक सवाट एम्मूलेंसे जिलास पताल बाला हाट लाकर भरती किया गया कलेक्टर डॉक्टर ग्रिश कुमार मिस्त्रा के दवारा पश्चु पालन एवं डेरी विभा की समिच्छा बैठक में अनुपस्तित पांच करमचारियों पर कारवाई के लिए निर्देश रिद किया गया बैठक में मुखे रूप से किसान क्रेडिट कार्ड पर विस्त्र चर्चा की गई विकास खंडवार अधिकारियों की समिच्छा के दौरान अधिक से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड के आवेदर बैंकों में जमा करने ही तू निर्देश दिये गया बैटक में अनुपस्तित एवं कारे में लापरवाई बरतने वाले पांच कर्मचारी के एक माह का वेतन रोखने के निर्देश करेक्टर की दवारा दिए गये आपको बता दे कि कर्मचारी अधिकारिये को निर्देशित किया जा रहा है कि मों अपना काम बेहतर तरीके से करे बाउजुद इसके किलापर वाही कम होने का नाम नहीं ले रही है नतीजा 33 पंजा चुनाम अध्दान की ट्रेनिंग में अब तक 19 कर्मचारी अनुपस्थित रहते जीन पर भी कारवाही प्रस्तावित की गई है प्रतिशत मेचिंग के साथ मेचिंग की दुनिया में जले का जाना पैचाना राम वर्दमान साड़ी भंडार जिहां वर्दमान साड़ी भंडार में है मनमोह के दुपटे, दुलेगा सूट, दुलहन के लाचे, बनारासी सिल्क साड़ियां, दुलहन चुननी, साफा कपड़ा, बांधिन साड़ियां, रेमन्स याराम और तुलसी जैसे ब्रांडेट कंप्यों के पेंट शर्ट के कपडबे प्रांडेट कम्तियों की लेगिन और पेंड, पातल, वायल, निवार, साथी, सभी हैंड लूप, आइटम्स जैसे बेट शीट, कंबल, मच्छरदानी, सोफा कवर, सेट, कंपाटर, एसी कंबल और परदे की भव विशाल रेंज, इसके अलावा मेचिंग की विशाल शर्कला म फैंसी नेट, प्रोकेट, आरगेंजा, पॉपलिन और सभी प्रकार के सिल्क मटेरियल, वेलवेट, सिल्क पेटिकोट, काटन पेटिकोट, दोबाई दोर का रूबिया और जार्जेट का अध्बुत संग्र, इसके अलावा भगवान के कपड़ों का अनुपम संग्र, साथ टेंट, कपड़े, दरी, चटाई और कार्पेट की विशाल रेंग तो जरूर आईएगा, वर्दमान, साधी घंडार, आडवानी, कंपलेक्स, श्याम काकिज के सामने में रोट वाला घाट, प्रोप्राइटर, विमल, उमार, बोत्रा, शांदार कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए श्री शिबदार्थ कलेक्शन लेकर आया है एक से बढ़कर एक ब्रांड़ेट कंपनियों के कपड़ों का शांदार कलेक्शन जहां आप पाएंगे बुर्धिन की साधिया, दुले का तूत, शेरवानी डिजाइनर साधिया शांदार लाचा, लच्वी पती, विशाल और सुभाच जैसी कंपनियों के पेली, शिंक, कॉटन और फ्रेंची साधिया, अधित गड़ला, सियराम, रेमंड गुर्मल जैसे ब्रांड़ेट कंपनियों के पेंट, शर्ट, टी-शर्ट, कॉटन पेंट और फ्रेंची शर्ट शांदार श्रंखला इसके अलावा, नाव और फापल, वायल, बेटशीट, चादर ब्लांकेट, भोटी और टाविल, साथी फेंची कुर्टिया, प्लाजो फेट, शरारा, घरारा, सल्वार शूट का शांदार कलेक्शन, यानि शांदार कपर मिलने का एक मात्र विश्वस् स्थान, तो चले आईए, श्री शिदार के कलेक्शन, राजगाट चौप, गभी चौप वाली बली, बालागाट, ब्रांडेट कंपनियों के कपड़े पहनने के शौकिनों के लिए, शेहर का पसित, जगमगाता नाम, अभी नंदन फाइशन, जहां है, मुफ्ती, स्पाइक सिगनेचर और स्ट्राइब जैसे मशूर, ब्रांडेट कंपनियों के एक से पड़कर एक आकरशक और अधभुत, जीन्स, शर्ट, टी-शर्ट और लोवर की शानदार श्रंखला, साथी दुले का सूट, शिरवानी और गोर्ता पैजामा, उलन के कपड़ों की विशाल श्र गवर्मेंट्स, लेडिस, जेंट्स और बच्चों के बेहद खुबसूरत जैकेट जो यहां वो कहीं नहीं, तो मोस्ट वेलकम अभिनंदन फैशन अहिंसा द्वार के पास काली पुर्भी चौप, भालगाट, बच्चों के सभी प्रकार के फैंसी कपड़ों के मिलने का एक मात्र इस्थान, अभिनंदन कलेक्शन, युवाओं का बहतिन भविश बनाने द्रण संकल्पित, शेहर का एक मात्र पतिष्टित नाम, युवं इस्टिट्यूट, प्लेटपार्म फार यूथ, बैंक, ससी, रेलवे, आरक्षक, वनरक्षक, आईटियाई, टियो, एस आई, व्यापम, पटवारी, संविदा वर्गतीन और अन्यप्रतियों की परिक्षाओं की बहतर तैयारी सिर्फ राखवेंद्र मिस्रा सर के युवं इंस्टिटूट में कराई जाती है, पिछले पांच वर्सों से सरवाजिक सिलेक्शन का रिपॉर्ड, इसके अलावा, दस वर्सों के अनुभवी, रागवेंद्र मिस्रा सर के मार्ग दर्शन में, एड्मिशन ओपन फॉर यॉर ब्राइट फ्यूशर, आर्चिक रूज से कमजूर विध्यार्कियों के लिए, फ्री कोचिंग क्लासेस को याद रखें, यहां गेटार प्रिशिक्षन की भी आटो कापी के बाजू में सरकिट हाउस रोड बालख रखें। प्राप्त जानकरी के नुसार, औल्या कना निवासी, ब्यालिस वश्य सतीस बेल, 17 दिसंबर को दोपर करीब तीन बजी घर से लालबरा जारा हूं करकर घर से निकला था, किन्तो रात करीब दस बजे तक मह वापस नहीं आया, तो परीजनों ने आसपास उसकी पता साजी की किन्तो कुछ भी पता नहीं चल पाया, जिसके बाद परिवार के सदर से शोग है। मैं नहर से जा रहा था, तो मुझा लोग की हाप मुझे पता चल लगा कि हमारे ग्राम के युवक्त सतीस कुमार बैर, नहर में जो है, मुलत अवस्ता में मुझे पाए गया, मुझे ऐसा लगा कि सायदो सुबह या राती में आये होंगे, और सायद हो सकता है कि उन्हें टा जिसके करांग जो पानी में गिरने से उनको सायद पानी वानी अगर सरीर में चले गया होगा तो अचानक बद्धी हो गई होगी, ऐसा मुझे लग रहा है, तो इस हिसाब से मैंने देखा कि वे मृत हो चुके है, तो फिर मृत थाना रहा, थाना में जाने के बाद में, हम ल पाने में डूबने से मरत कुई हो चर्गाटी नहीं है, जो चर्गाटी नजी से नकली है, और अपने पाना रहानी तर्गी है, किसी डेट वी क्या नाम लिखते हो? 27 बैज क्या उमर हो? 40 बैज बिरसा थाना चेतर के अंतरगत आने बाले ग्राम दमो कालोनी में, 22 वश्य नव वीभाहिता लीना धुर्वे ने पती के द्वारा दी जारी दहज पतारना के चलते अपनी 10 माहा की दुद मुही बेटी को छोड़ कर फासी लगा कर आत्मत्या की थी बिरसा पुलिस ने दहज हत्या के इस मामले में लीना धुर्वे के पती लखन धुर्वे 24 वश्य को गिरपतार कर लिया है जिसे न्याईक अविरप्छा मुजिला जेल भिजवा दिया गया है प्राप्त जानकारी के नुसार लीना का माईका ग्राम रेल वाही परशाई का है जिसका विवा दो साल पहले लखन धुर्वे ग्राम दमो कालोनी निवासे के साथ सामाजी करीती रिवास से हुआ था शादी के बाद से ही लीना अपने सस्राल में रह रही थी जिसकी एक दस महा की दोध मुह बेटी खुशी है बताये गया कि लखन धुरवे शादी के बाद से ही अपनी पतनी लीना को दहच की मांग को लेकर शारिरिक वामानसिक रुप से पतारित करते हुए उसके साथ कुर्वता पुर्वक वेभार करते आ रहा था 12 वर 13 दिसंबर की दर्मियानी रात में लीना ने पती लखन धुरवे के दबारा दी जा रही देज पतारना से परिशान होकर उससे अपनी दूद मुही बच्ची को घर में सोता हुया छोड़कर घर के पीछे खलियान के पास इस्तित करन के पेड में फासी लगा कर उसने आ अपराद दश किया और इस अपराद में लखन धुरवे के गिरफतार करके बईहर के अदालत में पेश कर दिया जहां से उससे न्याई का विरक्षा में जील आजिल बिजवा दिया गया है शहर के देवित आलाप पर किये अतिक्रमन प्रकरण की सुनवाई के मामली में एंजीटी ने आदेश सुनाते हुए देवित आलाप प्रकरण में किसी भी तरके अतिक्रमन नई हटाय जाने का आदेश दिया है NGT के द्वारा देगे आदेश के अनुसार देवी तालाब नीजी भुसवामी की संपती है इसके अनुसार इस प्रकरण में उनकी और से किसी भी तरह का कोई आदेश फिलाल नहीं दिया जा सकता इस दोरान NGT ने इस बात को स्पच कर दिया है कि पूरे प्रकरण में राजी सासन और बालागा जिला प्रसासन के द्वारा अगरिम्त कारवाई की जाएगी आपको बताते कि NGT में दश की गई आचीका के दोरान इस बात का उल्लेक क्या गया है कि शहर के भीतर साथ बड़े तालाब है जिसमें आमा तालाब जिसका रगबा आठ एकर से अधिक बताये गया है पुलिस लाइन तालाब रगबा तीन एकर महरा तालाब रगबा चार एकर मोती तालाब रगबा लगबा बावन एकर बुदोभी तालाब रगबा लगबा छे एकर देवी तालाब रगबा लगबा लगबा सूला एकर दरी तालाब रगबा लगबा साड़े चार एकर दसा आगया है कि यह तालाव रिसफ डेवलपर्स और अन्य विल्डर उसका है अलाकि साधेश में इस बात का कहीं वे उल्लेक नहीं किया गया है कि देवी तालाव का वर्तमान रगबा कितना है और आगामी दिनों में मद्यपदरी शासन और बालाखा जिला प्रसासन को किस तरह से कोई कदम उठाया जाने है जिससे देवी तालाव के किनारे बसे वेवसाई प्रतिश्ठान और अन्य लोगों के लिए रहात भरी खाबर यही है कि फिलहाल देवी तालाव के अतिकरवन पर एंज्जूटी ने गेंद राज्य शासन और जिला प्रसासन के पाले में डाल दी खुश खबर खुश खबर रोटरिक गलप आप बालगाट टाइगर्स और जला प्रसासन आनंद विभाग के तत्वावधान में जले वासियों के लिए अभी नव पहल आनंदम उत्साव व्यापार मेला जहां हम होंगे तुम होंगे और होगा सारा परिवार यानी पूरे पारिवारिक माहोल में होगा आनंद उत्साव व्यापार और मेला यहां आप पाएंगे विभिन ब्रांडेट कमपनियों के उत्पादों की विशाल शरंखला ग्राहक वितरक और निर्माता के मत सीधा संबंध व्यक्तित वविखास के लिए प्रतिस परधाओं का आयोजन स स्वादिस्ट व्यंजनों की विशाल शरंखला बच्चों के लिए आकर्शक जूले और सांसकतिक कारेकरम तो याद रखें 24 दिसंबर 2021 से एक जनवरी 2022 तक समय अप्राण 4 बजे से रातरी 10 बजे तक इस्थान उतकास्र स्कूल खेल बैदान सर्थित आउस रोड बालाखाड आपके इंतजार में रोटेरियन जस्मित सिंध पसरिचा अध्यक रोटेरियन भरच प्टानी सच्यू रोटेरियन देविंग सिंध चंदेल मेला जेयर्मेन समत पतादिकारी और सदसेगाण रोटेट कलब आप बालाखाड टाईगर बालाखाड अगर आप तेली जानते हैं तो आपके लिए ध सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब तो आइए और सीखिए टेली प्राइब टेली विट जेस्टी और एकांटिंग के छित्र में बनाएए सुनेरा भविश्ट तो मोस्ट वेलकम अनपूर्णा कंप्यूटर टेली कंपनी बेंगलों से मानता प्रात जिले की एक मात्र संस् प्राइब के नेश साफ्टेवेर टेली ट्राइब की ट्रेनिंग लाइफ एकांटिंग और जिस्टी की ट्रेनिंग एकांस ट्रेनिंग के छित्र में चोदा वर्सों से प्रसीद संस्थांत अनपूर्णा कंप्यूटर पता है महाविर फर्निचर के बाजू में गोंधिया प्रोट बाला घाट प्रोट करने में सहायता करता है इंडियन मश्रूम सूप पाउडर एक बार अविश्य अपनाएं और अपने और अपने पहिवार का स्वास्त बढ़ाएं मश्रूम एदी पाउडर अधिक जानकरी के लिए आज ही संपर्थ करें अकाल म्रसी वो मरे जो काम करे चांडाल का काल उसका क्या बिगाड़े वो भक्त हो महाकाल का कालों के काल जै बाबा महाकाल सम्मानी जिलेवासियों को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी एक जन्वरी 2022 जिन शनिवार को नए साल की शुरुआत महाकाल के भक्तों द्वारा माकाली पाट मंदिर में मातारानी को चुन्डी चड़ा कर की जा रही है इस वर्स 999 फिट लंबी विशाल चुन्डी यात्रा मरकट बाबा मंदिर कोश्मी से निकाली जाएगी जो नगर का भ्यमन करते हुए माकाली पाट मंदिर पहुँचेगी शद्धादों से निवेदन है कि इस अवसर पर अपनी उपस्तिती दव्ज करा कर पुनलाज अरजित करें निवेदन महकाल सेना बबबर सेना कालों के काल जै बाबा महकाल पदमे सिटी केबल के सम्मानी उभुकताओं को सुचित क्या जाता है कि आप अपने केबल का मासिक भुकतान पदमे सिटी केबल के एप से करें या हमारे द्वारा दिये गए QR कोड चाही करें आपके पास मासिक वसूली के लिए आने वाले पदमे सिटी केबल के वसूली अभीकरता को सिर्फ नगत भुकतान करे उनके वक्तिकत फोन पे या गूगल पे नंबर पर आल्लाइग भुकतान ना करे चालिस वर्सों से संचालित नगर का विश्वसनी पतिष्ठान गीता प्लाइवूट एंड हाडवेर सेंटर राजघाट चौक बालाघाट का नया शोरूम नई साज सज्जा के साथ सर्किट हाउस रोड सिंदू भवन के बाजू में आजाट चौक बालाघाट में शिखर लेमिनेट्स रिनियर और फैंसी हाडवेर की संपूर श्रंकला अब आपको बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं यहीं आपको सही सामान उचित मुल्य पर दिया जाएगा तो याद रखियेगा गीता प्लाइवूट एंड हाडवेर सेंटर नय शोरूम का पता सिंदू भव रोड आजा चौक बाला घार आओ चलें वक्त की रफ्तार के साथ शहर का पतिष्ठित पतिष्ठान बोरीकर सहरा इवाल शोरूम में उखलब्द है देश विदेश में पुसिद्ध आधुनिक तकनीक और एकदम हाइटेक पद्दकी से पनी अनेक ब्रांडेट कम्कियों की दो पहिया गाडियां बैटरी से चलने वाली शांदार गाडियां जो देती है पेट्रोल के जंजट से मुफ्ती लिथियम आयन बैटरी के साथ चलें वक्त की रफ्तार सहरा इवाल्स की गाड़ी बेचने में संपूर्ण भारत वर्ष में नमबर दो और संपूर्ण मदप्रदेश में नमबर वन की रैकिंग वाला शोरूम फाइनेंस विधा उपलब्द एथी शोरूम में एक से अधिक पसिद्ध कंपनियों की गाड़ियां देखने और खरीतने के लिए आपका स्वागत है हमारे पास एक इछट के नीचे एक से अधिक कंपनियों की गाड़ियां उपलब्द है तू विलर यों त्री विलर हमारा वद्देश से ग्रहाकों को अच्छी सेवा देना आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है तो चले आईए बोरीकर सहारा इवाल बर्व फ्रेक्ट्री रोड नर्मदान नगर शिव मंदिर चौर बालाखाट बेहतर चिकिस्ता संस्तानों की स्रंगला में एक कदम आगे वेद हेल्थ केर इंदोर और दिली से प्रसिक्षित फिजिसीन डॉक्टर वेद प्रकास लिलारी जो जाने जाते हैं मदुमें और मदुमें से जोड़ी हुई चटिल समस्याओं की समाधान के लिए इसके अलावा थायराइट, धड़कन का बढ़ना, बीपी बढ़ना, छाती के रोग, बार-बार खासी आना या सास का फुलना, सरदर्ण और चक्कराना, छाती में बार-बार दद होना, हर्दया घात के आसंका या बड़े हुए कोलेस्टरॉल के कारण लखवा होना, हाथ पैर और जोडों में दर्द व जलन होना, मिमारियों का सफलत मिला, मूग एवं दंद रोग विश्चक के, डॉक्टर निली मा वेद प्रकास लिल्लारे, बीना दर्द के दात निकालना, दात और मसूड के दर्द का उपचार, तेड़े-बेडे दातों को तार लगाना, पर मंदित अस्पताल में भरती की सुविधा भी उपलब्द है, तो याद रखे, वेद हेल्थ केर, मादूरगा मंदिर के पीछे, रेलवे स्टेशन रोड, हनुमान चौक, पालाखार आपके घर को आकरशक और सुन्दर बनाने के लिए शेहर का प्रसिद्ध प्रसिस्थान, होम्टाउन टाइल्स, डिजाइन तो इंप्रेस यू होम्टाउन टाइल्स में हुपलबद है स्बी प्रकार की आकरशक फ्लो टाइल्स, डबल चाज टाइल्स, जीवीटी, TGVT, नैनो, मैट फिनिश टाइल्स, वाल टाइल्स, पार्किंग टाइल्स, अलेवेशन टाइल्स, केचिन टाइल्स, स्टील सिंक, ग्रे नाईट, प्रमोड, डिजाइन वाश बेसिन और बातवेर एकसिसीरीज की आकरशक शंकला, आकरशक नल फिटेंग और शावरादी की संपून रेंज, तो चले आईए हो सजाईए अपने सपनों का घर होमटाउन टाइल्स के साथ, हमारा पता है होमटाउन टाइल्स बैयर रोट डॉक् डिजिटल आप, डाउनलोड करने के बाद अब अपना कस्टमर आईडी डालें, जो कि आपकी रिसीप में लिखा होता है, अब डिफॉल्ट पास्वर्ट वन डालकर लॉग इन करें, अपना रजिस्टर्ट मॉबाइल नमबर या कार्ड नमबर डालकर सिफ एक बार अकाउ पाकेज, बिल या पिछले भुकतान जैसी जानकारियां भी आपको इस अप में मिलेगी, तो अभी अपना फोन उठाए और डाउनलोड कीजिए पदमेश डिजिटल आप, और आनद लीजिए अपने मन पसंद एंटर्टेन्मेंट का, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करे 831-996-9927, 888-7800-6435. To get the best of all your digital needs, you need the best internet experience! 21. 22. 22. 22. 23. 24. 25. 26. 32. 33. 34. 33. 34. कि लड़े ह्ना उिटर लुकिक रवा caos लडान उनाओ प्लॴकिर टिष्ट अप्रम आपेश वाया टीजह नच सब्सक्राइब, जिले की हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचाने का वादा बस यही एक एरादा बारसुनि नगर के बालगाट मार पर इस ती टेहली बाई शासकी उतकरष्ट उच्चेदर माध्यमिक विद्याले 12 सुनी में शनी वार को विकास खंड इस्थरी है बाल प्रिंटिक प्रतिविता का आयजन क्या गया पृतियोग्ता में शास की असास के विद्या लेकर 27 सम्मु ने भाग लिया जिसमें प्रतीक सम्मु में पांच पांच लोक थे इस प्रकार 135 बच्चों के द्वारा 27 प्रेंटिंग बनाई गई विध्यारतियों के द्वारा उक्तर प्रेंटिंग स्कूल के बाउंडरी वाल पर बनाई गई है जिसमें प्रती भागियों को आजादी का अमरत महस्व परियावरन सच्छ भारत अभियान COVID-19 देशभक्ति के विश्य वाल प्रेंटिंग करने के लिए दिये गए थे जिसमें विध्यारतियों ने परिड परशुपक्षी ग्लोग पूरुस महिला जनरल वीपिन रावर्द अमर्जयोती सहित अन्यक प्रकार की मन मोहक बाल प्रेंटिंग बनाई गए जो करीब 4 घंटे तक चलिए जिस अस्तर पर समस्त विध्यालों की शात्र शात्र सिक्षक सिक्षे खाएं भी मौजुद रहें एवं विकासखन कटंगी से 99 प्रत्याश्यों ने नाम निदेशन पत्र जमा की है इसी प्रकार सरपंच पत के लिए विकासखन भईया से 26 परसपाड़ा से 21 वारस उनिस से 37 खेलांजी से 69 नांजी से 38 इस किरिनापूर से 59 एवं विकासखन कटंगी से 26 प्रत्याश्यों के नाम निदेशन पत्र जमा की गए जन्वा 15 से 11 के लिए विकासखन भईयार से 8 परसपाड़ा से 9 खेलांजी से 24 दालांजी से 8 किरिनापूर से 9 एवं कटंगी से 5 प्रत्याश्यों के नाम निदेशन पत्र जमा करने के चटवे दिन आज 18 दिसंबर को जीला 15 से 10 के लिए 6 कर्मांग 16 से अंजना एवं सुजा कर्मांग सास से विशाल राओ तेवां छेत्र कर्मांग 18 से माधूरी और पर मधूरी शी के दवारा अपना नाम निदेशन पत्र जमा कराए गया है प्रत्यासियों के दवारा जमा किये गये नाम निदेशन पत्रों की जाच 21 दिसंबर 2021 को की जाएगी चुनाओ नहीं लडने वाले प्रत्यासी 23 दिसंबर 2021 को दो पर तीन वजे तक अपने नाम वापस ले सकेंगे नाम वापसी के बाद 6 बजे प्रत्याश्यूं को 23 दिसम्मर 2021 को चुनाव चिन्द अबंटित कर दिया जाएगा बालाहाट नगर के लिए जिवन दाइनी मा वैनगांगा की महारती का आयुजियां जिला तैरा की संकितवारा बजरंगाट में शनिवार की शाम को क्या गया महारती कारेक्रम में प्रमुकुरूप से शामिल रहे मद्यपदेश पिछला वर्ग कल्यान आयोक के अध्यक चेवं बालाहाट विदायक गौरी शंकर भी सेन ने बताया कि मा वैनगांगा हमारे जिले के लिए बरदान है मा गंगा और मा नर्वदा के तरश पर मा वैनगंगा का भी बालाहट में जो की सिवने जिले से इसका उदगम है और सुदुर महाराष्ट में इसका भाव है ऐसी जिवन दायनी मा वैनगंगा नदी के आज सेखड़ू की संक्या में लोगों ने शामिल होकर एक साथ महारति की मा दंगा और मा नर्मदा के तरश पर मा वैनगंगा अलगा है जो की सिवने जिले से इसका उदगम है और सुदूर महाराष्ट में इसका भाव है बल्कि जो आम नहीं है करें साथ मोड़ी आम इसका नियुक्या में लिए जो आज पर मदा इसका आज मा वैनगा की आज सीसा आजित आजिन हाफिश भी प्रमकिये मूलिक गाव लालबरा मुकेले से लगभग चार किलमेटर दूर मानपूर से महोगाउ धपेरा पॉंच मार पर ग्राम पंचायद बेलगाउ से होकर गुजरी वैंगंगा बाई तड धूटी बड़ी नहर पर इस्तित अंग्रेजों के शासनकाल का पुराने पुल को तोड़ कर सड़क निर जिससे अमोली, बेलगाउ, खारी, खिर्री, साले मोगाउ, मिरेगाउ, निलजी सहीद, बड़ी नहर की किनारे इस्तित ग्रामों के क्रेशकों को सिंचाई के लिए पानी नहीं मिल पा रहा है, जिससे उनकी फसले प्रभावईत भी हो रही है, साथ ही बे निर्मान के दवर और सरसो तीन फचल तो मुख्य लगाए है, तो यसे अलसी लखोडी भी मतलब है, लोगों के महत्वों नहीं रखती, तो सिचाई के लिए पानी मिलता था, लेकि आसो क्या मालूं क्या कारण है, पता लगा है कि वहां मानपूर से जो धपिरा रोल है, वहां पुलिया मतलब तो दोनों तरह उन नहीं मतलब ड्राय उन के लिए मिला बंद कर दिये तो पानी मिल रहा है, यह भी विए बहुत मतलब लेट हो गया, जो कि अभी तक दर्थतारी के पहले मिल जाना था, जिकता है इसे दर्स आल के वी तो पानी नहीं मिल तो पिस तरह से पर्चान हुँग कि पुलिया का काम बाद में भी हो सकता था गर्मी के समय और अभी रभी के फसल के लिए पानी की बहुत आओ सकता है अब जैसे पानी नहीं मिलेगा तो फसल किस तरह से प्रोफर नहीं पानी नहीं नहीं बिलकुर फसल नहीं हो पाई यह किसानों को पता भी नहीं था कि पानी तो तो नईया तो जैसे अगर एक 1974 सब्सके जो पानीय नियुका ऑसरणी नहीं वह के थूचो है तो जैसे कि यह कीवा याल पाम hold धाता है पानी होता हिए ना इसा नियमें तौिस बॉला हो मैंना कई डॉब नएक गहालह में बांचाथ। जबन से सके कहा ह Nicholas कियों सब्सक्राइब के सब्सक्राइब कर दो चुलिया कज है मिल पाने कर्द ही हमिल वे बताद ही हमिलु में पहुसे तो क्या वो पह पंचायत वाले हैं? पेर्श्ट्री संत परम्पुजिय प्रविनरी सी जी महराज सहब का बालाखार जिले में पहली बार आगबन हुड़ा है महराज सहब 20 दिसमर को मुवार्ण महराज से बालाखार जिले में पहुंचेगे जिनका सेक्डों की संक्या में जिने के लोगों के द्वारा अगवानी की जाएगी इस पूरे कारेक्रम की जानकरी देते हुए सकल जैन समाज के पतादिकारी सोहन बैद ने बताएगी राश्र संत महाराज साहब का बालाखाट में 24 दिसमर से एक जन्वरी तक उनके मंगल में प्रवचन का आयजित होते है यहां कपल सिवीर लगवग धाई घंटे का कारेक्रम होता है जिसमें पती पतनी दोनों शामिल होते है यहां कपल सिवीर सिर्फ जयन धर्मों के लिए नहीं बलकि सारी दुनिया के लोगों के लिए सिवीर का आयजिन है इस सिवीर के माध्यम से कैसे संसकारित बनना है कैसे परिवार को मजबुत बनाना है किस तरह से समाजव देश की हित में काम करना इस बात के जानकारी महराज साहब के दवारा अपने प्रवचनों के माध्यम से दी जाएगी साथी साथ दिश्के गर्ब संसकार सिवीर का भी आईजन किया गया है इसके माध्यम से कैसे गर्ब से ही बच्चों को संसकार प्रविश कराय जाएगा इसके बारे में ज्यान वर्दक जानकरें दी जाएगी पत्रकार वारता के दोरान अभई से एटिया साइथ अन्य पदा दिकारी गन मौजुद रहे नवीन वेबसाइट सिक्षा के अंतरगत MLB स्कूल में संचाली ट्रेड ब्यूटी एंड वेलनेस के अंतरगत शनिवार को अथिती ब्याखान गया कारेक्रम में भोपाल से पधारे ब्यूटी एंड वेलनेस प्राटेग्रम को आडिनेटर ललित स्रिवास्ताव और हेल्थ केर डिपार्पेंट भोपाल के को आडिनेटर मैंग जैन ने ट्रेड से संबंदित जानकरी उसे इसको ली छात्राओं को आउगत करवाया में कारेक्रम में ब्यूटी का इंटरनेशनल कोर्स कर सुरस्याइव 19 वर्षी पलक रंगलानी ने चात्राओं को व्यूटी टिफ्स दे कर इस शेत्र में रोजगार के उसर की जानकरिया उप्लप्त कराई जिन्हों ने किया है उसको आज हमने आमंत्रित किया है और आज हमारे बीच में लडित सिवास्तो जी और मैंग जैन जो इस्टेट कोडिनेटर है व्यावसाइक शिच्छा के वह भी आए हुए हैं और इस आयोजन का उनके द्वारा भी निरिक्षन किया जाएगा कि हमारे में इस तरह का आयोजन किया जाता है नियाद में प्रतिशत मेचिंग के साथ मेचिंग की दुनिया में जले का जाना पहचाना राम वर्दमा